बोलो जुबा केसरी दोस्तों, क्या हालचाल, कैसे हैं सब लोग? सो, उम्मीद करते हैं भाई लोग सब लोग बहुत झमाझम हैं, बहुत ज़बरदस्त है और सभी लोग तैयार हैं किस चीज़ के लिए। दोस्तों आज हम और आप लोग मिलेंगे कहाँ पर, अपने मोल कंसेप्ट में आईआईटी JEE के Practice Session के लिए। ठीक है, बहुत ही ज़बरदस्त धमाकेदार बच्चों सेशन होने वाला है। और हमारे वो सारे भाई लोग जो बेचारे बहुत बहुत परेशान हैं कि सर आईआईटी JEE सर पे है, JEE Main वाला अटेम्प्ट सर पे है, मोल कंसेप्ट से सर बहुत इलेवेंथ क्लास से सर एकदम दोस्ती छूटी हुई है सर, बहुत परेशान किया था क्लास इलेवेंथ में। सो डोंट वरी बच्चों, हम इस सेशन में आपको मोल कंसेप्ट में पूरी कोशिश करें कि सर हम आपको हीरो बनाते हैं। ठीक है, तो अपनी मेहनत और ऊपर वाले का आशीर्वाद रहेगा तो अपन लोग फोड़ देंगे। ठीक है सर, चलिए फाड़ देंगे, फाड़ देंगे, फाड़ देंगे। चलिए सर, बहुत अच्छी बात है। तो दोस्तों देखिए अब यहाँ पर सीन क्या है, मोल कंसेप्ट में अगर मैं बात करूं, आईआईटी के क्वेश्चंस जो हैं, अच्छा देखिए देखिए कौन कौन से क्वेश्चंस हम लोग आज डिस्कस करेंगे, मैं थोड़ा सा आपको देखिए ब्रीफ लुक दे देता हूँ। बेटो मोस्टली जितने ही बच्चों JEE के बच्चों पास्ट ईयर्स के आए हुए क्वेश्चन है, JEE 2023, 2000 मतलब 20, 21, 22, मतलब मैंने बच्चों मोस्टली वो सारे सवाल ये जो रिसेंट JEE मेंस में बच्चों आए हुए हैं। एक आध कोई कंसेप्चुअल सवाल ऐसा लगता है जो मुझे लगता है कि भाई पुरानी JEE का है, मतलब 2015-16 का है, तो उसको भी दोस्तों हमने ले लिया है। बट मेनली बच्चों मैंने जो फोकस लिया हुआ है क्या कि मैंने भाई जो रिसेंट JEE Main के क्वेश्चंस हैं उनको दोस्तों मैंने यहाँ पे कवर करके सारे कंसेप्ट बच्चों डील करने की कोशिश की हुई है। और आईआईटी वाले बच्चों के लिए लाइफ इतनी बेटा सॉर्टेड है, मतलब बच्चे बोलते हैं कि सर हमको क्या करना है, बेटा बहुत ही ज़िंदगी मस्त है एकदम आपकी। अगर आपके पास समय कम होता है तो आप सर 2020 के आगे के सर सवाल लगा लीजिए, and they are so enough question, they are so enough questions कि आपके सर लाइफ सेट हो जाती है। अगर आपके पास सर थोड़ा ज़्यादा समय है, आपने बेटा सिलेबस पहले कंप्लीट कर दिया, रिवीजन के लिए अच्छा खासा समय, तो बेटा फिर आप 2015 के आगे, 2019 के आगे के लगा सकते हो, और ज़्यादा समय सर 2020 के आगे लगा सकते हो, ठीक है, और समय तो थोड़ा बहुत एडवांस की भी लगा सकते हो। इस तरह से बच्चों सीन होता है। So as per your time आप बेटा चीज़ों को करोगे और ये चीज़ है। So you only have to stick to क्या, JEE Main question, you only have to stick to कैसा, JEE Main क्वेश्चन पे स्टिक करिए। यकीन मानिए बच्चों बहुत अच्छा है। और बच्चों याद रखिए किसी एक चैप्टर पे बहुत ज़्यादा समय देने से बेटर होता है JEE Main के लिए क्या पूरा सिलेबस कंप्लीट करना। यस, JEE Main में बेटा हर चैप्टर को कवर करके सवाल आते हैं, तो आपको सारे चैप्टर सर कवर अप करने हैं, इस चीज़ पर सर ध्यान दीजिए। मैं आपको बेटा फिजिकल और ऑर्गेनिक सर पूरी कराऊंगा ही, क्रैश कोर्स के द्वारा कराऊंगा, वन शॉट्स के द्वारा कराऊंगा, कराऊंगा ही कराऊंगा। जो एक आध दो मान लीजिए सर अपने कुछ चैप्टर्स नहीं कवर हुए तो सर मेरे पास मेरे पुराने सर रिकॉर्डेड वीडियोज़ हैं, वो सर मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। सो मैं आपके साथ सर पूरा का पूरा सर बना रहूँगा। मैं आपकी इस I I T JEE NEET की जर्नी में सर पूरा का पूरा आपका साथ दूंगा, अंत समय तक सर आपके साथ रहूँगा, पूरा लगूंगा। मैंने सर बता दिया आपको कि मई 2024 तक मेरा सिर्फ एक ही उद्देश्य है कि आपके साथ यूट्यूब पे लगना और आपको सर अच्छे इंजीनियरिंग मेडिकल कॉलेज में सर सेलेक्ट कराना, ठीक है, ये चीज़। अब एक चीज़ समझिए बच्चों, जब हम ये क्वेश्चन, जब हम ये वाला वीडियो देख रहे हैं तो ये चीज़ मैं पूरी तरह से क्लियर कट किया हुआ हूँ कि आपने जहाँ पढ़ाई की हुई है उस जगह के बेटा आपने नोट्स रिवाइज किए हैं, that is very very important, ठीक है। बिना रिवीजन के आप ये वीडियो Practice Session वीडियो नहीं देख रहे हो, मैटर खराब हो जाएगा। अगर सर मान लीजिए हमने कहीं पे पढ़ाई नहीं की थी तो बेटा हमारा थ्योरी वाला जो वीडियो था मोल कंसेप्ट का, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन पे है, जो अपनी प्लेलिस्ट में भी हर जगह है बेटा, उसको आप देखने के बाद ही सर आप ये वीडियो देख रहे हो, दैट इज फॉर श्योर, क्योंकि तभी सर देखिए आपको मजा आएगा। तो मैंने क्या दो प्री रिक्विजिट बोले और आगे के भी वन शॉट में आपको बताऊंगा। प्रैक्टिस वीडियो सर आप तभी देखोगे जब आपने थ्योरी वाला वीडियो कवर कर लिया, या फिर अपनी जहां पे बेटा आप पढ़ाई करते थे उन सर के आपने बेटा नोट्स को अपने क्लास इलेवेंथ के नोट्स को सर प्रॉपर रिवाइज कर दिया। तो प्रैक्टिस कब होती है? रिवीजन के बाद होती है, ठीक है सर, ये चीज़। चलिए सर बहुत ही बढ़िया, एकदम जुबा केसरी गैंग अपना तैयार है बाबा, जुबा केसरी गैंग तैयार है तो आपका बड़ा भाई भी तैयार है। और चलिए सर धूम मचाले करते हैं, ठीक है भाई, ओके ग्रेट नाइस वंडरफुल, हमेशा की तरह सर देखिए अपना भाई। तो बेटा देखिए तीन चार कंसेप्ट के ऊपर सवाल होते हैं मोल कंसेप्ट में। पहले तो मोल कैलकुलेशन के होते हैं, फिर उसके बाद कंसंट्रेशन टर्म, फिर स्टोकियोमेट्रिक कैलकुलेशन, फिर बेटा परसेंटेज कैलकुलेशन के ऊपर अपनी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो शुरुआत सर देखिए मोल कंसेप्ट, मोल कैलकुलेशन सर देखिए अपन लोग अपना काम करते हैं। देखिए JEE का जो एग्जाम है वो सर देखिए इंजीनियरिंग के लिए हो रहा है चीज़ें, और इंजीनियर्स को बेटा देखिए कैलकुलेशन कॉमन सेंस बहुत ही ज़रूरी होता है। जैसे कि दोस्तों हम लोग ये सवाल ले लें, ये सवाल JEE Main का है ही नहीं, ये सवाल sir class eighth standard maths का है, क्लास एट्थ मैथ्स का बेटा सवाल है ये। बट इस सवाल को सर इस तरह से सर फ्रेम किया गया है कि आप थोड़ा सा बेटा क्या ग्लाइसिन को देख करके डर जाओगे, मिनिमम मोलर मास को देख करके डर जाओगे, ठीक है। मोलर मास वर्ड यूज किया, मॉलिक्यूलर वेट नहीं यूज किया, molar mass. So they had created such a panic situation कि आप डर जाओ और इस सवाल को सर आप छोड़ दो, ठीक है, ये चीज़ है। बट सर ऐसा डरने की बात नहीं है, ठीक है। बड़ा बड़ा मॉलिक्यूलर वेट दे दिया टेन की पावर थ्री ग्राम पर मोल, तो ये सब देख करके बच्चा डर जाता है और इस सवाल से हटता है। अभी आप और हम लोग जब इस सवाल को लगाएंगे तो हमें पता चलेगा सर ये सवाल वाकई में हमारे छोटे भाई बहन जो सिक्स सेवन्थ एट्थ क्लास के होते हैं वो भी सर ये सवाल कर लेते हैं। चलिए सर सवाल पे आते हैं। A protein contain point three zero percent of glycine. देखिए बेटा प्रोटीन, प्रोटीन क्या होते हैं सर, हमारे पॉली अमीनो एसिड्स होते हैं, और हमारी इस प्रोटीन में सर ग्लाइसिन नामक मॉलिक्यूल सर मौजूद है, ठीक है। हमारी इस प्रोटीन में सर ग्लाइसिन नामक मॉलिक्यूल सर मौजूद है, ठीक है। अब protein A contain point three zero percent of glycine. Glycine सीधे सीधे बोल दिया कि भैया ग्लाइसिन ही यहाँ पर मौजूद है। अब बेटा ग्लाइसिन क्या होता है सर? ग्लाइसिन सबसे सिंपलेस्ट, ग्लाइसिन क्या होता है सर? सबसे सिंपलेस्ट अमीनो एसिड होता है। ग्लाइसिन क्या होता है सर? सबसे सिंपलेस्ट अमीनो एसिड होता है, ठीक है सर, ये चीज। And this is our glycine, ये सर देखिए हमारा ग्लाइसिन होता है। अब देखिए सवाल, अगर मैं 2000 एक बार 2017-18 के आसपास एक सवाल था जिसमें पॉलीपेप्टाइड वर्ड यूज़ किया था, बायोमोलिक्यूल में हम लोग बताते कि, कि डेकापेप्टाइड वर्ड यूज़ किया, तो वहाँ पे क्या होता हम लोग अमाइड लिंकेज बना देते, बट यहाँ पे पॉली मतलब पॉलीपेप्टाइड ये सब चीज़ के बारे में बात ही नहीं की, तो हमें पूरा का पूरा ग्लाइसिन लेना है, पूरा पूरा सा देखिए हमको ग्लाइसिन लेना है, ठीक है, ये चीज़। अब protein A contain point three zero percent of glycine, ठीक है, हमसे पूछ रहा है कि भाई बताइए कि सीन यहाँ पर अब क्या होगा, ठीक है, ये चीज़। चलिए सर बहुत अच्छी बात है। तो ये हमारे पास बेटा ग्लाइसिन है, ग्लाइसिन का जो मॉलिक्यूलर वेट है ये सर ने हमको दे दिया 75, ठीक है। ग्लाइसिन का बेटा जो मॉलिक्यूलर वेट है वो हमको दे दिया सर क्या 75, और हम मान लेते हैं कि सर हमारी प्रोटीन जो बहुत बड़ा सा मॉलिक्यूल होगी, ठीक है, उसमें बेटा इस ग्लाइसिन के मान लीजिए सर एन मॉलिक्यूल्स मौजूद हैं। ऐसा तो नहीं कोई जरूर कि भाई ग्लाइसिन का एक ही मॉलिक्यूल है, इस ग्लाइसिन के मान लीजिए बेटा एन मॉलिक्यूल मौजूद हैं, ठीक है। अब बेटा देखिए सीधे सीधे परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, percentage weight of glycine, mass of glycine upon mass of protein into hundred, ठीक है। ग्लाइसिन, अलानिन, वैलिन, ठीक है, इन सब के बेटा तो स्ट्रक्चर हम लोग को याद ही हो जाते हैं, ठीक है, ये चीज। तो ये चीजें हैं। तो percentage weight of glycine, mass of glycine upon mass of protein into hundred. Sir percentage weight कितना है सर? पॉइंट थ्री जीरो है, ठीक है। मास ऑफ ग्लाइसिन कितना है सर? एक ग्लाइसिन के मॉलिक्यूल का मास, सर जी एक ग्लाइसिन के मॉलिक्यूल का मास कितना होता है सर? 75 एमयू होता है, 75 एमयू होता है। तो एन ग्लाइसिन के मॉलिक्यूल का मास एन इंटू सेवेंटी फाइव एमयू होगा। अगर आपको एमयू से कोई दिक्कत है तो don't worry बेटा, अभी थोड़ी देर में वो दिक्कत भी आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो बेटा एक ग्लाइसिन के मॉलिक्यूल का मास 75 एमयू है, तो सर एन ग्लाइसिन के मॉलिक्यूल का मास 75 इंटू एन एमयू हो जाएगा। और molecular weight of protein, और क्या होगा sir, molecular weight of protein, ये सर हम लोग करेंगे। और अब जब हम इसको बेटा क्रॉस मल्टीप्लाई वगैरह करेंगे तो सर हमको आंसर मिल जाएगा molecular weight of protein is equal to seventy five upon point three, ठीक है, और ये भी एम यू में ही होगा, एम यू में कट जाएगा, ठीक है। तो sir molecular weight of protein seventy five upon point three into N, ठीक है सर, ये हो जाएगा, and that will comes out to be हमारा इंटू हंड्रेड भी होगा यहाँ पर, ठीक है, ठीक है सर। तो ये पॉइंट हट करके थाउजेंड हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड एन क्या हो जाएगा sir, twenty five thousand N sir, ये हमारे सर हमारे ग्लाइसिन हमारे प्रोटीन का सर मॉलिक्यूलर वेट आ जाएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड एन। अब चूंकि हमसे क्या बोला है सर, मिनिमम बोला है, तो हम एन की मिनिमम वैल्यू रखेंगे और एन की मिनिमम वैल्यू रखें तो सर ये वैल्यू हमारी पच्चीस हज़ार निकल करके आ जाएगी, ठीक है सर। ये देखिए यहाँ पर सीन रहेगा, तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा that will be twenty five, यहाँ पर जो आंसर रहेगा sir that will be twenty five, ये सर यहाँ पर सीन रहेगा, ठीक है। तो थोड़ा सा हमको ना थोड़ा सा डराने की कोशिश की जाती है। अब इसमें बेटा आप टेंशन मत लीजिए, JEE Main में सारे सवाल नहीं होते हैं सर, देखिए एक, एक बढ़िया वेटेज तौर पे सर दिया जाता है, बट अगर आपने इस तरह के सवाल सर कर रखे होंगे, ठीक है, आपने कुछ नहीं करना बेटा, कुछ भी नहीं पकड़ना है, सिर्फ आपने जहाँ पे पढ़ाई की है उनके नोट्स आप पकड़ लीजिए, उनको रिवाइज कर लीजिए, नहीं की हुई तो अपने जो थ्योरी वीडियो बना करके नोट बना उसको रिवाइज कर लेना, और बस आ जाइए हमारे साथ, सवाल लगाइए, आपको बढ़िया से बेटा कॉन्फिडेंस बनेगा, ठीक है। ये चीज़ें अभी ये सवाल लगा लीजिए, अभी आपने देखिए मेरे साथ ये सवाल देखा, दस दिन बाद बीस दिन बाद दोबारा से इस वीडियो को आप देखिएगा और सोल्यूशन मत देखिएगा, पूरा म्यूट कर दीजिएगा। जैसे ही सवाल आता है मैं शुरू आता हूँ, उसमें वीडियो चला करके बिना सोल्यूशन देखकर लगाइए। ये सब काम करिए सर, ये सब काम करिए, ठीक है। ये सब करेंगे सर बहुत ही बढ़िया सा रिजल्ट आएगा, हंड्रेड परसेंट बी पॉजिटिव। बस कुछ चीज़ों पे ध्यान रखिए सर, हमको अपने जो लाइफ के सैप है उनको सही करना है, टाइम बेटा सही जगह यूटिलाइज करना है, और देखिए आपको अपने आप कितनी पॉजिटिविटी आती है, ठीक है, ये चीज़। चलिए सर बहुत ही बढ़िया। देखिए बेटा इसी कंसेप्ट के ऊपर ये भी सवाल था, ये वाला जो सवाल है सर वो भी देखिए सर इसी कंसेप्ट के ऊपर है। आपको सर देखिए डराया गया है, और डराने के बाद सर देखिए आपको इस तरह से एग्जाम में सर प्रेशर क्रिएट किया जाता है कि सर आपको लगता है सर बहुत टफ क्वेश्चन है, बट होता सर बहुत ही चिंदी क्वेश्चन होता है, ठीक है। चलिए सर आते हैं सर इस सवाल को पढ़ते हैं। सो जानबूझ करके सवाल को सर लंबा फ्रेम करना, लंबा फ्रेम किया जाएगा, बट सवाल में सर जो इन्फॉर्मेशन होगी वो बहुत छोटी सी होगी, ठीक है। सर आप तो यहाँ पर देख ले लो बेटा, हम तो अभी सोच ले रहे हैं, आप भी सोच लोगे, जब आप भी बेटा बहुत सारे सवाल लगा लोगे हमारे साथ तो सर आपके अंदर भी कॉन्फिडेंस आ जाएगा। कॉन्फिडेंस आता है सवाल लगाने से, थ्योरी सुनकर के कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, सवाल लगाने से। जब आप पेन चला चला करके सवाल आओगे तो अगर आपका मन करे तो बेटा वीडियो को पॉज करो और सवाल को एक बार ट्राई करो, नहीं होता तो मेरे साथ सॉल्व करिए, ये चीज़ तरीका है सर, ठीक है, ये चीज़। और जब फोकस कर रहे हैं तो बेटा पूरा फोकस करेंगे, लाइफ में सारी चीज़ों से कट आउट अपने आप को कर लीजिए, ठीक है। चलिए sir, 0.27 gram of long chain fatty acid and was dissolved in 100 centimetre cube of hexane, ठीक है सर, ठीक है। 10 ml of this solution was added dropwise to the surface of water in a round watch glass. Hexane evaporate, monolayer is formed. The distance from edge to center of the watch glass is 10 centimeter. What is the height of the monolayer? ठीक है सर, ओके सर। देखिए सीन क्या है यहाँ पर, हमने 27 ग्राम 0.27 ग्राम कंपाउंड को बेटा कहाँ डिसॉल्व किया, 100 ml solution में, ठीक है। हमने पॉइंट टू सेवन ग्राम हाइड्रो मतलब एक कंपाउंड है, एक एसिड है, ऑर्गेनिक एसिड है, उसको कहाँ डिसॉल्व किया बेटा, 100 ml में। अब ये जो सोल्यूशन तैयार हुआ 100 ml, इसको पूरे को हम टेस्ट नहीं करेंगे। टेस्ट करने के लिए हम यूज क्या कर रहे हैं सर, 10 ml। Test करने के लिए हम क्या यूज कर रहे हैं सर, इसका सर हम सर 10 ml हम ले रहे हैं। अब अगर बेटा 100 ml में 0.27 ग्राम ऑर्गेनिक कंपाउंड मौजूद, तो बेटा 10 ml में कितना ऑर्गेनिक कंपाउंड होगा, 0.027। इतना ऑर्गेनिक कंपाउंड सर हमारा 10 ml solution में मौजूद होगा। इतना ओसी हमारा बेटा 10 ml solution में सर मौजूद होगा, ठीक है। ये चीज समझिए। देखिए बेटा हम लोग जैसे कि मान लीजिए घर में मान लीजिए बेटा हम लोग ऑयल लेकर के आए, ठीक है, हम लोग मान लीजिए घर में बेटा ऑयल लेकर के आए पकौड़े तलने के लिए। अब एक ही बार में सारा ऑयल थोड़ी ना डाल देंगे कढ़ाई में, जितना यूज़ होगा उतना ही लेंगे ना, सारा थोड़ी ना एक बार में यूज़ करेंगे। तो ऐसे ही हमने एक सोल्यूशन तैयार किया एसिड का हेक्सेन के अंदर, तो पूरा सोल्यूशन थोड़ी ना यूज़ कर लेंगे, जितना इस्तेमाल करना उतना ही इस्तेमाल करेंगे। अब जितना इस्तेमाल करेंगे उसमें हमारा मेन कंटेंट कितना आएगा, सीधे यूनिटरी मेथड से आ जा रहा है। क्यों फालतू में मोलारिटी वोलारिटी के पंगे में पड़ेंगे, प्रेजेंस ऑफ माइंड से सर ये आंसर आ गया, ठीक है, ये चीज़, ठीक है। Was added drop wise to the surface of water in a round watch flask. अब देखो बेटा राउंड वॉच फ्लास्क क्या होती है। बेटा बचपन में हम लोगों ने जो लेंस से हम लोग नहीं खेला करते थे, हम लोग जो कागज आगज जलाते थे बेटा लेंस को लेकर के, उसी तरह का बेटा ये ग्लास होता है। ये थोड़ा सा मतलब कॉन्केव टाइप का बेटा ग्लास होता है, कटोरी नुमा ग्लास होता है, तो उसके हम लोग ऑर्गेनिक कंपाउंड वगैरह को रखते हैं चीज़ें, ठीक है, ये चीज़, और उसको फिर माइक्रोस्कोप में ले जा करके देखते हैं ये चीज़। तो ये हमारे पास sir round bottom round watch flask है, ठीक है। Hexane evaporate and a monolayer is formed. The distance from edge to centre of the watch glass is 10 centimetre, ठीक है। अब देखिए ये जो वॉच ग्लास है सर, देखिए ये जो वॉच ग्लास है इसकी सेंटर से लेके यहाँ तक की जो दूरी है that is कितनी है बेटा, 10 सेंटीमीटर है, ठीक है sir. What is the height of the monolayer. तो बेटा देखिए इस सवाल में अगर हम ध्यान देंगे हमको देखिए सारा का सारा खेल यहीं पर ही है, डेंसिटी का साथ देखिए सारा का सारा खेल है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज सवाल वाले ने क्या किया, उसने पाई की वैल्यू सर 3 दी हुई है सवाल में, बस यही सब चीजें। तो the only thing is that कि हमें सर इस सवाल में क्या लगाना है सर, डेंसिटी बराबर मास अपॉन वॉल्यूम, तो सर मास बराबर सर डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, सीधी सी बात सर। अब मास कितना लेना है, 0.27 नहीं लेना सर। आपने राउंड वॉच फ्लास्क में कितना मास लिया है सर, 0.027, तो मास है बेटा 0.027 ग्राम, मास है बेटा 0.027 ग्राम। डेंसिटी हमको दी गई सर 0.9 ग्राम पर एम एल, एम एल मतलब बेटा सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है सर। एम एल मतलब क्या होता है सर, सेंटीमीटर क्यूब। सारी की सारी चीजें हमको सर देखिए सेंटीमीटर में दिया जा रहा है, ठीक है। तो एम एल मतलब sir centimetre cube. So mass बराबर डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, और वॉल्यूम क्या लेंगे सर, अब देखो बेटा वॉल्यूम के लिए ध्यान रखना, ये एक सर्कुलर है, ठीक है, ये जो ग्लास है हमारा सर्कुलर शेप में है और ये एक हाइट तक आएगा, तो बेटा क्या हमारे पास जो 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 हमारे पास जो ज्योमेट्री तैयार होगी वो कैसी होगी सर, सर्कुलर है और एक हाइट तक है सर, ठीक है सर, सर्कुलर है और एक हाइट तक है सर। देखिए सर सर्कुलर है और सर एक हाइट तक है, तो क्या तैयार हो जाएगी sir, cylinder sir, cylinder sir surface sir तैयार हो जाएगी। और सिलेंडर का जो वॉल्यूम होता है वो हम और आप सब लोग जानते हैं पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है sir, pi r square h. Cylinder का सर जो वॉल्यूम होता है वो होता है sir pi are square H. सीधी सीधी बात। अब सोचिए कितना आसान सा बेटा सवाल है, बस खेल बेटा पूरा का पूरा क्या है कि आपको सर सवाल दिखा करके थोड़ा डराना होता है। ये सब जो सवाल होते हैं ये लूट लो वाली कैटेगरी के सवाल होते हैं। इन सवालों का सर मतलब आपने सर एकदम पूरा ग्रैब करना है, ठीक है। और यकीन मानिए बेटा सिर्फ CHEMISTRY अपने दम पे बेटा आपको कट ऑफ क्लियर कराता है, CHEMISTRY अपने दम पे सर आपको कट ऑफ क्लियर कराता है। मैथ और फिजिक्स में सर जो आप स्कोर करते हैं वो सर आपकी रैंकिंग सर डिसाइड हो जाती है, ठीक है। बट कट ऑफ अकेला बेटा CHEMISTRY आपका क्लियर करा देता है। चलिए सर बहुत अच्छी बात है, ठीक है सर, ये चीज़ तो ये यहाँ पर सीन होगा। अब चलो भाई लोग सॉल्व कर लेते हैं बिना टेंशन के। तो पॉइंट ज़ीरो टू सेवन, ठीक है, पॉइंट नाइन, पाई की वैल्यू लेनी है थ्री, आर हमको दिया गया है सर टेन, ठीक है, आर स्क्वायर और ये एच, ठीक है, बहुत अच्छी बात। अब बस ये जो पॉइंट है ना ये हमको थोड़ा सा परेशान कर सकते हैं, तो कोई इसमें बड़ा चिंता की बात नहीं। एक पॉइंट उड़ाएंगे यहाँ से, ठीक है, इस टेन के द्वारा, और हमारे पास नौ और तीन सत्ताईस हो जाएगा, और यहाँ पर भी सर सत्ताईस है। तो मेरे को जो बेटा कैलकुलेशन निकल करके आ रही है वो शायद बेटा ये है कि sir that will becomes comes out to be twenty seven into ten की power minus four, twenty seven into sir ten की पावर माइनस फोर सेंटीमीटर, ठीक है सर। मेरे हिसाब से सर जो वैल्यू निकल करके आ रही है twenty seven into sir ten to the power minus four centimetre sir, मेरे हिसाब से सर ये कैलकुलेशन निकल करके आ रही है, ठीक है सर। तो ये भैया जी देखिए यहाँ पर सीन होगा।
चलिए सर परफेक्ट, क्वेश्चन अपना हो गया है, ठीक है। एज टू सेंटर तक की जो दूरी है ये बस सारी चीज़ें ये एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। हमने पॉइंट टू सेवन ग्राम कंपाउंड लिया, उसको दस एम एल में, उसको सौ एम एल में डिजोल्व किया, लेकिन सोल्यूशन का सिर्फ दस एम एल लिया, तो दस एम एल में हमारा जो कंपाउंड होगा सर वन टेंथ होगा, इतना होगा। अब इस कंपाउंड को हमने फैला दिया है एक ग्लास सरफेस के ऊपर। जब हमने इसको फैला दिया है तो एक सिलेंड्रिकल सर शेप तैयार हो जाएगा और सिलेंड्रिकल शेप का हमसे हाइट पूछ रहा है। तो बेटा सीधी सी बात है, जो इस पूरे के पूरे जो ग्लास के ऊपर जो मास है वो मास कैसे आएगा सर? मास बराबर sir density into volume. Mass इतना है, डेंसिटी हमको सर दी हुई है पॉइंट नाइन ग्राम पर एम एल और वॉल्यूम उसका हो जाएगा कितना sir? Pi R square H, ठीक है। पाई की वैल्यू सवाल में थ्री दी गई है, R square sir ten centimetre sir distance है, सेंटर तो मतलब रेडियस सर टेन सेंटीमीटर, तो पाई आर स्क्वायर और साथ में एच, ठीक है। बस बच्चों ये यहाँ पर खेल है, सीधे सीधे सर सॉल्व करेंगे, सत्ताईस इंटू टेन की power minus four centimetre sir height आ जाएगी, ठीक है। अब इंटीजर टाइप सवाल होते हैं, अपनी अलग अलग फिर वो लिखते हैं कि हमें इसमें चाहिए उसमें चाहिए, साथ में पावर our दे देते हैं वगैरह वगैरह। So the thing is this, ठीक है। तो ये दोस्तों यहाँ पर सीन होगा, ठीक है सर। ये देखिए सर यहाँ पर सीन होगा, सत्ताईस तो सर कट जाएगा, थोड़ा सा हमसे कैलकुलेशन में गलती होगी सर। देखिए सत्ताईस यहाँ पे कट जाएगा, सत्ताईस कट जाएगा, सिर्फ सीधे सीधे बेटा टेन की पावर माइनस फोर, ठीक है। ट्वेंटी सेवन सर यहाँ पे कट जाएगा, सीधे सीधे टेन की पावर माइनस फोर सेंटीमीटर यहाँ पर बच्चों देखिए आंसर रहेगा, ठीक है। ये चीज़ सर यहाँ पर है। कई बार क्या होता है सवाल समझाते समझाते बंदा इतना खो जाता है कि बेसिक कैलकुलेशन मिस कर जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ तो वो टीचिंग फ्रंट पे चलेगा, बट आपको बेटा स्टूडेंट हैं तो आप लोग सर ध्यान दें कि ऑप्शंस क्या है वगैरह वगैरह, उससे बेटा सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ the answer is in centimetre but options are given in metres, ठीक है सर। सेंटीमीटर को मीटर में भी कन्वर्ट कर लेते हैं, टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर, टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर, ठीक है सर। तो ये हमारे पास यहाँ पर सीन हो जाएगा, ठीक है सर। ये हमारे पास यहाँ पर सीन हो जाएगा। तो that's how we are going to deal this question. जो मेन कंसेप्ट क्या है बेटा, आपको लैंग्वेज के में सर फंसा करके, सर लैंग्वेज में फंसा करके गूगली दे करके आसान सा सवाल आपको दिया गया है। और अगर बच्चा कोई इसे छोड़ के आएगा तो क्लास मतलब टेस्ट के बाद फिर बड़ा अपने आप को पछताएगा। चलिए सर बहुत अच्छी बात है, चलिए सर बहुत ही उम्दा, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। अगले सवाल पे आते हैं। नाउ ये सब बेटा बेटा स्टैंडर्ड ये मोल वाले सवाल हैं, इनको आइए चलिए जल्दी से हम लोग देखते हैं। The number of chlorine atom in twenty M L of chlorine gas at S T P, ठीक है सर, ओके। हमको क्लोरीन एटम के साथ देखिए पूरी पूरी संख्या दी गई है, तो पहले हम लोग निकाल लेते हैं sir number of moles, number of moles of chlorine molecule, ठीक है सर। एसटीपी पे दिया हुआ है sir twenty M L at S T P, ठीक है। तो नंबर ऑफ मोल्स हमारे पास हो जाएंगे volume of gas upon twenty two point four litre, litre को बेटा सेंटीमीटर क्यूब में कन्वर्ट करें तो बाईस हज़ार चार सौ एम एल हो जाएगा, ठीक है सर, ये इतने मोल Cl2 अपनी हो जाएगा। मोल के साथ जरूर लिखिए किसके मोल है, तो इतने मोल हमारे पास Cl2 है, Cl2 molecule है। सवाल वाला इतना चालू है, उसने हमको क्लोरीन के एटम पूछा है। सो क्लोरीन के एटम की अगर मैं संख्या बताऊंगा तो बेटा वो डबल हो जाएगा, ट्वेंटी अपॉन बाईस हजार चार सौ into two mole chlorine atom. ठीक है सर, ये हो जाएगा। हमें इसको पूरा एब्सोल्यूट चाहिए, कोई बात नहीं, पूरा एब्सोल्यूट भी ले लेते हैं। Twenty into two upon twenty two four zero zero into N S six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, ये यहाँ पे सर सीन हो जाएगा। अब बस दोस्तों कुछ नहीं करना है, हमें सिर्फ और सिर्फ बेटा ये कैलकुलेशन करनी है, और ये दो जीरो कटने के बाद यहाँ पर भी बेटा ट्वेंटी थ्री की जगह ट्वेंटी वन आ जाएगा। अब बस दोस्तों हमें पूरी पूरी कैलकुलेशन करनी है। आप ये कैलकुलेशन कैसे करते हो वो आपके ऊपर मैटर करता है। मैं सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री को सिक्स ले लूँगा और छः और चार चौबीस, ठीक है सर, छः चार चौबीस, ठीक है सर, तो छः चार चौबीस और साथ में दस ये हो जाएगा इंटू टेन की पावर ट्वेंटी वन, तो ये सर यहाँ पर सीन होगा। ठीक है सर जी, ये यहाँ पे सर सीन होगा। अब बेटा बस आपको इसे कैलकुलेट करना है। वैल्यू को सर अगर मैं नियरेस्ट मतलब नियरेस्ट इंटीजर के टर्म में लाना है तो सर वन होगा, अगर फ्रैक्शन के टर्म में लाना है तो सर नियरली सर वन पॉइंट वन के आसपास सर ये वैल्यू अपनी हो जाएगी। ठीक है, सोलह है तो सोलह हमारा सेवन एट के आसपास होगा, वन पॉइंट सेवन एट के आसपास होगा, जो कुछ भी है। ठीक है, one point one seven, one point one point zero seven, हाँ वन पॉइंट जीरो सेवन के आसपास बेटा वैल्यू होनी चाहिए जो हमको लगता है चीज़ें। ठीक है, ये चीज़ तो वन पॉइंट जीरो सेवन जो नियरेस्ट फ्रैक्शन होगा वो वन पॉइंट वन इंटू टेन के पावर ट्वेंटी वन, मतलब वो सवाल में दिए होते हैं कि उन्हें सिंगल इंटीजर चाहिए, डेसिमल वन प्लेस तक चाहिए, टू प्लेस तक चाहिए, वो बेटा हमारा कंसर्न नहीं है। ठीक है सर, उस पर हमको सर नहीं ध्यान देना है, मेन जो सवाल करने का तरीका उस पर सर हम लोग ध्यान दे रहे हैं। चलिए sir, great, nice, wonderful. The number of molecules and moles in इतना litre of O two gas at S T P respectively. ठीक है, number of molecule and mole, पहले हम लोग मोल देख लेते हैं बेटा, मोल बहुत जल्दी से सर आ जाएगा सीधे सीधे। So we have two point eight three litre, so number of moles, moles of O two, volume of gas at S T P, ठीक है, अपॉन ट्वेंटी टू पॉइंट फोर। ठीक है sir, volume of gas at S T P upon twenty two point four, इतना मोल अपने पास O2 होगा। ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। अब ये वैल्यू अगर हम बेटा सॉर्ट आउट करते हैं, ये वैल्यू सर अगर हम सॉर्ट आउट करते हैं तो सर ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये वैल्यू हो जाएगी पॉइंट हंड्रेड परसेंट वन, तो पॉइंट वन टू फाइव के आसपास बेटा ये वैल्यू अपनी हो जाएगी। ठीक है सर, ये वैल्यू अपनी सर पॉइंट वन टू फाइव के आसपास वैल्यू ये हो जानी चाहिए। नहीं वन टू फाइव नहीं होगी, वन टू फाइव नहीं होगी, सॉरी क्या कर रहा हूँ मैं। ठीक है, तो हमने <clears throat> और ये इसमें छः हो जाएगा तो वन पॉइंट टू फाइव, नहीं हाँ पॉइंट वन टू फाइव ही सर रहेगा इसमें आंसर, पॉइंट टू फाइव वाला आंसर नहीं रहेगा। हाँ ठीक है, तो two point eight upon twenty two point four. Calculation को सर जल्दी कैसे करें, जल्दी अगर आप बेटा करना चाहते हो तो भी मैं आपको बता देता हूँ, आप थोड़ा सा इसको घटाइए, थोड़ा सा उसको घटाइए और अपना बेटा काम हो जाएगा। ठीक है सर, टेन की पावर माइनस वन लिया तो twenty eight point three seven five upon twenty two point four. आप सीधे सीधे अगर आप कैलकुलेट करोगे sir one point two five into ten की पावर माइनस वन, वो सर हमारे पास सर सीधे सीधे सर देखिए आंसर हो जाएगा। ठीक है, बट अगर आप करना चाहते हो आप थोड़ा सा इसको बढ़ा दो तो ये हो जाएगा थर्टी, थोड़ा सा इसको बढ़ा दो बेटा ये हो जाएगा twenty five, thirty upon twenty five आप सॉल्व करोगे सर अपना मोटा मोटा सर आंसर के करीब हम लोग पहुंच जाते हैं। ठीक है, तो ये सर हमारा देखिए यहाँ पर काम करने का तरीका है। तो नंबर ऑफ मोल्स हो गए कितने सर, इतने हो गए। अब नंबर ऑफ मोल, इतने मोल O2 है, ठीक है, मोल को एब्सोल्यूट मॉलिक्यूल में कन्वर्ट करना है तो बेटा उसमें Na कम, उसमें सर Na मल्टीप्लाई कर दीजिए। इसमें सर हम लोग Na मल्टीप्लाई करेंगे तो साथ में six point zero two three ten की पावर ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई करेंगे। सिक्स अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो वो वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी सर, वो हमारी पॉइंट, ये ये हमारी जो वैल्यू है ये हमारा सर यहाँ पे आंसर निकल करके आ जाएगा। ठीक है, टेन की पावर पावर ट्वेंटी टू हो जाएगी, नॉट ट्वेंटी थ्री। तो एन ए मल्टीप्लाई कर देंगे सर अपना यहाँ पे आंसर निकल आएगा। ठीक है सर, ग्रेट नाइस वंडरफुल। तो ये सब बेटा बहुत ही बेसिक वाली चीज़ें हैं। ठीक है, और ये बस इसीलिए आपको बेटा हम लोग करा रहे हैं कि भाई आपको ये फीलिंग रहे कि sir mole concept is doable, mole concept is doable. But ऐसा नहीं कि सर देखिए सारे सवाल ही एकदम ईजी आते हैं, कुछ कुछ सवाल बड़े प्यारे होते हैं, जैसे टाइट्रेशन वाले जो सवाल होते हैं जिनमें एसिड बेस मिक्सिंग कर देते हैं, जिनमें अभी कंसंट्रेशन टर्म के सवाल हैं, ठीक है, उन सवालों में देखिए थोड़ा मजा भी है। बट अदरवाइज बेटा JEE main is quite doable, the only thing you need is कि सर आपका सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए। ठीक है, और पेन चलाओगे तो बेटा कॉन्फिडेंस अपने आप आ जाएगा। पेन चलाने के लिए कहाँ रहना, हमारे साथ रहिए, हम आपके साथ लगे हुए हैं, पूरा अंत समय तक आपके साथ रहेंगे। चलिए भाई दोनों हम लोग मिलकर के काम करते हैं। ठीक है, चलिए सर अगले सवाल पे आते हैं। Total number of electron present in 4.4 gram oxalate ion. देखिए ये सवाल मैंने क्यों दिया आपको, ये किसी JEE Main का तो नहीं है, बट क्यों दिया मैंने आपको, एक कंसेप्ट बताने के लिए। देखिए बेटा CHEMISTRY में हम बच्चों को हमेशा बोलते हैं, बच्चे लोग जो पढ़ते थे वो आज तक कहते हैं कि सर CHEMISTRY में हम हमेशा किसी भी चीज़ को देखते हैं हम तुरंत उसको मोल में पकड़ लेते हैं, क्योंकि आप क्लास में कहते हैं सर अगर मोल में नहीं कन्वर्ट करो तो क्या क्या होगा, आपको पुलिस पकड़ लेगी। CHEMISTRY में चीज़ों को एक्सप्रेस करने की जो सही यूनिट है वो क्या होती है सर, मोल होती है। ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है, ग्रेट नाइस वंडरफुल। तो सर इस 4.4 ग्राम को हम तुरंत सर मोल में कन्वर्ट करेंगे। अब मोल कैसे आएंगे, नंबर ऑफ मोल्स बराबर number of moles of oxalate ion बराबर वेट इन ग्राम अपॉन क्या सर, मॉलिक्यूलर वेट। अब देखो ऑक्सलेट आयन का जो मॉलिक्यूलर वेट होगा वो समझिए, दो कार्बन का बारह दूनी चौबीस, चार ऑक्सीजन का सर सोलह चार चौसठ, ठीक है sir, that comes out to be sir कितना, एटी सिक्स, ये सर कितना हो जाएगा सर? एटी सिक्स अपना हो जाएगा, नहीं सॉरी एटी एट। क्या हो गया मुझे, क्या हो गया मेरी मेरी कैलकुलेशन इतनी वाहियात कैसे हो सकती है? हो सकता है सुबह सुबह जल्दी उठने के कारण हुआ है ना, कई बार जब प्रॉपर नींद नहीं होती तो बॉडी माइंड कैलकुलेशन भी, मतलब बॉडी माइंड कोऑर्डिनेशन भी उतना अच्छे से नहीं होता है, छोटी मोटी गलतियां होती हैं। तो that means बेटा स्लीप पूरी होना बहुत ज़रूरी है। अभी सुबह के छः बज रहे हैं, हम तीन बजे से उठ करके इस वीडियो के लिए नहा धो करके पूरा है ना, पूरी तैयारी करके बैठे हुए कि भैया आज बच्चों को वीडियो बना करके देना है, ठीक है। ये चीज़ तो आपको बेटा एग्जाम से पहले भी नींद वींद छूट जाती है, तो इसलिए पहले से ही सर अपना पूरा शेड्यूल सेट कर लें, दस पंद्रह दिन पहले से ही सर देखिए जो स्लीपिंग साइकिल है वो सर अपनी सही रखें, ठीक है सर। तो weight in gram upon molecular weight, molecular weight is eighty eight। अब यहाँ पर जो मेन कंसेप्ट आपको सीखना है वो क्या सीखना है सर, कि नेगेटिव चार्ज मतलब चार्ज के आने और जाने से मास में कोई असर नहीं पड़ता है, ठीक है बेटा। आयन में इलेक्ट्रॉन कम ज़्यादा होते हैं, कैटायन है तो इलेक्ट्रॉन निकल जाते हैं, एनायन है तो इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं। इलेक्ट्रॉन के आने जाने से चार्ज में तो अंतर पड़ता है, इलेक्ट्रॉन में अंतर पड़ता है, लेकिन मास में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता, क्योंकि एटम के मास में मेन रोल न्यूट्रॉन प्रोटॉन का होता है, इलेक्ट्रॉन का कोई रोल नहीं होता है, ठीक है। तो जो मास ऑक्सलेट का है सी टू ओ फोर का, वही mass C two O four minus two का है, वही मास बेटा C two O four single minus का होगा, वही mass C two O four plus two या प्लस वन का होगा। तो इलेक्ट्रॉन या के आने जाने से मास में कोई अंतर नहीं पड़ता है, ठीक है, बस ये चीज़। तो जो मास ऑक्सलेट का है वही मास ऑक्सलेट आयन का भी होगा, ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है, ग्रेट नाइस वंडरफुल। आंसर करेंगे सॉल्व तो ये अपना पॉइंट जीरो फाइव अपना हो जाएगा, ठीक है सर। तो ये वैल्यू सर हमारी पॉइंट जीरो फाइव मोल ऑक्सलेट हो जाएगा, पॉइंट जीरो फाइव मोल ऑक्सलेट हो जाएगा। अब मैंने थ्योरी वीडियो में तुमको सिखाया हुआ है कि किसी भी मॉलिक्यूल से एटम कैसे निकालते हैं सर, मॉलिक्यूल से इलेक्ट्रॉन कैसे निकालते हैं, मॉलिक्यूल से प्रोटॉन कैसे निकालते हैं, ये सब बेटा मैंने थ्योरी वीडियो में तुमको सिखाया हुआ है। तो इतने संख्या में ऑक्सलेट आ गए, अब इतने ऑक्सलेट में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए नंबर ऑफ मोल मॉलिक्यूल में मल्टीप्लाई करेंगे किस वैल्यू को, कि एक मॉलिक्यूल में कितने electron, number of electron per molecule, sir number of electron per molecule से मल्टीप्लाई करेंगे सर अपना काम बन जाएगा, ठीक है भाई। ये चीज बेटा देखो मैंने थ्योरी वीडियो में पढ़ाई हुई है, and I am hundred percent sure कि तुम मेरी बात मानते हो, तुम लोग हमें इतना प्यार देते हो, हमारी बात क्यों नहीं मानते हो, तुम लोग हमारी बात माने हो, तुम लोग बेटा थ्योरी वीडियो कंप्लीट कर चुके हो, प्रॉपर नोट्स बना चुके हो, उसके साथ बाद आप मेरे साथ यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो कर रहे हैं। अगर आपको लगता है ऐसा नहीं है, डोंट वरी, वीडियो को करो पॉज, ठीक है। दो घंटे का बेटा थ्योरी वीडियो उसको देख करके आइए और फिर सर यहाँ पे आइए, ठीक है सर। ये चीज़ हम आपका यही इंतजार कर रहे हैं, और क्या कहीं भागे थोड़ी ना जा रहे हैं। और क्लासेस की फ्रीक्वेंसी भी हम बहुत ही मिनिमम रखेंगे, इतना ज़्यादा क्लासेस की फ्रीक्वेंसी नहीं कि तुम सुबह शाम तक तुम क्लासेस ही करते रहो, CHEMISTRY पढ़ते रह जाओ ना। CHEMISTRY तुम्हारा सिलेक्शन कट ऑफ क्लियर कराएगी, मैथ फिजिक्स तुम्हारी रैंक बनाएगी, ठीक है। तुमको बेटा सब करना है, रैंक सर तीनों सब्जेक्ट से आती है, ठीक है सर। चलिए बहुत अच्छी बात है। नंबर ऑफ मोल्स आगे पॉइंट जीरो फाइव, एक ऑक्सलेट में कितने इलेक्ट्रॉन वो भी निकाल लेते हैं। सर जी कार्बन के पास होते कितने इलेक्ट्रॉन, छः, छः दूनी बारह, Number of electron, total electron, valence electron in total electron. Carbon के पास छह इलेक्ट्रॉन तो छह दूनी बारह। ऑक्सीजन के पास सर आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, आठ चार बत्तीस, और साथ में दो इलेक्ट्रॉन भगा करके लाए हैं। तो प्रत्येक ऑक्सलेट में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? छह दूनी बारह, आठ चौक बत्तीस और दो। टोटल सर सॉल्व करें कितना हो जाएगा? दैट विल बिकम दो दो चार छः और चार, फोर्टी सिक्स। ठीक है सर, ये अपना हो जाएगा इतना फोर्टी सिक्स। ठीक है सर, तो total number of electron will be two point three N A. सही है सर जी, बढ़िया, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। तो CHEMISTRY में चीज़ों को निकालने के लिए तुरंत के मोल निकालिए। अब मोल से एटम निकालना है तो मल्टीप्लाई कर दिए कितने एटम पर मॉलिक्यूल में, उससे मल्टीप्लाई करेंगे। इलेक्ट्रॉन निकालने तो मल्टीप्लाई करिए कितने इलेक्ट्रॉन पर मॉलिक्यूल, उससे मल्टीप्लाई कर दो। प्रोटॉन निकालने कितने प्रोटॉन पर मॉलिक्यूल, उससे मल्टीप्लाई कर दो, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं। ठीक है sir, step one number of moles of molecule या जो भी है। स्टेप टू जो निकालना है एक मॉलिक्यूल या एक एटम में उसकी कितनी संख्या है, वो चीज। सवाल में मॉलिक्यूल है तो मॉलिक्यूल में कितनी संख्या है, सवाल में अगर एटम है तो एटम में कितनी संख्या है, उससे मल्टीप्लाई करिए। ठीक है, ये चीज। अब देखो बेटा ये सवाल है और मैं चाहता हूं कि सर आप ये सवाल सिंगल स्टेप में करें। I want you to do this question in क्या, सिंगल स्टेप। ठीक है, आपको अपने बड़े भाई की बात ही माननी पड़ेगी और इस सवाल को सर सिंगल स्टेप में करना पड़ेगा। ठीक है सर, चलिए सर बहुत अच्छी बात है। The ratio of mass of oxygen and nitrogen in a particular gaseous mixture is one is to four, then the number of their molecule. हमें सर उनके मॉलिक्यूल की संख्या सर बतानी है कि भैया जी इनके मॉलिक्यूल की संख्या क्या होगी। चलिए sir, the ratio of masses of oxygen and nitrogen in a particular gaseous mixture is इतना। बाबा रेशियो दिया है ना, उसको तुरंत एक वैल्यू दे दो। जो रेशियो दिया है उसे तुरंत एक वैल्यू दे दो। ठीक है सर। सर जी ऑक्सीजन का मास हो गया डब्लू ग्राम, सर जी नाइट्रोजन का मास होगा कितना, फोर डब्लू ग्राम। अब देखो मेरी लाइफ कितनी सेट है सर, मेरे पास वेट है तो मैं मॉलिक्यूल निकाल लूंगा ना, मेरे पास सर अगर वेट है तो मैं मॉलिक्यूल निकालूंगा, तुरंत निकाल लूंगा। So number of moles oxygen कितना होगा बाबा, डब्लू अपॉन बत्तीस। Number of moles nitrogen four W upon अट्ठाईस। क्या है ये, मोल में है, यूनिट लिखेंगे, मोल में है, यूनिट कट जाएगी, सिंपल सी बात है, डब्लू कट जाएगा, आपके ज़िंदगी के जो दुख हैं वो भी कट जाएंगे, डोंट वरी ना, काहे टेंशन ले रहे हो भाई ना, ये दुख काहे नहीं कटता है। अरे भाई दुख भी कटेगा और सिलेक्शन भी होगा, सब कुछ होगा, बस ज़िंदगी के स्यापों को सही कर लें हम ना।
सात अपॉन बत्तीस, ठीक है सर, सात अपॉन बत्तीस, बहुत ही बढ़िया, उम्दा, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल, ठीक है सर। चलिए सर इसी बात पे एक बार हो जाए, बोलो जुमा केसरी, दाने दाने में केसर का दम है। या देखो हमने टी शर्ट भी देखो केसरी वाली, मतलब असली जो जुमा केसरी है उस रंग की देखो टी शर्ट ली है, और पूरा सेशन में तुमको पूरा 24 मई तक तुमको यही टी शर्ट मिलेगी, यही टी शर्ट तुमको मिलेगी, ये टी शर्ट नहीं बदलने वाले। हमारे घर वाले परेशान हो जाते हैं, यार एक ही टी शर्ट में वीडियो बनाओगे क्या? हम कहें हाँ, हमसे बड़ा झक्की आदमी कोई नहीं है, ठीक है। I T N थोड़े से झक्की होते हैं, झक्की आदमी हैं। एक दिन वीडियो बनाते हैं तो फिर उसके बाद तुरंत इसको धो देते हैं, फिर प्रेस करके पहनते हैं। काहे भाई, काहे ज़िंदगी में इतना रौला तानना है, जब ज़िंदगी में ऐसे ही रहना है। हमको शौक ही नहीं इन सब चीज़ों का, हमको शौक जिस चीज़ का वो हम कर रहे हैं। तुमको पढ़ने का शौक है, हमको पढ़ाने का शौक है, बस वो अपन कर रहे हैं, ठीक है। और बाकी जब सिलेक्शन हो जाएगा तो गोवा में मिलेंगे, फिर दिखाएंगे क्या क्या शौक है भाई के। चलिए बहुत अच्छी बात है, चलिए सर बहुत अच्छी बात है। तो it will be seven upon बत्तीस, क्या बात है। The number of atoms in 8 gram of sodium is x into 10 की पावर 23 in the value of x। अच्छा, नंबर ऑफ एटम्स पूछ रहा है, वही हम बोले ना कि शुरुआत में नंबर ऑफ मोल्स के सवाल, फिर कंसंट्रेशन टर्म, फिर स्टोकियोमेट्रिक कैलकुलेशन, परसेंटेज, बस यही सब चीज़ें हैं, प्रैक्टिस करनी है। आप मेरा सोल्यूशन क्यों, आप अपना सोल्यूशन निकालो, बट the thing is कि आपका सोल्यूशन मेरे से तेज होना चाहिए, कम स्पेस में होना चाहिए, और थोड़ा सा स्पीड के साथ भी अगर देखो तो मजा आएगा। स्पीड के साथ देखो कि आप ये सवाल कितनी देर में कर रहे हो, यकीन मानो यार, देखो छोटे छोटे स्टेप्स आदत बनते हुए कितना मजा आ जाएगा। The number of atoms in 8 gram of sodium इतना। अब देखो मैं यहाँ पर ना देखो सीधे सीधे मैं काम करूंगा, मैं एक ही स्टेप में लिखूंगा नंबर ऑफ एटम। चाचा ने नंबर ऑफ एटम पूछा है ना, एटम बता दूंगा मैं। पहले निकालूंगा mole, 8 weight in gram upon atomic weight. ये क्या है, मोल है, मैं लिखूंगा नहीं क्योंकि अब मैं बोल रहा हूं। तो the number of moles of sodium atom कितना, weight upon atomic weight. Sodium molecule नहीं, एटम के फॉर्म में होता है, 8 अपॉन एटॉमिक वेट। लेकिन हमसे सवाल में संख्या पूछी है, तो ये 8 अपॉन 23 मोल है। मोल को नंबर ऑफ एटम में कन्वर्ट करने के लिए उसमें क्या मल्टीप्लाई करते हैं, Na। बोले तो 6.023 10 की पावर 23, 6.02 बोला चाचा ने, इंटू 10 की पावर 23 ना। जैसे कि मान लो मेरे पास 5 दर्जन आम है तो कितने आम हुए, 5 इंटू बारह, ठीक है, 5 इंटू बारह। मेरे पास मान लो बेटा 6 मिलियन डॉलर रुपया आ गया है। हाँ, कई बच्चों ने हमको गूगल पे किया, सबने सत्ताईस सत्ताईस हज़ार डॉलर के गूगल पे किए हैं और बहुत ही मैं अमीर हो गया हूँ। इतना अमीर हो गया हूँ कि अब मैं जा रहा हूँ अभी अफ्रीका में, मडागास्कर में और ज़मीन खरीदने के लिए, खेती करने के लिए। तो अगर मान लीजिए मेरे पास बेटा छः मिलियन डॉलर है तो कितना रुपया हुआ, मिलियन डॉलर मतलब दस लाख डॉलर, ठीक है। तो छः इंटू दस लाख मतलब साठ लाख डॉलर मेरे पास है। तो अगर मैं बोलूँ मेरे पास चार मोल रुपया है, चार मोल रुपया मतलब फोर इंटू एन ए, इतना मेरे पास रुपया है। तुम लोग तो जानते हो हम बहुत अमीर हैं, ठीक है, तो उसमें कोई टेंशन की बात ही नहीं है। चलिए बहुत अच्छी बात है। अब बस बेटा इस वैल्यू को हम लोग कर लेंगे और नियरेस्ट इंटीजर में आंसर लेना तो आठ छंग अड़तालीस upon twenty three into ten के पावर ट्वेंटी थ्री, तेईस दूनी छब्बीस हो तो वो फोर्टी सिक्स होता है। सो फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स में टू बचेगा तो टू बचेगा तो टू जो होगा हमारा तो ट्वेंटी हमारा point eight, point zero eight, two point zero eight into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, मोस्ट प्रॉब्ली मेरा यही होता है। और सवाल ने नियरेस्ट इंटीजर में अगर बोला है, इंटीजर में दो आंसर, फ्रैक्शन में नहीं आंसर देना है, इंटीजर में देना तो टू इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री, ठीक है सर, टू इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री, सो एक्स हमारा बाबा टू होगा, ठीक है। तो ये चीज़ तो यहीं से ही हम लोग बेटा पूरा का पूरा कैलकुलेशन कर सकते हैं। ये तो सिर्फ आपके भाई ने आपको बेटा समझाने के लिए किया हुआ है, ठीक है सर। तो अड़तालीस अपॉन तेईस, टू इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री। ऑर्गेनिक CHEMISTRY में समय बचता है, ठीक है, बट थोड़ा कंफ्यूजन रहता है, थोड़ा सा डाउट रहता है, बट वो डाउट मेंटली रहता है तो उसमें सवाल नहीं करने। फिजिकल CHEMISTRY में भी फोर्टी परसेंट सवाल बड़े ईजी रहेंगे, तो उन फोर्टी परसेंट सवालों से बेटा समय सेव करके जो सिक्सटी परसेंट थोड़े से बेटा वैसे सवाल हैं उनमें सर समय इन्वेस्ट करना है। इनऑर्गेनिक CHEMISTRY भी समय बचाएगी, ठीक है, लेकिन फिजिकल CHEMISTRY में फोर्टी परसेंट क्वेश्चन तो ऐसे होंगे, जैसे भी आपने फैटी एसिड वाला देखा था, ये सब सवाल बेटा हैं, ईजी हैं, डुएबल हैं, बस आपको डराया जाएगा चीज़ें, ठीक है। तो लेकिन कुछ सवाल they will definitely take time, ठीक है, उनमें पूरा प्रॉपर डेसिमल प्लेस तक सॉल्व करने में से समय जाता है, बट ये सब कुछ हो जाता है बेटा, सारी चीज़ें हो जाती है, बस सवाल की प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस से ही सब कुछ होगा मुन्ना लाल, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, ठीक है। मतलब फिल्में तीन चीज़ों से चलती हैं क्या, एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट, और सिलेक्शन तीन चीज़ों से होता है क्या, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, बस सीधी सी बात, काम खत्म। चलिए बाबा, the number of nitrogen atom in 681 gram of इतना। अब देखो बेटा यहाँ पर किसकी हमको निकालनी है, नाइट्रोजन एटम की संख्या निकालनी है हमें, नाइट्रोजन एटम, बट दिया क्या है, कंपाउंड दिया है, ठीक है। तो पहले जो दिया है उसके मोल निकालेंगे, फिर उसके मोल से नाइट्रोजन के एटम की संख्या निकालेंगे। मॉलिक्यूल से एटम जैसे निकालते हैं वैसे ही करना है। आप सवाल अपना करो, मैं सवाल अपना करूंगा, ठीक है, दोनों भाई अपना अपना करेंगे। फिर बाद में कमेंट सेक्शन में बताना कि सर आपसे सवाल कैसे हुए थे, अच्छे हुए थे, बुरे हुए थे, सर टोटल इतने सवालों में से इतने सवाल हमने खुद से कर लिए, नहीं किए थे, कुछ नहीं है तो बस बोलो जुमा के इसलिए लिख देना। आपके जो छोटे छोटे सेंटेंस होते हैं ना, they will give me lot of boost, ठीक है। रिचार्ज तो भैया देखो आप ही को करना पड़ेगा मुझे, आप रिचार्ज करोगे भैया तभी अगले वीडियो में एनर्जी मिलेगी। चलिए सर, तो मैं इस सवाल को भी सर देखिए सिंगल स्टेप में करूंगा। पहले निकालूंगा क्या number of moles. Number of moles निकालने के लिए मुझे इसका मॉलिक्यूलर वेट चाहिए, तो बारह इंटू सात, बारह इंटू सात, साठ, बहत्तर, चौरासी, ठीक है, प्लस हाइड्रोजन चौदह तीन बयालीस, ऑक्सीजन का सोलह इंटू छः, सोलह इंटू छः सर नाइन्टी सिक्स, ठीक है, ये चीज़ें बस बेटा ये चीज़ें हैं, इसको अब हम सॉल्व कर लेते हैं ज़रा। कितना आएगा सर, छः चार दस, दस पाँच पंद्रह, दो सत्रह, सत्रह की पावर वन कैरी वन, नौ एक दस, दस चार चौदह, चौदह और आठ, चौदह और आठ अपना बाईस। तो मेरे हिसाब से बेटा मॉलिक्यूलर वेट ये आ रहा है, बाकी कुछ कम ज़्यादा कुछ गलती हो भाई से तो बेटा माफ़ करना, ठीक है सर, ये चीज़ें। चलिए सर, ग्रेट नाइस वंडरफुल। तो सबसे पहले निकालेंगे मोल्स ऑफ नाइट्रोजन निकालना है, तो पहले क्या निकालेंगे, moles of molecule, weight in gram upon molecular weight, weight in gram upon molecular weight, sir weight in gram upon molecular weight, number of moles of molecule आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया, काहे मजा आ गया, क्योंकि सर डिवाइड बड़ा अच्छा है, डिवाइड बड़ा ही ईजी हो जा रहा है सर, जिंदगी एकदम सेट है। तो sir six eighty one upon two twenty seven sir सीधे सीधे तीन का भाग देंगे सर, काम अपना बन जाएगा, बहुत अच्छी बात। सात तीन इक्कीस से हमने पहले ही देख लिया था, बहुत अच्छी बात है, ओके। तो इतने मोल हमारे पास क्या है, मॉलिक्यूल है। अब मॉलिक्यूल से एटम निकालना है तो मल्टीप्लाई क्या करोगे, एक मॉलिक्यूल में कितने एटम है, लेकिन सवाल में कुछ के एटम की बात कर रहा नाइट्रोजन, तो बाबा एक मॉलिक्यूल में तीन नाइट्रोजन के एटम है, इतने मोल नाइट्रोजन है, इतने मोल नाइट्रोजन है, लेकिन हमें मॉलिक्यूल के हमें हमें पूरे के पूरे संख्या निकालनी है। नंबर ऑफ नाइट्रोजन अब मुझे चाहिए, नंबर ऑफ नाइट्रोजन एटम चाहिए। तो बेटा ये मोल में है, मोल से पूरे एटम निकालने के लिए एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दो, six point zero two three ten की पावर ट्वेंटी थ्री, ठीक है सर। अब बस ये भी तीन है, ये तीन है और ये छः है, ठीक है। तो हमारे पास जो आंसर सर हो जाएगा नियरेस्ट इंटीजर में यहाँ पर भी होगा, ठीक है। तो थ्री थ्री नाइन और सिक्स, ठीक है, नौ छक्के चौवन इंटू टेन के पावर ट्वेंटी थ्री, ठीक है। पावर टेन की पावर ट्वेंटी वन लेना है तो चौवन सौ, ठीक है सर। ये यहाँ पर हमारे पास सीन रहेगा, सिक्स पॉइंट ज़ीरो टू ले लेते हैं तो छः सौ दो, थोड़ा बहुत मल्टीप्लिकेशन में चेंज होगा, यस सर हंड्रेड परसेंट चेंज होगा। सवाल वाले ने एन ए की वैल्यू लिखी होती है, इस तरह के सवाल ना एन ए की वैल्यू मेंशन करते हैं कि उन्हें क्या लेना है, बट हम चलो पूरा पूरा ले लेते हैं।
ठीक है सर। तो ये बाबा देखिए हमारे पास हमारी सर कैलकुलेशन दे रहा है, the value of X, the number of nitrogen atom in 681 gram of this compound, ठीक है, एक काफ़ी हैवी कंपाउंड है, इतना है, द वैल्यू ऑफ एक्स हमसे पूछ रहा है। तो पहले मॉलिक्यूल की संख्या निकाली मोल में, फिर मॉलिक्यूल से एटम की संख्या निकाली मोल में, फिर मोल को बेटा पूरा एब्सोल्यूट नंबर ऑफ एटम में कन्वर्ट किया एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करके, ठीक है सर, ये चीज़ एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करके, एवोगैड्रो नंबर है six point zero two three ten की पावर ट्वेंटी थ्री, ठीक है सर। तो वो हमने किया यहाँ पे और ये हमारे पास यहाँ पर हो गया चीज़ें, ठीक है। तो ये बस मल्टीप्लिकेशन है। द मेन थिंग इज यहाँ तक कि आप यहाँ तक क्या सोच लेते हो, उसके बाद तो बेटा सवाल वाला खुद ही आपको इंस्ट्रक्शन देता है कि सिंगल डिजिट में आंसर देना है, इंटीजर में आंसर देना है, वन प्लेस डेसिमल तक आंसर देना, वो मुझे थोड़ी ना आपको सिखाना है मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं, वो तो आपको खुद ही पता है। बस मेन चीज़ क्या है, कंसेप्ट कि मॉलिक्यूल से एटम, एटम से इलेक्ट्रॉन, ये सब कैसे निकालते हैं, वो सब बेटा थ्योरी वीडियो में बताया था, उसी की बस प्रैक्टिस कर रहे हैं। और आपको मेरे से कम स्टेप में करना है, आपको सर मेरे से कम स्टेप में करना है, आपको इस 40 साल के इंसान से कम स्टेप में करना है, क्योंकि आपको एग्जाम देना है, आपको उसमें रैंक निकालनी है, और आपका जो दिमाग है पूरी तरह से बेटा कैलकुलेशन में डूबा हुआ है, ठीक है, ये चीज़ें। चलिए सर अगले सवाल पे आते हैं हम लोग, ठीक है। तो अगला सवाल बेटा हमारे पास एक बढ़िया सवाल है जिसमें कि थोड़ा सा हमारे साथ कैलकुलेशन और थोड़ा सा स्टोरी बना करके हमको फंसाया गया है। आइए चलिए सर इस सवाल को हम लोग देखते हैं। तो 1.84 gram sample of polyhydric alcoholic compound of molar mass इतना गिव इतना ml of hydrogen gas at STP, the number of alcoholic hydrogen present in compound X हमसे सर पूछ रहा है, ठीक है सर। अब देखो बेटा यहाँ पे स्टोरी क्या है, यहाँ पे सर देखिए स्टोरी ये है कि हमारे पास एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इस ऑर्गेनिक कंपाउंड में सर बहुत सारे हाइड्रोक्सी ग्रुप लगे हुए हैं, पॉलीहाइड्रिक बोला है, हाइड्रोक्सी होगा वो, बहुत सारे सर हाइड्रोक्सी ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है। अब कुछ रिएक्शन के द्वारा सवाल वाला क्या कर रहा है, किसी रिएक्शन के द्वारा सवाल वाले ने क्या किया कि इन हाइड्रोक्सी ग्रुप के हाइड्रोजन को सर उड़ा करके उसने किस में कन्वर्ट कर दिया, H2 में, ठीक है सर। इन हाइड्रोक्सी ग्रुप के हाइड्रोजन को उड़ा करके किस में कन्वर्ट कर दिया सर, H2 में कन्वर्ट कर दिया। अब हमको ये H2 का और कंपाउंड के मोल्स का सर कुछ कुछ डेटा देकर के फंसाना चाह रहा है या फिर टेस्ट कर रहा है कि हम कितने आसानी से सवाल में चीज़ों को सोच सकते हैं। चलिए भाई देखते हैं हम लोग यहाँ पर। तो बेटा देखिए सवाल में सर देखिए सीन क्या है, हमको बस ये समझना है कि अगर मान लीजिए बेटा नंबर ऑफ OH, अगर मान लीजिए सर मॉलिक्यूल में नंबर ऑफ OH N है, तो सर उन OH में से हाइड्रोजन कितने होंगे, N होंगे, NOH में हाइड्रोजन N होगा, बट इन हाइड्रोजन के एटम से H2 कितना मिलेगा, number of H2 will be N by two.
H2 कितना होगा सर, एन बाई टू होगा, क्योंकि दो एटम मिलकर के एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल तैयार करते हैं, तो एन एटम से sir N by two H two sir हमको मिलेगा। इतना अगर आप सोच लेते हो तो बेटा जी बधाई हो सर जी, आपका ये सवाल डन है। ठीक है सर, बहुत ही बढ़िया, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। तो सर ये अपना यहाँ पर सीन होगा। ठीक है सर, ये चीज़। चलिए सर बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं। अब देखो बेटा इस सवाल में क्या क्या दिया हुआ है उसको चलिए अब हम लोग पकड़ते हैं, इंफॉर्मेशन को पकड़ते हैं। सबसे पहले हमको कंपाउंड के मोल दिए गए हैं, तो moles of compound, moles of OC, moles of organic compound, moles of OC organic compound 1.84 milligram मतलब 10 की पावर माइनस थ्री अपॉन मॉलिक्यूलर वेट मतलब सर 92। बोले तो सर कितना हो जाएगा मिलीग्राम, मतलब कभी बेटा मिली वर्ड आएगा तो कितना 10 की पावर माइनस थ्री, एक मीटर में थाउजेंड मिलीमीटर, एक लीटर में थाउजेंड मिलीलीटर और एक ग्राम में थाउजेंड मिलीग्राम। तो मिलीग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करना है, टेन, टेन, टेन की पावर माइनस थ्री आपको मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, ये चीज़ ग्राम को मिलीग्राम में कन्वर्ट करना है तो टेन की पावर थ्री मल्टीप्लाई करना है। तो मिलीग्राम छोटा है उसको बेटा कन्वर्ट करने के लिए ग्राम में टेन की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करें, तो weight of organic compound in gram upon molecular weight ये हमारे पास हो जाएगा। और इस पॉइंट को अगर हम उड़ा देंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा कितना, टू इंटू टेन की power minus five mole of OC. हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड के मोल कितने हो जाएंगे सर, टू। ठीक है सर जी, तो ये यहाँ पे सर हमारे पास सीन होगा। तो टू इंटू टेन की पावर माइनस फाइव मोल ऑफ हमारे पास ऑर्गेनिक कंपाउंड है, बहुत अच्छी बात है। मोल्स ऑफ OH कितना होगा, मोल्स ऑफ OH इनसे होगा टू इंटू टेन की power minus five into N mole OH होंगे, क्योंकि हर एक मॉलिक्यूल में सर एन OH है। ठीक है, तो इनसे मोल्स ऑफ H2 कितना आएगा, इनसे सर मोल्स ऑफ हाइड्रोजन कितना आएगा, इसको सर हम टू से डिवाइड कर दें, क्योंकि एन मोल से H2 कितना होगा, एन बाई टू होगा, तो इसको टू से डिवाइड कर देंगे तो टेन की power minus five into N mole H2 के हो जाएंगे। तो हाइड्रोजन के मोल हमारे पास सर इतने निकल करके आ रहे हैं। ठीक है, अब बेटा यही हाइड्रोजन के मोल सवाल वाले ने हमको एसटीपी वाले डेटा से भी दिया हुआ है, तो मोल ऑफ H2 कितना हो जाएगा सर एसटीपी के डेटा से, volume of gas at STP 1.344 upon 22,400, इतने मोल हमारे पास हाइड्रोजन होगा। ठीक है, अब इसको चलो बेटा सॉल्व करते हैं। ये पॉइंट को हटाओ, मुझे गंदा लग रहा है, 1344 एंड 22.4, और साथ में सर ये तीन जीरो इधर और दो जीरो इधर सेट करेंगे सर टेन के पावर माइनस फाइव मोल। अब ये सर हमारे पास देखिए कैलकुलेशन है। अब इस कैलकुलेशन को कैसे करें बेटा, देखिए नॉर्मली जो सवाल वाला होता है वो रियल लाइफ में बेटा आर्बिट्रेरी नंबर नहीं फ्रेम करता है।
वो कुछ ऐसे नंबर फ्रेम करता है जो कट जाते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम। तो 4 के मल्टीपल में वो कौन सा ऐसा नंबर है जिसमें फिर पीछे 4 आएगा? तो मेरे को लग रहा है सर 4 6 या 24, ठीक है सर, 4 6 या 24। तो मैं इसको 6 से अगर मल्टीप्लाई करूं तो मुझे लगता है सर ये कट जाना चाहिए, और 6 दूनी 12 और ये 13 के आसपास, तो मेरे हिसाब से बेटा ये 6 से कट जाएगा चीज़ें, ठीक है। ये मेरा इंस्टिंक्ट है, और ये जो इंस्टिंक्ट है सर हम बहुत सारे इस तरह के सवाल कर करके इतने कंफर्म इस इंस्टिंक्ट को डेवलप कर लेते हैं कि एग्जाम वाले दिन अपना बेटा सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस होता है, और हम इस तरह से 3-4 सवाल सर हमारे सही हो जाते हैं, ठीक है ये चीज़। तो बेटा ये हमारा सिक्स इंटू छः चौक चौबीस, हाँ सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फाइव मोल अपना हो जाएगा, ठीक है सर, सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फाइव मोल हो जाएगा। क्या ये जो चीज़ है सही है? आइए सर देख लेते हैं। टू टू फोर इंटू सिक्स, क्या यस वन थ्री फोर फोर बेटा एकदम मैच कर रहा है। तो सिक्स इंटू टेन की power minus five mole H two के होंगे सर। ये हमारे पास हाइड्रोजन आ गया। अब बेटा ये जो हाइड्रोजन है ये वही हाइड्रोजन तो है जो हमने यहाँ पे कैलकुलेट की है, ये वही हाइड्रोजन तो है जो हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया। ऑर्गेनिक कंपाउंड में कितना हाइड्रोजन है इतना। और बेटा यहाँ पे चीज़ों को कंपेयर करके हमें पता चल जाएगा सर एन की वैल्यू क्या होगी, एन हमारा, and it's a six sir, it's a six sir, yes ये हमारा 6 होगा, ये हमारा सर 6 होगा, ये हमारा सर 6 होगा। तो इस तरह से भैया जी यहाँ पर सीन होगा, ठीक है। एक बार फिर से बेटा सारी चीज़ आपको समझाते हैं। देखो क्या सीन है, हमारे पास सर मॉलिक्यूल में कितने OH है वो हमने सर बता दिए, इन OH से कितना बेटा H2 निकलेगा ये हमने निकाल लिया। NOH से हाइड्रोजन उड़ाने के बाद N by two H two मिलेगा। ऑर्गेनिक कंपाउंड के मोल निकाले, हर एक मोल में NOH के हिसाब से OH के मोल निकाले, उनसे H2 के मोल निकाले, ये अपने पास सीन है। कंपेयर किया, N की वैल्यू निकाल दिया, एंड इट्स अ 6 सर। सही सर, ग्रेट नाइस वंडरफुल, बोलो जो बाकी सर। चलिए सर बहुत अच्छी बात है, ठीक है ये चीज़। चलिए सर बहुत ही बढ़िया। थोड़ा सा थकावट आ रही है, थकावट आ रही तो सर एनर्जी ले लेते हैं। एनर्जी के लिए क्या है हमारे पास, ये अपने देसी चने, ठीक है सर, और भाई साहब देसी अपना गुड़। अब देखिए अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि एएमयू से अगर आपको डर लगता है तो डरिए मत, सारा मामला क्लियर कर देंगे, ठीक है ये चीज़। यह सवाल मैंने NEET वाले बच्चों को भी कराया था और आपको भी कराऊंगा, क्योंकि हमारे कुछ भाई बहन ऐसे हैं जो एएमयू से क्लास 11 से डरते हैं। टेंशन मत लीजिए, बस चार बातें आपको एएमयू की याद रखनी जो मैंने आपको क्लास में कराई थी, फिर से बता रहा हूँ।
थोड़ा सा खा लें, इंसान थक जाता है, घोड़ा थक जाता है, चना खा खा के बढ़ाएगा। चलो साहब देखो सीन क्या है। 3136 AMU of Mohr salt, इसके बारे में बात करना है। देखो एमयू का सीन क्या होता है। एमयू बेटा हमारी वेट की एक छोटी यूनिट है। एमयू हमारी सर वेट की छोटी यूनिट है जिसका इस्तेमाल मॉलिक्यूल के वेट को, एटम के वेट को एक्सप्रेस करने के लिए किया जाता है। बेटा एक एटम बहुत छोटा है, एक मॉलिक्यूल बहुत छोटा है, तो उसका मास हम लोग बेटा छोटी यूनिट में एक्सप्रेस करते हैं। वो छोटी यूनिट क्या होती है सर? हमारी एमयू होती है। बस एक चीज़ याद रखिए, ठीक है, कि एक एटम का मास, एक एटम का mass, mass of one atom <clears throat> कितना होता है सर? उसके एटॉमिक वेट जितना एएमयू होता है, तो उसे एटॉमिक मास यूनिट भी कहते हैं, ठीक है। एक एटम का मास कितना होगा सर? उसके एटॉमिक वेट जितना एएमयू होगा। जैसे कि बेटा सिल्वर के एक एटम का मास 108 एएमयू होगा, ठीक है सर। हमारे सोडियम के एक एटम का मास 23 एएमयू होगा। एक एटम के मास की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। Mass of one mole atom कितना होगा सर? उसके एटॉमिक वेट जितना ग्राम। जैसे कि एक मोल सिल्वर है तो उसका मास कितना होगा? 108 ग्राम। एक मोल सोडियम है उसका मास कितना होगा सर? 23 ग्राम, ठीक है सर। ये चीज़ याद रखिए, ठीक है। ये चीज़ वन एएमयू होता कितना है सर? वन एएमयू कितना होता है sir? One upon N A gram, one point six six into ten के पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम। तो जो काम की चीज़ है ना वो इतनी होती है, बाकी तो फिर जब फुल कोर्स होता है तो हम बच्चों को पूरा gram atomic weight, gram molecular weight, definition वगैरह सब कुछ लिखाते हैं, but it is not a time of पूरा पूरा फुल केस। ये बेटा जो काम की चीज़ें जिसमें सवाल होते हैं वो उतनी चीज़ें। तो बेटा मेरे हिसाब से एएमयू का जो कंसेप्ट है इतना याद रखिए कि एएमयू क्या है, अगर हमारे पास कुछ चुनिंदा एटम या मॉलिक्यूल है तो उनका मास हम लोग ग्राम में नहीं एक्सप्रेस करेंगे, क्योंकि ग्राम बहुत बड़ी यूनिट है, उनका मास हम लोग बेटा एएमयू में एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है यहाँ पे। In 3136 AMU of Mohr salt, हमको सर मोहर सॉल्ट दिया हुआ है। मोहर सॉल्ट हम सब जानते हैं सर, फेरस अमोनियम सल्फेट, ठीक है सर। मोहर सॉल्ट हमारा फेरस अमोनियम सल्फेट होता है।
ठीक है सर। और हमसे पूछा था number of moles of Mohr salt कितने हैं, हमसे पूछा था number of moles of Mohr salt कितने हैं, ठीक है सर। मोल, हालांकि देखिए वेट इतना कम है कि इसमें मोल्स कैलकुलेट करना बड़ा ही मुश्किल है, लेकिन सवाल वाला अगर मोल में बोलेगा तो मैं मोल में बता दूंगा, मुझे क्या है। तो मोल्स ऑफ मोहर सॉल्ट कितना हो जाएगा, weight of organic compound in gram. Mole निकालने के लिए weight of organic compound gram में चाहिए, यहाँ पे ऑर्गेनिक कंपाउंड का वेट ग्राम में नहीं है, एमयू में। तो बेटा एक एमयू कितना होता है, one upon N A gram, एक एमयू कितना वन अपॉन एन ए ग्राम होता है, ठीक है, ये चीज़। तो वेट इन ग्राम आ गया upon molecular weight, molecular weight कितना 392। मॉलिक्यूलर वेट के साथ कोई यूनिट मत लगाए, कोई ग्राम ग्राम एमयू कुछ मत लगाओ, मॉलिक्यूलर वेट सिर्फ मॉलिक्यूलर वेट एक नंबर, एक, एक यूनिट क्वांटिटी है, ठीक है। मैं मॉलिक्यूलर वेट को कहता हूँ सिर्फ मास नंबर का बेसिकली सम। ये यहाँ पर सीन है। अब बेटा देखो फिर वही चीज़, ऐसा कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करें कि टू के टेबल में वो कौन सा नंबर है जो मल्टीप्लाई होने के बाद पीछे छः आता है। सर आठ, आठ दूनी सोलह, तो आठ के हिसाब से सर मोस्ट प्रॉब्ली काम होना चाहिए, ठीक है। और ये हमारा आठ चौक बत्तीस, ये थ्री नाइन्टी टू फोर के आसपास है, तो आठ चौक बत्तीस मोटा मोटा बेटा मैटर करेगा, ठीक है। तो ये हमारा सर आठ से कट जाएगा, ऐसा हमारा इंस्टेंट कहता है, ठीक है। आठ दूनी सोलह, यस, तो eight into one upon N A mole, इतने मोल हमारे पास सर है, ठीक है। Eight into one upon N A mole, eight into one point six six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर मोल, ठीक है सर, ये हमारे पास वैल्यू हो जाएगी, ठीक है सर। चलिए फर्स्ट पार्ट हो गया। ये मैंने आपको जानबूझ के दिया था, नंबर ऑफ मोल्स में निकालना है तो ये नंबर ऑफ मोल्स के फॉर्म में वेट इन ग्राम होता है। नंबर ऑफ मॉलिक्यूल पूछ रहा है, बहुत ही ईजी बेटा, याद रखो एमयू में क्या बताया, एक मॉलिक्यूल का मास कितना होता है 392 एमयू। एक मॉलिक्यूल का मास कितना होगा, उसके मॉलिक्यूलर वेट जितना एमयू। तो बेटा मोहर सॉल्ट का एक मॉलिक्यूल 392 वेट का है, तो इतने वेट में कितने मोहर सॉल्ट आएंगे, सीधे सीधे डिवाइड कर लेंगे भाई, सीधी सी बात है। मान लो एक आम दो किलो का है, मान लो एक आम दो किलो का, तो बताओ 18 किलो में कितने आम होंगे सर, सीधी सी बात है नौ आम होंगे, 18 को दो किलो से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो इसी तरह से बेटा 3136 एमयू में कितने मॉलिक्यूल होंगे, 3136 को अगर हम 392 से डिवाइड कर देंगे तो सर इतने मॉलिक्यूल हमारे पास होंगे, and the answer will be कितना, आठ दूनी सोलह, आठ मॉलिक्यूल मोहर सॉल्ट के हमारे पास हैं मॉलिक्यूल, ठीक है। ये चीज़ मॉलिक्यूल मोल, बच्चा इसी में परेशान हो जाता है इलेवेंथ में, फिर कहता है हमारा वीक हो गया। हम सबसे पहले ये बोलते हैं मोल के साथ ये ज़रूर लिखो कि किसके मोल हैं, ठीक है, ये चीज़। अब साथ में क्या नंबर ऑफ एटम, तो मॉलिक्यूल से एटम निकालना वेरी वेरी इजी, बस ये देख लो कि एक मॉलिक्यूल में कितने एटम है, तो एक, एक और चार कितने हो गए सर, छः हो गए, ये चार पाँच छः।
पाँच, पाँच दूनी दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह हो गए, और तीन छः तीन अठारह। टोटल सर जी इतने मॉलिक्यूल इतने हैं हमारे पास, और ये कितना हो जाएगा पंद्रह पंद्रह तीस, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री और सिक्स, ट्वेंटी नाइन। मोस्ट प्रॉब्ली बेटा देखिए ट्वेंटी नाइन एटम होने चाहिए, ठीक है। क्रॉस चेक कर लेते हैं एक बार फिर से, चार पाँच छः, ठीक है सर, चार एक पाँच, पाँच दूनी दस, दस चौदह और एक पंद्रह, ठीक है, और छः तीन अठारह। तो ये हमारे पास सीन है, पंद्रह पंद्रह तीस, तैंतीस, तैंतीस और छः, तैंतीस और छः, थर्टी नाइन। देखिए क्रॉस चेक करना कितना बेहतरीन था, थर्टी नाइन। तो थर्टी नाइन एटम है एक मॉलिक्यूल में, तो number of atom would be number of molecule into number of molecule into एक मॉलिक्यूल में कितने एटम है वो संख्या मल्टीप्लाई करेंगे, ये अपना हो जाएगा सीन। आठ निम बहत्तर, सात, चौबीस, चौबीस और सात हमारे पास थर्टी वन, ठीक है सर। तो थ्री वन टू एटम अपने पास यहाँ पर होंगे। ये सर जी देखिए यहाँ पे अपना सीन होगा। तो that's how we are going to calculate this, we are going to solve this question, ठीक है सर। तो number of mole of Mohr salt, number of molecules of Mohr salt and sir number of atoms present in Mohr salt, ये पूरा का पूरा सर देखिए केस हम लोगों ने यहाँ पर कर लिया है, ठीक है। ये चीज the number of gram molecule of oxygen, sir देखिए ग्राम मॉलिक्यूल बोले या ग्राम एटम बोले, ग्राम मॉलिक्यूल मतलब mole of molecule, moles of molecule, और ग्राम एटम मतलब मोल्स ऑफ एटम, ठीक है, ग्राम एटम मतलब मोल्स ऑफ एटम। सर ये चीज यहां पर है, अब बस आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, सीधे सीधे सर आंसर आ जाएगा और इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अच्छा, the number of gram molecules of oxygen पूछ रहा है हमसे, ऑक्सीजन पूछ रहा है, ठीक है। तो पहले मोल्स ऑफ मॉलिक्यूल निकाल लेंगे सर, पहले मोल्स ऑफ मॉलिक्यूल निकाल लेंगे और वो कितना हो जाएगा सर, मोल्स ऑफ मॉलिक्यूल हो जाएगा सर, इसको Na से डिवाइड कर देंगे, Na से डिवाइड कर देंगे सर, अपने पास six point zero two three ten के बाद डिवाइड करेंगे सर, टेन मोल अपने पास आ जाएगा, टेन मोल अपने पास आ जाएगा सर सीओ के मॉलिक्यूल, और हर एक सीओ में कितना ऑक्सीजन है, एक है, तो ग्राम मॉलिक्यूल्स हमसे पूछ रहा है सर, ठीक है। तो moles of oxygen atom, moles of oxygen atom पूछ रहा है हमसे, टेन मोल ऑक्सीजन के एटम हो जाएंगे, टेन मोल ऑक्सीजन के एटम हो जाएंगे। अब हमको मोल्स ऑफ O2 molecule पूछेगा, मोल्स ऑफ O2 molecule पूछेगा, तो एक मॉलिक्यूल बनाने में दो एटम लगते हैं, तो ये पांच मोल O two molecule हो जाएगा। ठीक है, जोड़ा बनाना है, जोड़ा, तो 10 लोग कितना जोड़ा बनाएंगे, 5। ठीक है, O2 बनाने के लिए दो एटम मिलकर के जोड़ा बनाएंगे तो 5 मोल O2 के मॉलिक्यूल हो जाएंगे। 5 मोल मतलब 5 ग्राम मॉलिक्यूल्स अपना यहाँ पर सीन हो जाएगा। ठीक है भाई, ये चीज़। तो that's how we are going to solve this question. चलिए सर, बहुत ही बढ़िया, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। और आगे बढ़ते हैं sir. The mass of atom of X is इतना, then it's 32 gram contain how many moles of X. ठीक है, इस तरह के सवालों को बेटा थोड़ा ध्यान रखिए कैसे करना है। बेटा देखो, एक एटम का मास कितना होता है, mass of one atom is, mass of one atom is उसका एटॉमिक वेट जितना क्या sir, AMU। Sir ji mass of one atom is उसका एटॉमिक वेट जितना एएमयू। ठीक है सर, ये अपने पास सीन होता है। तो एटॉमिक वेट और साथ में बेटा एएमयू की वैल्यू 1.66 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम। ठीक है सर, ये हो गया एक एटम का मास 1.66 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम। और ये वैल्यू सर किसके बराबर है सर, ये वैल्यू बराबर है 2.66 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री ग्राम के बराबर है। ठीक है सर, ये यहाँ पर है। यहाँ से बेटा जी सॉल्व करेंगे अगर हम, तो हमारे पास एटॉमिक वेट आ जाएगा 2.66 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री, 1.66 टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फोर, 10 ऊपर चला जाएगा। अब यहाँ पर बेटा एक चीज़ देखिए, आपको शायद हो सकता है सर काटने में दिक्कत हो रही हो, तो हम आपको बताते कैसे करना है। 2 को 2 लिखो और साथ में बेटा 0.66 को आप क्या लिखोगे, two by three. Point six six क्या है सर, टू बाई थ्री। ठीक है, ये सब नंबर याद रखिए। 0.66 क्या होता है सर, टू बाई थ्री होता है। 1 को 1 लिखेंगे, 0.66 को क्या लिखेंगे, two by three into ten. तो बेटा जी अब इसको सॉल्व करेंगे, तीन दो नीचे ये आठ बाई थ्री हो जाएगा और ये फाइव बाई थ्री हो जाएगा, तो eight by five into ten हो जाएगा। एट बाई फाइव मतलब सर one point six, one point six में टेन जाएगा सर सोलह। तो ये भैया जी यहाँ पर सीन हो जाएगा सर जी, ये यहाँ पर हमारे पास सीन हो जाएगा। तो 16 यहाँ पे सर जी यहाँ पर सीन हो जाएगा। तो एटॉमिक वेट की वैल्यू आ गई कितनी, 16। ठीक है, अब हमसे पूछा sir how many moles of X are present in 32 gram. Sir ji 32 gram में कितने मोल होंगे, weight upon atomic weight sir 2, sir 2 moles होंगे। सो मोल्स हो जाएंगे सर 2 मोल, 2 मोल अपने पास हो जाएंगे। ठीक है, अब देखना है सर इनमें से कौन सा आंसर है जो 2 के करीब है। 10 की power minus twenty three, no never not, none of these, no never not, ठीक, नन ऑफ these अभी तो हो सकता होगा। ठीक है, यहाँ पर देखते हैं बेटा, यहाँ पे जो न्यूमरेटर है वो 10 की पावर माइनस फोर्टी सिक्स जा रहा है, कटा देंगे इसको भी। इसको देखते हैं, ये थोड़ा सा अच्छा लग रहा है बेटा। 6 एंड 2.66 ये कितना हो जाएगा, 6 एंड 2.66, छः दूनी बारह और 0.66 भी लगा हुआ है, तो मतलब पंद्रह सोलह के आसपास होगा, तो ये पंद्रह सोलह के आसपास होगा, बत्तीस, बत्तीस और सोलह दो ही होता है, ठीक है, बत्तीस और सोलह हमारे पास दो होता है, हमारे पास भी नंबर ऑफ मोल्स टू है, तो बेटा ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। तो इस तरह से थोड़ा सा हमको पैनिक करवाता है और सारा का सारा खेल क्या है कि हम कितनी जल्दी बेटा सवाल करने की आदत हमारे पास होती है। तो मैं अपने बच्चों को हमेशा बोलता हूँ बेटा जो भी टॉपिक पढ़ो उसकी कम से कम दस सवाल दस मिनट के अंदर बेटा टाइमर के साथ लगाने की कोशिश करिए। ये दस सवाल को दस मिनट में करने का टारगेट ये नहीं कि दस के दसों करना, बट आप कुछ चीज़ें सीखते हो कि कैसे सवालों को छोड़ा जाता है, कौन कौन से क्वेश्चन होता है जिनको पढ़ते ही हमें एनालाइज हो जाता है कि सर ये थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा, इसको पढ़ छोड़ देना सही है। कौन कौन से सवालों को देख करके हमें ऐसा लगता है कि सर ये सवाल डुएबल है, इसको हम तुरंत कर लेंगे। कैलकुलेशन छोटी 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 कैलकुलेशन ट्रिक्स, ये सब धीरे धीरे इन्हांस होती हैं। पहली बार में आप हो सकता है दस मिनट में दो सवाल करेंगे या एक सवाल करेंगे, बट यही प्रैक्टिस जब पचासवीं बार करेंगे तो एक या दो सवाल की जगह पर पाँच या छः सवाल तक होने लगेंगे और धीरे धीरे इस तरह से बेटा स्पीड अपनी बढ़ेगी, ठीक है। अपने को JEE Main वन देना है, JEE Main टू देना है, फिर एडवांस देना है, तो ऐसा नहीं कि बहुत हाई तौबा मचाएगी सर कैसे होगा, ये इतने दिन बचे हैं ये वो। अरे पढ़ाई तुम कर रहे थे, हम तो अब आपके साथ जुड़े हैं ना, तो हमको समय तो दीजिए कुछ आपके साथ लगने का, ठीक है, ये चीज़। चलिए सर बहुत अच्छी बात है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं कहाँ पे सर, कंसंट्रेशन टर्म के सवालों पे। चलिए सर वहाँ पे आते हैं। बच्चों देखिए कंसंट्रेशन टर्म के सवालों में जो सबसे बड़ा कंसेप्ट होता है वही होता है बेटा कंसंट्रेशन इंटर कन्वर्जन का। कि हमसे सर इंटर कन्वर्जन वाले सवाल आते हैं कि एक कंसंट्रेशन टर्म को सर दूसरे कंसंट्रेशन टर्म में कन्वर्ट करने वाला। थोड़ा सा पानी पी लेता हूं मैं। अच्छा खाइए, अच्छा पीजिए और अच्छा सोचिए। अच्छे सोचने से तात्पर्य होता है कि किसी के लिए भी निगेटिव मत सोचिए। निगेटिव सोच करके आप अपनी ही एनर्जी को ख़राब करते हैं, ठीक है। ये चीज़ देना ना देना तो ऊपर वाले के हाथ में है, कोई माइका लाल नहीं जो आपको कुछ दे सकता है, ठीक है, ये चीज़। चलिए सर बातचीत करते हैं आगे। Density of 2.05 molar solution of acetic acid in water is इतना, then the molality of the solution. देखो बेटा ये सवाल में हमको मोलैरिटी दी है तो उससे हम मोलैलिटी निकालना है। एक क्लासिक तरीका क्या है कि पहले जो हमने आपको कंसंट्रेशन टर्म में चीज़ें जो तरीका बताते हैं थ्योरी में कि सबसे पहले जो भी कंसंट्रेशन टर्म दिया उसे डिफाइन कर लो, उसके बाद एक टेबल बनाओ सल्यूट सॉल्वेंट की उसकी, और उसके बाद जो भी कैलकुलेट करना उसका आप फॉर्मूले में आप चीज़ों को रख दो। बट मैंने बेटा थ्योरी वीडियो में ये भी बताया कि कभी भी मोलैरिटी और मोलैलिटी का सवाल आता है और सवाल में कोई कंडीशन नहीं दी होती है, कंडीशन मतलब वो कंडीशन जो 2014 एडवांस के सवाल में थी कि assume Volume of solution is same as volume of solvent, इस तरह की कंडीशन अगर नहीं दी गई है तो सर आप क्या करोगे, आप सर सीधे सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड, अगर कंडीशन नहीं दी है और मोलैरिटी मोलैरिटी का सवाल है जो मोस्टली आता है, देख लो 2006 में सवाल है, 2022-23 में भी इस तरह का सवाल तुमको मिलेगा, अभी देखोगे तुम, इसीलिए तुमको दिया जानबूझ करके। तो आप सीधे सीधे मोलैरिटी मोलैरिटी में एक फॉर्मूला याद रखिए, क्या, कैपिटल एम बराबर thousand rho M upon thousand plus M M S. M क्या है मोलैलिटी, स्मॉल एम क्या है मोलैलिटी, एम एस क्या है molecular weight of solute, molecular weight of solute. ये क्या है sir, molecular weight of solute. ये स्मॉल एम क्या है मोलैलिटी, रो क्या है डेंसिटी ऑफ सोल्यूशन, किसमें, ग्राम पर एमएल में, और कैपिटल एम क्या है मोलैरिटी। ठीक है सर, ये हमारे पास सर सीन होता है। तो मोलैलिटी से मोलैरिटी या मोलैरिटी से मोलैलिटी कैसे निकालते हैं सर, अपना इस तरह से काम अपना हो जाता है। ठीक है सर, ये चीज़ तो मोलैरिटी मोलैलिटी के सवालों में सर बहुत जल्दी सर अपना काम हो जाता है इस तरह से। चलिए सर बहुत अच्छी बात है। The molality of the solution हमसे पूछ रहा है, क्या करें कैसे निकालें उसके बारे में बात कर रहा है। चलिए सर बहुत अच्छी बात है। तो सीधे सीधे मुझे लगता है कि इस फॉर्मूले में आपका काम हो जाता है। ये फॉर्मूले में वैल्यू को पुट करिए और मोलैलिटी मोलैलिटी के सवालों को एंजॉय करिए। सर जी कैप एम 2.05 है, थाउजेंड थाउजेंड होता है, रो 1.02 दिया हुआ है, स्मॉल एम निकालना है, थाउजेंड थाउजेंड होता है, स्मॉल एम निकालना है, और molecular weight of acetic acid. Sir मैंने इतनी बार ये सवाल किया हुआ है, इतनी बार कराया हुआ कि मेरे को सर एसिटिक एसिड का मॉलिक्यूलर वेट रटा हुआ है, that is 60। ठीक है, अब बस आप बेटा इस सवाल को करिए क्रॉस मल्टीप्लाई और इसका आंसर निकाल करके करिए एंजॉय। ठीक है सर, हमको इस कैलकुलेशन में पढ़ने की सर आवश्यकता नहीं है, लेकिन क्या करें, मोहब्बत इतनी है तुम लोगों से कि छोड़ भी नहीं पाते हैं, पागल बना के छोड़ा हुआ तुम लोगों ने। ठीक है सर, ये चीज़ तो 20.5 point five into six, twenty point five into six M, ठीक है सर, ये अपने हो जाएगा। और यहाँ पे सर 1020 एम। चलिए सर बहुत अच्छी बात है। तो छः पंजे तीस, साठ और तीन तिरसठ, ये अपने पास बेटा तिरसठ हो जाएगा, तिरसठ एम, सिक्सटी थ्री एम हो जाना चाहिए। नहीं आ, क्या मैं बोल रहा हूँ सर, एक सौ बीस, एक सौ तेईस, वन ट्वेंटी थ्री। ठीक है सर, तो ये यहाँ पर होगा छः दूनी बारह, बारह एक सौ बीस और ये तीन, एक सौ तेईस, तो वन ट्वेंटी थ्री एम। तो the answer is two zero five zero and one zero two zero minus one twenty three. ठीक है सर, तो एट नाइन्टी सेवन, So M comes out to be बच्चों, M comes out to be बच्चों, M comes out to be 2050 upon 897। ये सर हमारे पास सीन होगा और ये वैल्यू हमारी दो से थोड़ी सी बड़ी है और थ्री से कम है, दो से बड़ी और थ्री से कम, तो 2.28 हमको लगता है कि सर इसका सही आंसर होना चाहिए। ठीक है सर, तो that's how we are going to solve this question. ठीक है, तो राम अपॉन एम एम एस, रो और एम का प्रोनाउंसिएशन राम हो जाता है और एम एम एस, तो राम अपॉन एम एस से हम बेटा ये फॉर्मूला बच्चों को याद कराते हैं। और मोलैरिटी, मोलैरिटी के सवाल में अगर बेटा कंडीशन नहीं है तो सर आप अपना काम इस तरह से कर सकते हैं। ठीक है, ये चीज़। चलिए सर, कंसंट्रेशन इंटरकन्वर्जन का एक और question, the density of 3.6 molar sulphuric acid इतना है और that is 29% H two S O four by mass. ठीक है, ये चीज़ें। क्वेश्चन 2007 का है, मेरे लिए तो 2007 वही दिन है जब हम आईआईटी में थे, ठीक है, और थर्ड ईयर के आसपास हम लोग थे बेटा उस समय। तो मेरे लिए तो 2007 एक ऐसा दौर है जो जाना पहचाना है, बट मेरे को लगता है कि आप लोगों के लिए जो 2007 का दौर है वो आपकी पैदाइश के आसपास का बेटा दौर है, या पैदाइश हो गई होगी, या <laughs> कुछ बच्चे हो सकते हैं शायद ना पैदा हुए हों, आप कब ये वीडियो देख रहे हैं, हो सकता है कुछ बच्चे एक आध साल के हो गए हों, तो आप लोगों के बचपन वाला ही दौर है, तो काफ़ी पुराना सवाल है आपके लिए, बट मेरे लिए सवाल उतना पुराना नहीं है। ठीक है, ये चीज़ हम लोग को कौन से सवाल पुराने लगते हैं जो नाइन्टीज़ के होते हैं, नाइन्टीज़ के सवाल, एटीज़ के सवाल, वो हम लोग को पुराने लगते हैं। ठीक है, तो आप लोग के ज़माने में सर ये सवाल भी काफ़ी पुराना है। ठीक है, ये चीज़, द डेंसिटी ये है चीज़ें। ठीक, तो हमको बेटा क्या है दिया सवाल में, हमको सर मोलैरिटी सल्फ्यूरिक एसिड की दी हुई है और डेंसिटी हमसे पूछ रहा है, और सल्फ्यूरिक एसिड का मास भी कितना है सर 29%। तो दो कंसंट्रेशन टर्म दे दिया और डेंसिटी पूछ रहा है। आप ऐसा मानो कि एक कंसंट्रेशन टर्म नहीं है, ठीक है, आप ऐसा मान लो कि आपको एक कंसंट्रेशन टर्म नहीं दिया हुआ है, जैसे कि आप ये मान लो बेटा आपको मोलैरिटी नहीं दी हुई है, ठीक है, अब मोलैरिटी नहीं दी है तो फिर कैसे काम करेंगे, आप मान लो डेंसिटी आपको दी हुई है कितनी रो, ठीक है, अब बस ये कंसंट्रेशन इंटरकन्वर्जन का सवाल हो गया कि आपको बेटा सवाल में डेंसिटी दी है और आपको क्या मोलैरिटी निकालनी है, आपको क्या सर मोलैरिटी निकालनी है। ठीक है, अब करो सवाल को वही जैसे मैं बताता हूँ कि जो कंसंट्रेशन टर्म दिया उसको डिफाइन करिए, डिफाइन करके टेबल बनाइए और फिर जो निकालना उसके फॉर्म में रख दीजिए, फिर देखिए कितना मजा आता है। तो सर 29% का मतलब क्या है, 29 gram H two S O four in 100 gram solution. ठीक है, अब बेटा मैं टेबल बनाऊंगा, सल्यूट कितना है 29 ग्राम, सोल्यूशन कितना है 100 ग्राम, तो सॉल्वेंट कितना होगा 71 ग्राम। ठीक है, सोल्यूशन का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, वेट अपॉन डेंसिटी, इतना एमएल सोल्यूशन का वॉल्यूम हो जाएगा। अब मुझे सवाल में क्या निकालना है, मुझे इस सवाल में निकालना है मोलैरिटी। चलिए सर मोलैरिटी निकालते हैं, कैपिटल एम निकालते हैं। कैपिटल एम की वैल्यू क्या होगी, number of moles of solute 29 upon 98, number of moles of solute upon volume of solution in litre, 100 upon rho, और साथ में बेटा 1000 से डिवाइड करेंगे। ठीक है सर, सॉल्व करने पे वैल्यू आ जाएगी 29 अपॉन 98 और ये सर 10 रो हो जाएगी। ये हमारे पास सर क्या हो जाएगी सर, 10 रो हो जाएगी। तो that's how we are going to do this question. Capital M की सर जी वैल्यू हो जाएगी, सर जी कैपिटल एम की वैल्यू हो जाएगी कितनी, 290 अपॉन 98 रो। ठीक है सर, ये अपने पास कैपिटल एम की वैल्यू होगी। अब मजा देखो, आपको सवाल में बेटा रो नहीं दिया है सर जी, देखिए आपको सवाल में सर देखिए रो नहीं दिया हुआ है, अच्छी बात है सर, रो नहीं दिया हुआ लेकिन मोलैरिटी दी हुई है, और हमने अब देखो मोलैरिटी को डेंसिटी के टर्म में निकाल लिया है। तो जो हमने कैलकुलेट किया है उसको उसकी गिवन वैल्यू से चलिए इक्वेट करते हैं। तो वी हैव मोलैरिटी 3.6। अब बेटा सॉल्व करेंगे तो रो अपना निकल करके आ जाएगा सर 3.6 इंटू 98 अपॉन 290। ठीक है सर, ये अपने पास सीन हो जाएगा। और 98 को मैं मोटा मोटा अगर 100 मान लूँ, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है, 98 को मोटा मोटा 100 मान लूँ तो ऊपर हो जाएगा मोटा मोटा बेटा 360, और 290 को मोटा मोटा 300 मान लूँ तो ये इतना हो जाएगा। और बेटा सॉल्व करने पे वैल्यू हो जाएगी कितनी, 1.2। सॉल्व करने पे सर वैल्यू हो जाएगी कितनी सर, 1.2। तो that's how we are going to solve this question and the option will be D. तो ये सर देखिए यहाँ पर सीन है, मतलब जहां पर भी बच्चों देखिए सवाल में दो कंसंट्रेशन टर्म यूज हो रहे हैं, दो चीजें दी है, molarity, molality, mole fraction, molality. तो याद रखना बेटा वो कंसंट्रेशन इंटर कन्वर्जन के सवाल हैं, वही सवाल जो हमने आपको जब बैच में पढ़ाते तो वहां पे पढ़ाया था, वही सवाल जो हमने आपको रिवीजन वीडियो में पढ़ाया हुआ है, वो सब चीज़ें। ठीक है भाई, चलिए भाई, बहुत अच्छी बात है बच्चों, बहुत अच्छी बात है, बहुत ही बढ़िया, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। ठीक है सर, चलिए। 0.2 mole of sodium carbonate is dissolved in water to make 100 ml solution. Find the concentration of each ion assuming complete dissociation. देखिए इस तरह के सवाल में एक चीज है जो मैं बताना चाहता हूं आपको, कंसंट्रेशन ऑफ ईच आयन, तो मोलैरिटी ऑफ सल्यूट पहले निकालते हैं। मोलैरिटी ऑफ सल्यूट मतलब सोडियम कार्बोनेट की बेटा मोलैरिटी, सोडियम कार्बोनेट की मोलैरिटी क्या होगी, 0.2 weight of solute upon volume of solution litre. Volume कितना है सर, 1/10, तो 2 मोलर Na2CO3 है। बट सवाल में हमें Na2CO3 की मोलैरिटी नहीं पूछ रहा है, सवाल में हमसे आयन की मोलैरिटी पूछ रहा है। तो ध्यान सुनो, Na2CO3 किसमें कन्वर्ट होगा, 2Na plus एक कार्बोनेट आयन। अब ध्यान सुनो, मॉलिक्यूल में कितने Na प्लस हैं? दो है ना। मॉलिक्यूल में कितने Na प्लस है? दो हैं। तो आप Na2CO3 के मोलैरिटी में टू से मल्टीप्लाई करोगे, Na2CO3 की मोलैरिटी में टू से मल्टीप्लाई करो तो तुम्हें मोलैरिटी ऑफ सोडियम आयन आ जाएगा। मॉलिक्यूल की मोलैरिटी में वो संख्या मल्टीप्लाई करो जो एक मॉलिक्यूल में मौजूद है। मॉलिक्यूल की मोलैरिटी में वो संख्या मल्टीप्लाई करो जो एक मॉलिक्यूल मौजूद है। जैसे कि सोडियम कितना है एक मॉलिक्यूल में दो, तो दो मल्टीप्लाई कर दोगे तो सोडियम की मोलैरिटी। कार्बोनेट कितना है मॉलिक्यूल में एक है, तो मॉलिक्यूल की मोलैरिटी में कितनी, उसकी संख्या मल्टीप्लाई कर दो आयन की, तो आपको वो आयन की मोलैरिटी आ जाएगी कार्बोनेट आयन। ये यहाँ पे आंसर होगा। तो चार और दो बेटा यहाँ पे आंसर होगा, ठीक है। ये चीज बेटा देखिए, अगर मान लीजिए हमारे पास एल्यूमिनियम सल्फेट की मोलैरिटी मान लो बेटा फाइव मोलैरिटी है, तो सोल्यूशन में एल्यूमिनियम आयन कितना होगा? फाइव इंटू टू। सोल्यूशन में सल्फेट आयन कितना होगा? फाइव इंटू थ्री। एक मॉलिक्यूल में दो एल्यूमिनियम आयन है तो दो मल्टीप्लाई करेंगे मॉलिक्यूल की मोलैरिटी में, और एक मॉलिक्यूल में तीन सल्फेट आयन है तो तीन मल्टीप्लाई करेंगे मॉलिक्यूल की मोलैरिटी में। We will get the answer, ठीक है सर। तो दस और पंद्रह मोलैरिटी हो जाएगी एल्यूमिनियम और सल्फेट की। तो ये सर हमारा काम करने का तरीका होता है। ये चीज़ को ध्यान रखिए बेटा, सवाल आ सकते हैं, सवाल सर देखिए आ सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ें। The density of three molar solution of NaCl इतना, the molality of the solution हमसे पूछ रहा है। अब तुम बताओ, अब मानते हो कि नहीं मानते हो बड़े भाई को? बच्चों ये बताइए, अब आप लोग मानते हो कि नहीं मानते हो? हैं, हमको मानते हो कि नहीं मानते हो? जो सवाल दो हज़ार छह का सात का हमने आपको कराया था, वही सवाल दो हज़ार तेईस में रिपीट हो रहा है कि नहीं हो रहा है? सवाल में डेंसिटी दिया है, सवाल में मोलैरिटी दिया है, और क्या पूछा है? मोलैलिटी। तो क्या लगाना है? राम अपॉन एम एम एस वाला फॉर्मूला। बस जिंदगी मस्त है सर जी। कैपिटल एम बराबर thousand rho M upon thousand plus M M S, ये फॉर्मूला लगा दीजिए, काम है। बट याद रखना, सर ने ये भी बोला है, ये फॉर्मूला कब नहीं लगाना बेटा। अगर सवाल में दो हज़ार चौदह एडवांस के सवाल जैसी सिचुएशनल प्रॉब्लम है जिसमें कि कंडीशन देगी कि assume volume of solvent and solution is same, तो वहां पे नहीं लगा सकते। कोई भी सवाल में बेटा अजम्पशन दे दिया जाता है तब हम ये नहीं लगा सकते हैं, ठीक है, ये चीज़। बट सिंपल इस तरह का सवाल है, आप आराम से लगाइए। और मेरा बेटा मानना यह है कि JEE Main में आपको भी इस तरह की चीज़ें नहीं होंगी, ठीक है। मैं तो आपको पूरा अंत तक पढ़ाऊंगा, आपका जब JEE Main हो जाएगा तो एडवांस के लिए भी आपकी क्लासेस लेंगे भाई, उसमें भी आपको कराएंगे, तो वहाँ पे उस तरह के सवाल आपको बताएंगे कि कैसे होते हैं, ठीक है सर, ये चीज़। चलिए सर, तो मोलैरिटी है थ्री थाउजेंड, रो वन है, ठीक है, सोल्यूशन की ही डेंसिटी है, सॉल्वेंट की नहीं, सोल्यूशन की। कैपिटल एम निकालना है थाउजेंड, क्या है सर, NaCl है, उसका बेटा मॉलिक्यूलर वेट 58.5 ना, 35.5 और 23, 58.5 होता है। मॉलिक्यूलर वेट रटा हुआ है, आप भी रट लोगे ये चीज़। अब बस क्रॉस मल्टीप्लाई करना है और सॉल्व करना है। चलिए भाई क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं। 3000 58.5 से 3 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 58.5 मोटा मोटा 60 हो जाता है, तो 60 और 3 180, ठीक है, 180, पॉइंट फाइव माइनस करोगे तो एक सौ अस्सी पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो डेढ़ साढ़े चार, तो one seventy five point five ना, छः तीन अठारह, हाँ मोटा मोटा यही होगा ये चीज़। तो 3000 माइनस करेंगे, 200 माइनस करेंगे तो 824.5 ना, ये चीज़ है 824.5। अब बस कैसे इसको सॉल्व करें, सो आठ तीन चौबीस और आठ चौक बत्तीस, तो 3 और 4 के बेटा बीच में होगा आंसर ये चीज़, ठीक है सर, 3 और 4 के बीच में आंसर होगा ये चीज़। अब देखिए यहाँ पर तो सर देखिए पूरा सवाल वाले ने गंदगी कर दी है और बहुत गंदगी के साथ उसने देखिए सवाल बनाया हुआ है, और हमें अब देखिए भाई डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है भाई, हमको देखिए भाई पूरा पूरा सवाल में सर देखिए डिवाइड करना पड़ेगा। ये इसने देखिए गंदगी की हुई है, तो थोड़ा सा देखिए सवाल हमारा समय खाएगा, जितना हम सोचे थे जल्दी जल्दी कर लेंगे, नहीं भाई देखिए समय खाएगा, और हम अभी इस समय उस चीज़ में हम अभी नहीं हैं, तो हम तो भैया यूज़ कर लेंगे कैलकुलेटर, ठीक है, और देखते हैं सर इसका आंसर क्या आएगा। 3000 अपॉन 824.5, 3.63, 3.638, ठीक है ये चीज़। तो 363.8 इंटू टेन की पावर माइनस टू, इंटीजर में बताना तो 364, 10 की पावर माइनस टू, ठीक है। तो ये भैया जी यहाँ पर सीन होगा। तो ये थोड़ा सा सवाल वाले ने गंदगी की, कुछ तो छोटे मोटे चेंज करेगा ही, हाँ कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, तो सवाल वाला थोड़ा बहुत तो घुमाएगा ही, क्योंकि घुमाना सवाल वाले का काम है, ठीक है सर। तो इस तरीके से भैया जी हम लोग काम करेंगे और that's how we are going to solve this question. But do remember molarity और मोलैलिटी सर काफ़ी सर कॉमन होता है, तो सवाल वाले को सर मोलैरिटी मोलैलिटी के साथ खेलना बहुत पसंद है उसको, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, उसको भी पसंद है, हमको भी पसंद है, हमको सवाल करना पसंद है। क्या कंसंट्रेशन टर्म में अपने पास और भी सवाल है? अरे बहुत सवाल है भाई, बहुत सवाल है, इतने सवाल हैं कि तुम मस्त हो जाओगे।
इतने सवाल हैं कि आप मस्त हो जाओगे। इतने सारे देखो मैं सवाल लेकर के आया हूँ, फिफ्टी टू, फिफ्टी टू क्वेश्चन हम लेकर के आए हैं, ठीक है। ये चीज़ जिंदगी की तलाश में हम मौत के इतने करीब आ गए। हम मौत के नहीं, हम तो जिंदगी के करीब आ गए हैं, क्योंकि हम आपके करीब आ गए हैं, ठीक है। ये चीज़। चलिए भाई इस सवाल को देखते हैं। और ये सवाल सर बहुत ही आसान सवाल है। ऑफलाइन क्लास में बच्चे एकदम आते हैं, एकदम परेशान होकर के आते हैं, लेंथ वाले बच्चे, सर ये देखिए सवाल में क्या दे दिया, इतना लंबा सवाल बनाया, ऐसे कौन करता है सर, ऐसे कौन करता है। अरे जितना लंबा सवाल JEE Main में NEET में आए उतने खुश हो जाओ तुम, बहुत लल्लू पंजू, बहुत ही छोटा सवाल है, ठीक है। इस सवाल में जो असली लाइन है वो एक या दो नंबर, एक या दो साइन, एक या दो लाइन है मेन, बाकी सब स्टोरी है। चलिए सर आपको मैं सवाल को पढ़ना सिखाता हूँ, ठीक है। ये चीज़, A solution of two component containing N1 moles of first component and N2 moles of second component prepared, ठीक है। M1 M2 are the molecular weight of component 1 and 2 respectively, ठीक है। दो चीज़ों को मिक्स करके बेटा सोल्यूशन बना रहे हैं, ए के N1 मोल, बी के N2 मोल है, दोनों के मॉलिक्यूलर वेट M1 M2 है, ठीक है। If D is the density of the solution gram per ml, C2 is the molarity and X2 is the mole fraction of second component, then C2 can be expressed in terms of, ठीक है। तो बेटा देखो सीधी सी बात है, हमको मोलैरिटी, हमको सर मोलैरिटी, हमको सर मोलैरिटी को किसके टर्म में बेटा एक्सप्रेस करना है, मोल फ्रैक्शन के टर्म में एक्सप्रेस करना है, बस सीधी सी बात। मोलैरिटी को हमने बेटा मोल फ्रैक्शन के टर्म में एक्सप्रेस करना है, सीधी सी बात, ठीक है। ये चीज और ध्यान रख लो कि C2, तो हमारा जो सल्यूट है, हमारा जो सल्यूट है सेकेंड कंपोनेंट बेटा हमारा सल्यूट है, और जो फर्स्ट कंपोनेंट है ये हमारा सर सॉल्वेंट है, बस दैट्स इट, बस भैया जी दैट्स इट। तो फर्स्ट कंपोनेंट हमारा सॉल्वेंट है, सेकेंड कंपोनेंट हमारा सल्यूट है, ठीक है, ये चीज़। अच्छा एक और छोटी सी चीज़ ज़रा तुम देखोगे क्या, इस सवाल में N1 N2 कहीं भी बेटा जी ऑप्शन में यूज़ नहीं हो रहा है। N1 N2 सवाल में कहीं पर भी बेटा ऑप्शन में यूज़ नहीं हो रहा है, तो वो ज़िंदगी के मज़े ले रहा है। N1 N2 का सर कोई बहुत बड़ा यहाँ पर इस्तेमाल नहीं है, या हो सकता है वो कट जाए, या हो सकता है वो कट जाए तो वो अलग बात है, ठीक है, ये चीज़। चलिए सर बहुत अच्छी बात है, सवाल को करते हैं और देखते हैं सर कैसे होगा ये सवाल। देखिए इस सवाल पे हम लोग चलते हैं। हमको मोल फ्रैक्शन दिया है बेटा, हमको क्या दिया है, मोल फ्रैक्शन दिया है। मोल फ्रैक्शन का मतलब क्या होता है सर जी? मोल फ्रैक्शन का मतलब होता है कि एक मोल सोल्यूशन में, सोल्यूशन के अगर हमारे पास क्या है बेटा, एक मोल है, वन मोल सोल्यूशन है, सोल्यूशन के कितने मोल है सर, वन मोल है।
तो उस वन मोल में सल्यूट, सल्यूट के कितने मोल होंगे सर? अगर एक्स टू मोल फ्रैक्शन है तो सल्यूट के कितने मोल होंगे सर? एक्स टू मोल होंगे। मोल फ्रैक्शन क्या बताता है कि वन मोल सोल्यूशन में कोई भी कंपोनेंट कितना होता है। तो अगर मोल फ्रैक्शन पॉइंट टू है, मतलब वन मोल में पॉइंट टू मोल है, तो वन मोल सोल्यूशन में, वन मोल सोल्यूशन में, यार राइटिंग को देख करके मुझे अपने आप को चांटे मारने का मन करता है। बच्चे इतने परेशान होते हैं राइटिंग के कारण, क्यों नहीं मैं सुधारता हूँ, इंप्रूवमेंट करना चाहिए, ठीक है। तो बेटा वन मोल अगर सोल्यूशन है तो उसमें बेटा सल्यूट कितना है? एक्स टू मोल है। और सर जी सॉल्वेंट, सर जी सॉल्वेंट कितना होगा? One minus x two mole होगा। सॉल्वेंट कितना होगा sir? One minus x two mole हमारे पास सॉल्वेंट होगा। बहुत ही उम्दा, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। तो सोल्यूशन है सर वन मोल, सल्यूट है एक्स टू मोल और सॉल्वेंट कितना है sir? One minus x two mole. बहुत अच्छी बात है। अब बेटा अगर तुम्हारे पास मोल आ गए हैं तो क्या तुम मोल से मास निकाल सकते हो? हंड्रेड परसेंट निकाल सकते हैं, क्यों नहीं निकाल सकते? मोल में मॉलिक्यूलर वेट मल्टीप्लाई करो तो सल्यूट का मॉलिक्यूलर वेट कितना है? एम टू, तो x two into M two ये उसका वेट हो जाएगा सल्यूट का। One minus x two into M one ये सर सॉल्वेंट का वेट हो जाएगा। तो सल्यूट और सॉल्वेंट का वेट हो गया, टोटल सोल्यूशन का भी वेट हो जाएगा। टोटल सोल्यूशन का वेट इन दोनों को हम ऐड कर देंगे, तो one minus x two M one plus x two M two, ये हमारे पास सर सॉल्वेंट का, ये हमारे पास सर पूरे सोल्यूशन का वेट हो जाएगा, ठीक है। One minus x two into M one and x two M two, ये हमारे पास क्या सर पूरे पूरे सोल्यूशन का वेट हो जाएगा। बहुत अच्छी बात है। अब बस जो हमसे पूछा गया है उसको आइए चलिए करते हैं। तो सवाल में बेटा जी हमसे क्या पूछ रहा है? सी टू, मतलब क्या पूछ रहा है हमसे सर? मोलैरिटी पूछ रहा है हमसे सर, मोलैरिटी पूछ रहा है। तो मोलैरिटी हमको सर देखिए यहाँ पे सॉल्व करना है, ठीक है सर। तो मोलैरिटी हमसे सवाल में क्या पूछा सर? मोलैरिटी, मोल फ्रैक्शन से मोलैरिटी निकालना है, वही कंसंट्रेशन इंटरकन्वर्जन जो दिया है पहले डिफाइन करो फिर टेबल बनाओ, सीधी सी बात है। अब देखो बेटा मोलैरिटी ऑफ किसका? सी टू सेकेंड कंपोनेंट का, ये क्या हो जाएगा? Number of moles of solute, number of moles solute के कितने सर? एक्स टू मोल है, अपॉन क्या sir? Volume of solution in litre. अब सोल्यूशन का वॉल्यूम भी चाहिए हमें, so x two M two plus one minus x two M one, ये मास है टोटल, और इस मास को हमने किससे डिवाइड करना है सर? डेंसिटी से, ठीक है। इसको सर हम किससे डिवाइड करेंगे? डेंसिटी से। डेंसिटी ऑफ द सोल्यूशन क्या है सर? डी, और ये किसमें सर? ग्राम पर एमएल में है, तो इसको लीटर में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड से डिवाइड भी करेंगे। इतना एमएल आया था उसको सर थाउजेंड से डिवाइड किया तो सर हमारे पास इतना लीटर वॉल्यूम हो जाएगा। बस बच्चों काम खत्म, गेम ओवर। सो थाउजेंड एक्स टू और डी ये हमारे पास हो जाएगा, और डिनोमिनेटर में ये हो जाएगा x two M two one minus X two M one. तो ये हमारे पास सीन होगा। अब बस हमको और आपको सर क्या करना है, ढूंढना है कि कौन सा वो ऑप्शन है जिसकी हमें तलाश है, ठीक है। तो बेटा देखो वन माइनस एक्स टू में एम वन मल्टीप्लाई करूंगा, वन माइनस एक्स टू में एम वन मल्टीप्लाई करूँ तो एम वन वन से मल्टीप्लाई होकर बाहर आ जाएगा। तो ऊपर होगा thousand X two D, thousand X two D, thousand X two D, ये एक्स स्क्वायर नहीं एक्स टू नीचे है, एक्स स्क्वायर नहीं एक्स टू नीचे, ठीक है, थाउजेंड एक्स टू डी और साथ में एम वन प्लस होना चाहिए, एम वन प्लस होना चाहिए, एम वन प्लस होना चाहिए और M two minus M one होगा, M two minus M one होगा, एम वन प्लस होगा और M two minus M one X two, ठीक है। ये चीज़ें, ये दोनों ऑप्शन पूरे पूरे सेम ही लग रहे हैं हमको, ठीक है। थाउजेंड, अच्छा डी नहीं है यहाँ पर, डी नहीं, हाँ, तो thousand D X two, thousand D X two, ठीक है। ये ऑप्शन नंबर सी बेटा हमको यहाँ पे समझ में आ रहा है, ठीक है। सो थाउजेंड डी और एक्स टू, ठीक है, thousand D X two, M one plus M two minus M one X two, M two minus M one X two. तो option number C is the correct answer. C बच्चों देखिए, टेबल बनाई और सीधा सीधे फॉर्मूले में चेप दिया, टेबल बनाई सीधा सीधा फॉर्मूले में चेप दिया। जो डेफिनेशन होती है मोल फ्रैक्शन की वो दिमाग में चली। तो स्टेप वन, पहले जो भी दिया उसे डिफाइन किया। हम पेपर पे भी लिख सकते थे बट इतना प्रैक्टिस कर लिया कि अब दिमाग में लिख लेते हैं। तो मोल फ्रैक्शन का मतलब number of moles of solute present in one mole solution, ठीक है। तो सल्यूट कितना है एक्स टू, जो मोल फ्रैक्शन की वैल्यू है। टोटल सोल्यूशन कितना है वन मोल, तो बचा हुआ क्या होगा one minus X two solvent होगा। नंबर ऑफ मोल्स से वेट कैसे निकालते हैं, नंबर ऑफ मोल्स में मॉलिक्यूलर वेट मल्टीप्लाई करते हैं, वेट आता है। सब कुछ बेटा थ्योरी में बताया हुआ है। नंबर ऑफ मोल्स में मॉलिक्यूलर वेट मल्टीप्लाई करो सर, वेट आ जाता है, ठीक है। नंबर ऑफ मोल्स में मॉलिक्यूलर वेट मल्टीप्लाई, सॉल्वेंट का वेट, सल्यूट प्लस सॉल्वेंट को सम किया, टोटल वेट आ गया। अब बस सल्यूट की कितने मोल्स है, एक्स टू मोल है, टोटल सोल्यूशन का वेट इतना है, डेंसिटी से डिवाइड किया थाउजेंड, वॉल्यूम आ गया। Number of moles upon volume molarity, litre में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड से डिवाइड, काम खत्म, गेम ओवर। ये बच्चों अपना तरीका है। तो ये काफ़ी बेटा लंबा सवाल है जो काफ़ी सारे बच्चे परेशान होते थे, परेशान होते थे और पूछते थे, क्योंकि बच्चों के बीच में बैठते हैं तो पता चलता है कि सर बच्चों की इस चीज़ में परेशानी होती है, ठीक है, उनकी गलतियां क्या हैं। यही मेरा पूरा पूरा खेल था कि भाई अगर मुझे कहीं पर भी पढ़ाना है तो मुझे बच्चों के बीच में रहना बहुत बहुत आवश्यक है। मेरा सोच था, मैंने वही किया, ये चीज़ है और कर रहा हूँ। अपने जो चालीस बच्चे हैं उनको भी हम पढ़ाते हैं इलाहाबाद में, और आप लोगों को भी पढ़ाते हैं। कई बच्चे कहते हैं कि सर इलाहाबाद में आप कहाँ पढ़ाते हैं बताइए। नहीं बताऊंगा मैं, क्योंकि आप अभी जहाँ पढ़ रहे हो चुपचाप वहीं पे ही पढ़िए, आप जहाँ पढ़ रहे हो वहीं पे ही पढ़िए। बीच में इधर उधर बेटा अगर आप करोगे ना तो नाव डूब जाती है, ठीक है। सबसे पहले जिस नाव में बैठे हो सोच समझ के बैठिए, उसके बाद जब बैठे हो तो उस पर पूरा भरोसा करो। जिस भी ड्राइवर के साथ बैठे हो उस ड्राइवर के साथ पूरा बेटा भरोसा करके करिए, ठीक है। और बाकी हम तो आपके साथ हैं, ठीक है, ये चीज़। चलिए sir, 6.023 into 10 के बाद 22 molecules are present in 10 gram of substance X. The molarity of solution containing 5 gram of substance X in 2 liter solution. कितना बेहतरीन सवाल है, कितना मज़ेदार सवाल है। बेसिक चीज़ों को कैसे घुमाया जाता है सीखिए जरा। सल्यूट की मोल्स नहीं दिए गए, सल्यूट की संख्या दी है, मतलब मोल कंसेप्ट, मोल कैलकुलेशन को टेस्ट कर दिया गया है। 10 gram of substance X, the molarity of solution containing 5 gram of substance X in 2 litre solution. क्या बेहतरीन है, पूरा एक यूनिटरी कैलकुलेशन, मोल कैलकुलेशन और मोलैरिटी सब कुछ को घुमा करके ट्विस्ट किया गया। सवाल एक लाइन का है, सवाल बच्चों एक लाइन का है, लेकिन हम एक लाइन में नहीं करेंगे। देखो 10 ग्राम में इतने मॉलिक्यूल हैं तो 5 ग्राम में कितने होंगे, इसके आधे होंगे। सल्यूट की मात्रा आ गई, उसको मोल में कन्वर्ट करेंगे, वॉल्यूम 2 लीटर है, सीधे सीधे मोलैरिटी आ जाएगा एक लाइन में। लेकिन हम इसको समझा रहे हैं क्योंकि हमको थोड़ी ना देना, हमको बच्चों को समझाना है। टीचर की काबिलियत इसमें नहीं कि वो कितनी जल्दी कर ले, टीचर की काबिलियत वो कितने अच्छे समझा ले रहा है। बट थोड़ा सा ये भी ध्यान रखिए कि हम JEE की तैयारी कर रहे हैं तो थोड़ा सा आपको मेरे साथ कम्पीट भी करना पड़ेगा, ठीक है। और मैं जितने स्टेप में कर रहा हूँ कोशिश करिए आप उससे कम ही स्टेप में करें। मैं तो आपको समझाने के लिए हूँ, आप अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं मेरे साथ, ठीक है। ये चीज़ ताकत जुबा केसरी में थोड़ी ना है, ताकत अपने देसी चना गुड़ ये सब। हम एक दिन गए थे अपने इलाहाबाद, कानपुर, लखनऊ, बिहार में भूनने वाले होते हैं, उसने हमको बड़ा अच्छा चीज़ दिया, ये जौ दिया हमको कि सर ये जौ खाइए और बड़ा ठंडा भी करेगा। तो हमने जौ को भुनवा लिया, बहुत एनर्जी देता है ना, मज़ेदार चीज़ है ये, मज़ा देता है।
नौकरी में सुख नहीं है, बेरोजगारी में सुख है, नौकरी में सुख नहीं है कि ऐसे करो वैसे करो, एक चैप्टर को इतने दिन में कंप्लीट करिए, मज़ा नहीं आता वो चीज़। थोड़ा सा टीचर को पर्सनल स्पेस मिलनी चाहिए। बहुत देते हैं, बहुत बढ़िया रहते हैं, लेकिन थोड़ी सी एक फ्रीडम के साथ रहता है तो मज़ा है। यूट्यूब पे इस चीज़ का मज़ा है। हम और हमारे दोस्त, हम और हमारी फैमिली, हम और हमारी युवा केसरी फैमिली आराम से मस्ती के साथ पढ़ाते हैं भाई लोग ना, ये चीज़। चलिए सर, तो six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी टू मॉलिक्यूल्स कहाँ पे हैं? दस ग्राम में। The molarity of solution containing five gram of substance X, हमने सर उसका फाइव ग्राम लेना है, हमने इस सब्सटेंस एक्स का फाइव ग्राम लेना है। अब अगर फाइव ग्राम लेंगे तो उसमें कितने होंगे? उसमें सर थ्री, उसमें sir six point zero two three into ten की power twenty two upon two molecule होंगे। उसमें सर कितने मॉलिक्यूल होंगे? इतने मॉलिक्यूल होंगे। और जो सोल्यूशन का वॉल्यूम है वो कितना है बेटा? वो है टू लीटर। सोल्यूशन का वॉल्यूम कितना है सर? टू लीटर। ये है हमारे पास टू लीटर सोल्यूशन। अब बस चलिए सर मोलैरिटी निकालते हैं। Sir molarity will be, sir molarity will be number of moles of solute, solute के नंबर ऑफ मोल्स निकालते हैं, सल्यूट के सर नंबर ऑफ मोल्स निकालते हैं, टोटल संख्या को एन ए से डिवाइड कर देते हैं तो नंबर ऑफ मोल्स आ जाता है। संख्या को एन ए से डिवाइड करेंगे नंबर ऑफ मोल्स आ जाएगा अपॉन वॉल्यूम, तो ये हमारे पास मोलैरिटी आ जाएगी। सॉल्व करते हैं भाई लोग, कितना आएगा? ये कटेगा अपना, तो ये one by twenty two, one by forty, हाँ वन बाई फोर्टी। अब हमें थाउजेंड के टर्म में करना है, ठीक है सर, ये करेंगे and the answer would be twenty five into ten की पावर माइनस थ्री। ठीक है sir, the answer would be twenty five into ten की पावर माइनस थ्री। ये सर हमारे पास यहाँ पे सीन हो जाएगा और ये अपना आंसर आएगा। ठीक है सर, तो ये अपना यहाँ पर सीन है, डुएबल है चीज़ें, डुएबल है। ठीक है, बस सवाल को हमने समझना है कि दस ग्राम में इतना सल्यूट, इतने मॉलिक्यूल हैं तो पाँच ग्राम में इतने मॉलिक्यूल होंगे, उनको मोल में कन्वर्ट किया, मोल को वॉल्यूम से डिवाइड किया, मोलैरिटी आ गई। सीधे सीधे डुएबल क्वेश्चन, डुएबल क्वेश्चन।
ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। This question was very good. ये सर देखिए सवाल काफ़ी अच्छा था। पीपीएम बच्चों को थोड़ा डराता है, डराने की बात नहीं होती बेटा, पीपीएम से डरने का नहीं है, बहुत ही ईजी है। अगर डर लगता है तो उसको अभी हम बेटा दूर कर देते हैं, ठीक है। ये चीज़ इस सवाल में देखिए हमको पीपीएम के बारे में बता रहा है। देखो पीपीएम का क्या सीन होता है। पीपीएम क्या है, कंसंट्रेशन की एक विधि है। पीपीएम क्या है सर, एक कंसंट्रेशन की एक यूनिट है, कंसंट्रेशन वाला एक खेल है। पीपीएम क्या है सर, देखिए कंसंट्रेशन वाला एक खेल है। कैसे करते हैं सर पीपीएम को डील? पीपीएम का मतलब होता है कि अगर मान लीजिए कोई सोल्यूशन है जिसका कंसंट्रेशन एक्स पीपीएम है, तो उसका मतलब क्या है, इसका मतलब है एक्स ग्राम ऑफ सल्यूट। इसका मतलब क्या है sir, x gram of solute will be present in, इसका मतलब क्या है sir, x gram of solute will be present in क्या sir, million gram of solution. PPM क्या बताता है कि मिलियन ग्राम सोल्यूशन में कितना सल्यूट मौजूद है। पीपीएम हमें क्या बताता है बेटा, मिलियन ग्राम सोल्यूशन में कितना सल्यूट मौजूद है उसको हम कहते हैं पीपीएम। ठीक है सर, ये चीज़ यहां पर ध्यान रखिए, बहुत ही बढ़िया बात है। तो हमारे पास हमसे पूछ रहा है कि ये यहां पर चीज़ है। पीपीएम का फॉर्मूला भी याद होगा आपको, weight of solute upon weight of solution into ten के पावर सिक्स। सर जी ये हमारा पीपीएम का फॉर्मूला होता है, weight of solute upon weight of solution into ten के पावर सिक्स। ये सर देखिए हमारा यहाँ पर फॉर्मूला होता है। बहुत अच्छी बात, बहुत ही बढ़िया, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। ठीक है सर, ये हमारे पास देखिए सर फॉर्मूला होता है। अब भैया जी क्या है सवाल, सवाल क्या है, सवाल है फेरस सल्फेट, सवाल है फेरस सल्फेट, फेरस सल्फेट और हेप्टाहाइड्रेट, हेप्टा मतलब सात, ये हमारे पास है। ठीक है, फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट, बहुत अच्छी बात है sir. Is use to fortify foods with iron. अच्छा, जितना जो बॉर्नविटा हॉर्लिक्स वगैरह होता है उसमें ये फेरस सल्फेट वगैरह डाल करके उसमें आयरन की कमी को सर, जो लोगों के खानों में जो आयरन की कमी है उसको दूर किया जाता है। तो आयरन की कमी की पूर्ति के लिए आयरन के सप्लीमेंट्स में हम लोग क्या डालते हैं, फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट नामक कंपाउंड डालते हैं। The amount of gram of the salt required to achieve 10 ppm of iron in 100 kg of wheat. तो हमने बेटा गेहूं में आयरन युक्त उसको बनाने के लिए उसमें एक्स्ट्रा हमने बाहर से बेटा फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट डाला है। अब हमें क्या चाहिए, हमें पूछा जा रहा है कि बताइए कि कंपाउंड में कितना हम, हम अपने गेहूं में बताइए कितना फेरस सल्फेट डालें कि उसमें जो आयरन की जो कंटेंट है वो बेटा कितना हो जाए, 10 ppm अपना हो जाए। ठीक है, इस तरह के सवालों में सबसे पहली चीज, मान लो तुमने बेटा कितना फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट डाला, मान लो डब्ल्यू ग्राम डाला, जो पूछा उसको मान लो डब्ल्यू ग्राम। तो मान लीजिए सर आपने अपने गेहूं में कितना फेरस सल्फेट डाला सर, डब्ल्यू ग्राम डाला।
तो W ग्राम फेरस सल्फेट डालने से क्या बेटा, W ग्राम फेरस सल्फेट डालने से हमारे गेहूं में जो आयरन का जो कंसंट्रेशन वो 10 ppm हो जा रहा है। ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। तो आयरन का कंसंट्रेशन कितना है, 10, बट हमको क्या चाहिए सर, वेट ऑफ आयरन भी चाहिए। वेट ऑफ आयरन, क्योंकि आयरन की कंसंट्रेशन है तो आयरन का वेट भी चाहिए। तो कंपाउंड का वेट W है तो उसमें आयरन का वेट कितना होगा ये ज़रा निकालना पड़ेगा। ठीक है, ये चीज़। तो अब इसको कैसे निकालेंगे, बहुत ही आसान तरीके से निकालेंगे बेटा, बहुत बहुत ईजी है, इतना ईजी कि दुनिया में इससे ईजी कोई काम नहीं। ठीक है, इतना ईजी है कि सर दुनिया में इससे ज़्यादा ईजी कोई काम नहीं है। ठीक है, ये चीज़ देखिए दो तरीके हैं। पहले तो आप मोल के थ्रू निकाल सकते हो कि आप पहले mole of ferrous sulphate heptahydrate निकालो, फिर mole of ferrous sulphate heptahydrate से मोल ऑफ आयरन निकालो, और मोल ऑफ आयरन आपने निकाल लिया तो उससे वेट ऑफ आयरन निकालो, मोल में आयरन का एटॉमिक वेट मल्टीप्लाई करके। पहला तरीका ये है। कैसा तरीका है, देखो मॉलिक्यूल के मोल्स कितने निकाले, W upon molecular weight, तो हमारे W ग्राम फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट में इतने मोल हैं। ठीक है, मोल्स ऑफ Fe atom निकाल लेते हैं। मॉलिक्यूल से एटम कैसे निकालते हैं, जितने मॉलिक्यूल की संख्या है उसमें मल्टीप्लाई करो कि एक मॉलिक्यूल में कितना एटम है। सर एक फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट में एक आयरन है तो इतना मोल Fe हो जाएगा। अब अगर मोल आ गया तो उससे वेट आ जाता है, वेट ऑफ Fe आ जाएगा। भाई मोल में क्या मल्टीप्लाई कर दें, एटॉमिक वेट, तो एटम का वेट आ जाएगा, तो W upon molecular weight into one. ठीक है सर, इतना मोल हमारे पास आयरन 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 है। मोल से वेट निकालने के लिए इसमें एटॉमिक वेट मल्टीप्लाई करेंगे 56.5, ये हमारे पास सीन हो जाएगा। तो इतना वेट सर हमारे पास क्या होगा सर, आयरन होगा। ठीक है, W upon molecular weight into 56.5, इतना ग्राम हमारे पास क्या है सर, आयरन है। इतना ग्राम सर हमारे पास क्या है सर, आयरन है। बहुत अच्छी बात है। तो वेट ऑफ आयरन हो गया, बहुत अच्छी बात है sir ji, weight of iron अपने पास हो गया है, बहुत अच्छी बात है। आयरन का वेट आ गया है। अब हमको क्या करना है सर, बस काम खत्म, गेम ओवर। सोल्यूशन का weight, weight of wheat, weight of wheat कितना है सर, 100 किलो। 100 किलो मतलब इतना ग्राम, 1 लाख ग्राम हमारे पास वेट ऑफ वीट है। बस काम खत्म, गेम ओवर। तो बेटा देखो एक तरीका ये होता है, दूसरा तरीका क्या होता है, यूनिटरी कैलकुलेशन, कि molecular weight अगर हम लेते हैं, मॉलिक्यूलर वेट लेते हैं, तो उसमें कितना आयरन होगा सर? एक मॉलिक्यूल में एक आयरन है, एक मॉलिक्यूल में एक आयरन है, तो एक मॉलिक्यूल मतलब मॉलिक्यूलर वेट जितने एमयू में, एक आयरन मतलब एटॉमिक वेट जितना एमयू आयरन है। तो डब्ल्यू ग्राम में कितना होगा, यूनिटरी कैलकुलेशन से निकाल लो, वही आएगा जो यहाँ पर आया हुआ है, ठीक है, ये चीज़। तो यूनिटरी कैलकुलेशन से भी निकाल सकते हो, ऐसे भी निकाल सकते हो, what ever suits you, आप उस पर जाइए। बट थोड़ा सा इसमें देखिए कैलकुलेशन वगैरह रहेगा, क्योंकि बहुत अच्छे से उसने घुमाया आपको, पीपीएम, गेहूँ, चावल सब में उसने पूरी तरह से घुमा दिया है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है, चलिए ओके। तो वेट ऑफ एफई, अब सल्यूट की जगह क्या लेंगे बेटा, एफई लेंगे। Weight of Fe, PPM of Fe, sir iron का पीपीएम कितना चाहिए, टेन चाहिए। आयरन का वेट कितना है sir, 56.5 into W. Molecular weight ferrous sulphate heptahydrate का 56.5, सल्फर 32, ये चौंसठ, चौंसठ और बत्तीस, चौंसठ और बत्तीस, नाइन्टी सिक्स, अठारह और सात, अठारह पंच नब्बे और छत्तीस, नब्बे और छत्तीस, एक सौ छब्बीस, ठीक है, इस सबको पूरा ऐड कर लें हम लोग। 56.5 को बताइए, छः छः छः, अठारह एक, दो एक तीन, दो एक तीन, नौ तीन बारह, बारह और पाँच सत्रह का बारह पाँच सत्रह का एक, टू सेवेंटी एट पॉइंट फाइव, ठीक है sir, two seventy eight point five, that will be the thing. तो 56.5 एंड 278, सो 56.5 upon molecular weight into W, ये वेट ऑफ आयरन हो गया। इसको वेट ऑफ सोल्यूशन से डिवाइड करते हैं, सोल्यूशन का वेट कितना है सर, एक लाख, ठीक है। तो weight of iron upon weight of wheat into ten की पावर सिक्स, ये आ जाएगा हमारे पास क्या सर, पीपीएम ऑफ आयरन। ये हमारे पास सर आयरन के पीपीएम आ जाएंगे। बहुत ही बढ़िया बात है, बहुत ही अच्छी बात है। चलिए सर सॉल्व करते हैं चीज़ों को। तो पाँच ज़ीरो कटेंगे और छः में से पाँच जाएगा, एक बचेगा, तो वी विल हैव टेन, और ये टेन यहाँ से हमारा कट जाएगा, ठीक है सर। तो सीधे सीधे बेटा जो डब्लू की वैल्यू आ जाएगी, जो डब्लू की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है सर, डब्लू की जो वैल्यू आ जाएगी that will be two seventy eight point five upon fifty six point five, ठीक है सर। ये अब पाँच पंजे पच्चीस, ठीक है, तो मोटा मोटा ये बेटा हमारे पास पाँच के आसपास होगा, मोटा मोटा दोस्तों ये हमारे पास पाँच के आसपास होगा, पाँच से थोड़ा सा कम होगा, ठीक है सर, पाँच से सर थोड़ा सा कम होगा। तो approximate answer will be the amount of grams of the salt required to achieve is बेटा फाइव ग्राम के आसपास ये हमारे पास आंसर होगा, ठीक है। चलिए इसको देख भी लेते हैं सर।
कितना आ रहा है? 278.5 अपॉन 56.5, 4.929 अप्रॉक्सीमेटली बेटा 5। वही हमने बोला सर 5 से थोड़ा सा कम आएगा ये चीज़ें। तो 5 ग्राम फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट मिलाएंगे कितने में? 100 किलो गेहूं में। 5 ग्राम फेरस हेप्टाहाइड्रेट मिलाएंगे कितने? 100 किलो गेहूं में, और हमारी आयरन की कमी के पूरे लायक गेहूं बन जाएगा। अब ये देखिए बच्चों, बॉर्नविटा में आयरन है, बॉर्नविटा में ये है, फलाना है, डिमका है, बट कितना है? इतना है। विटामिन बी ट्वेल्व है, मिथाइल कोबलामीन है, कितना है? इतना है। 100 किलो, 1000 किलो में 1 ग्राम 2 ग्राम डाल देते हैं और फिर उसको गाते फिरते हैं, ये चीज़ें ना भाई, ये चीज़ें। तो दैट इज़ द थिंग. चलिए सर पूरा पूरा सवाल एक बार फिर से रिपीट करते, काफ़ी घुमाया हुआ है। एक कंपाउंड है फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट, जिसको मिलाने से आयरन की कमी दूर की जाती है खाद्य पदार्थों में, ठीक है। तो हमसे पूछा है कि हमें 10 ppm ऑफ आयरन की कंसंट्रेशन वाला गेहूं तैयार करना है, तो उसके लिए गेहूं में कितना फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट मिलाए। तो moles of ferrous sulphate heptahydrate कितना हो जाएगा? डब्ल्यू अपॉन मॉलिक्यूलर वेट। हमने मान लिया कि हमने डब्ल्यू ग्राम मिलाया, तो मोल्स ऑफ कंपाउंड कितना होगा? डब्ल्यू अपॉन मॉलिक्यूलर वेट। इतना मोल हमारे पास कंपाउंड है। इस कंपाउंड में कितना आयरन है बेटा? फेरस सल्फेट में F E S O four में एक मॉलिक्यूल में एक ही आयरन है, तो इतने मॉलिक्यूल है तो उनमें आयरन के एटम इतने ही होंगे। इन आयरन के एटम का वेट करने के लिए नंबर ऑफ मोल्स में हमने सर एटॉमिक वेट मल्टीप्लाई कर लिया, नंबर ऑफ मोल्स में एटॉमिक वेट मल्टीप्लाई कर तो वेट ऑफ आयरन आ गया। अब बेटा हमारे पास वेट ऑफ आयरन आ गया है दोस्तों, हमारे पास वेट ऑफ आयरन आ गया है। अब इस वेट ऑफ आयरन से हम लोग, अ, पी पी कंसंट्रेशन ऑफ आयरन निकालेंगे, दैट वुड बी हमारा आंसर ये आ जाएगा, ठीक है। Weight of iron upon weight of solution into ten के पावर सिक्स, सॉल्व करेंगे सर हमारे पास पीपीएम ऑफ आयरन आ जाएगा। तो इस तरीके से सर जी हम लोग यहाँ पर चीज़ों को सॉल्व आउट करेंगे। बहुत अच्छी बात। चलिए सर आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं। Now these questions are very very conventional question, वही कन्वेंशनल क्वेश्चन बेटा जो हम आपको बार बार बोलते हैं, कंसंट्रेशन इंटर कन्वर्जन के सवाल। चलिए सर देखते हैं। हमको सवाल में मोलैरिटी पूछ रहा है, डेंसिटी दिया हुआ है और उसका मास परसेंटेज भी दिया हुआ है, कितना? 63%। बहुत ही बढ़िया। तो कैसे करेंगे इस तरह के सवालों को? 63% मास मतलब क्या सर? 63 ग्राम H N O three in 100 gram solution, बस काम खत्म। अब बाकी सारी चीज़ें अपने दिमाग में, कितना सल्यूट है कितना सॉल्वेंट है सब अपने दिमाग पे रखो, ठीक है। हमको मोलैरिटी निकालनी है, ठीक है सर, मोलैरिटी निकालनी है। तो मोलैरिटी के लिए क्या चाहिए sir? Number of moles of solute, weight upon molecular weight. H N O three का मॉलिकुलर वेट बेटा 63 होता है, ठीक है। तो weight of solute, number of moles of solute upon क्या लेंगे sir? Volume of solution in litre. Solution का वॉल्यूम लेना है सर। 100 ग्राम सोल्यूशन है तो उसका वॉल्यूम कितना होगा? वेट को बेटा डेंसिटी से डिवाइड कर दे, वेट को सर डेंसिटी से डिवाइड कर दे, वॉल्यूम हमारा एमएल में आ जाएगा। इसको लीटर में कन्वर्ट करने के लिए 1000 से डिवाइड भी कर दें। बहुत ही अच्छी बात। आंसर कितना हो जाएगा सर? 14।
आंसर कितना हो जाएगा सर? 14। ठीक है सर, तो molarity of H N O three will be 14, सीधी सी बात। ठीक है, ये चीज। तो that's how we are going to do this question. चलिए अब देखो यार कुछ बहुत ही मजेदार, ये सब आप होमवर्क में करोगे, ये भी आप सर होमवर्क में करोगे, ये भी सर होमवर्क में करोगे, पूरा पूरा बेटा वही राम अपॉन एम एस वाला खेल है, पूरा पूरा होमवर्क में आप करोगे। हम आपको क्या कराएंगे, हम कराएंगे आपको सर ये सवाल। यस सर, हम आपको कराएंगे ये सवाल, ये सब सवाल कराएंगे थोड़े से। अरे देखिए सर, हम आपको सर ये सवाल कराएंगे, मजेदार मजेदार लज्जतदार, सात स्वाद में लिज्जत लिज्जत पापड़। ठीक है, एहे हैं ओहो हो लिज्जत पापड़। चलिए सर, तो इस लिज्जत पापड़ के ब्रांड एंडोर्समेंट के बाद आते हैं सवाल पे। क्या है सीन हमारे पास बच्चों? हमारे पास 5 ग्राम NaOH दिया गया है, उसको हमने सर पानी में सर डिसॉल्व कर दिया और डिसॉल्व करने के बाद एक सोल्यूशन तैयार किया, कितना? 450 एम एल। स्टॉक सोल्यूशन का मतलब होता है एक जो हम जो लार्ज क्वांटिटी में चीज़ें तैयार कर लेते हैं, फिर उसमें से थोड़ा थोड़ा निकाल निकाल करके यूज़ करते हैं। जैसे कि रेस्टोरेंट वगैरह में, ढाबे वगैरह पे क्या करते हैं, इकट्ठा बहुत सारी दाल बना लेते हैं और उसके बाद थोड़ी थोड़ी दाल चावल बेचते हैं। तो जो इकट्ठा जो हमारे पास जो लार्ज क्वांटिटी होती है उसी को कहते हैं स्टॉक सोल्यूशन। बहुत अच्छी बात है। ओके, अब देखो क्या कर रहे हैं हमने सर NaOH को इतने वॉल्यूम में सर हमने डिसॉल्व किया हुआ है। ठीक है, हमने NaOH को सर इतने वॉल्यूम में डिसॉल्व किया गया। अब क्या पूछ रहा है, इस सोल्यूशन का कितना अमाउंट हम लेंगे to prepare 500 ml of 0.1 molar solution. अब देखो ये सीन समझो, 500 ml of 0.1 molar solution, 500 ml of 0.1 molar solution. बेटा 0.1 मोलैरिटी कैसी लग रही है, ज्यादा है कम? सर 0.1 मोलैरिटी का मतलब क्या है सर? सर 0.1 मोलैरिटी का मतलब है हमको एक डाइल्यूट सोल्यूशन बनाना है। अब ये डाइल्यूट सोल्यूशन कैसे बनाएंगे? कंसंट्रेटेड सोल्यूशन में क्या मिलाओगे बताओ? कंसंट्रेटेड सोल्यूशन बताइए सर क्या मिलाएंगे? सर कंसंट्रेटेड सोल्यूशन में अगर हम पानी मिलाएंगे तो डाइल्यूट सोल्यूशन तैयार हो जाएगा। तो मुन्ना लाल, मुन्ना लाल, ये सवाल कोई और नहीं बल्कि डाइल्यूशन का सवाल है। सर जी ये सवाल कोई और नहीं बल्कि सर किस चीज़ का सवाल है? डाइल्यूशन का सर सवाल है। सीधे सीधे सर हम इस सवाल में सर डाइल्यूशन का कंसेप्ट लगाएंगे। कैसे सर डाइल्यूशन का कंसेप्ट लगाएंगे? एम वन we one बराबर M two V two. Sir सीधे सीधे sir M one V one बराबर सर एम टू we to, ये सर हम लोग कंसेप्ट लगाएंगे, बस काम खत्म। इनिशियल मोलैरिटी इनिशियल वॉल्यूम बराबर sir final molarity final volume, बस सर ये लगाएंगे, काम खत्म। ठीक है सर, तो इस तरीके से सर हम लोग का यहाँ पर कार्यक्रम होगा। ठीक है, चलिए सर बहुत अच्छी बात है। सबसे पहले इनिशियल जो हमारे पास सोल्यूशन है उसकी मोलैरिटी निकाल लेते हैं। इनिशियल जो सोल्यूशन है उसकी मोलैरिटी निकाल लेते हैं। तो बेटा इनिशियल सोल्यूशन की मोलैरिटी कितनी होगी?
Number of moles of solute five upon forty, बेटा NaOH का मॉलिक्यूलर वेट चालीस होता है, सोडियम तेईस, ऑक्सीजन सोलह, हाइड्रोजन वन, ठीक है, ये चीज। Sir number of moles of solute five upon forty upon क्या sir, volume of solution in litre four fifty upon thousand, ये आ गई क्या सर मोलैरिटी। सर जी आप बहुत जल्दी जल्दी कर रहे हो सर, इतनी जल्दी जल्दी में कैसे काम चलेगा? अरे एकदम सही बात बोले मुन्ना लाल, हमको तुम्हारे एडमिशन थोड़ी ना कराने हैं, हम यहाँ पर इसलिए थोड़ी ना बैठे कि तुम एक बैच में हमारे खूब सारे बच्चे आ जाएं। हम यहाँ पर तुमको इस लेवल से इस लेवल तक लेके आने के लिए हैं। तो जब तक हम तुमको चैलेंज नहीं करेंगे तब तक तुम चैलेंज लेकर के अपने लेवल को बढ़ाओगे नहीं। हम तुमको जितना दूध पे बेटा, हम तुमको चम्मच पे चम्मच पिलाते रहेंगे उतना तुम आलसी होते जाओगे। तो हमें सर आपके लेवल को रेज करना है, या ये कहो कि आपको हमारे लेवल पे आना है, या ये कहो कि आपको आईआईटी के लेवल पे आना है। तो थोड़ा सा सर दिमाग तेज चलाना कोशिश करेंगे। कोशिश करने के लिए बोल रहा हूँ, किसी और चीज़ के लिए थोड़ी ना बोल रहा हूँ, कोशिश करने के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है, ये चीज़ सही बात है। चलिए सर, ठीक है, तो weight of solute upon volume of solution in litres, ये आ गई क्या मोलैरिटी ऑफ स्टॉक सोल्यूशन। अब ये आपके पास जो स्टॉक सोल्यूशन था, ठीक है, इसमें से तुमने थोड़ा सा बेटा सोल्यूशन लिया, उसमें तुमने सर पानी मिलाया और तुमने सर क्या डाइल्यूट सोल्यूशन सर तैयार कर लिया, ये सर यहाँ पर है। तो this is the molarity of concentrated solution और तुमने इसका सर वी एम एल लिया हुआ है, ठीक है। अब उसमें कुछ पानी वानी मिला मिलू करके डाइल्यूट सोल्यूशन तैयार कर लोगे, ठीक है। तो कंसंट्रेटेड सोल्यूशन उसकी वॉल्यूम, फाइनली डाइल्यूट सोल्यूशन उसकी वॉल्यूम। डाइल्यूट सोल्यूशन कितना है सर, पॉइंट वन मोलैरिटी का है, वॉल्यूम कितना है सर, फाइव हंड्रेड एम एल है, ठीक है। ये चीज़ बस सॉल्व करेंगे सर, अपने पास काम हो जाएगा sir. V volume of concentrated stock solution कितना हो जाएगा सर, फिफ्टी, ठीक है। ये क्रॉस मल्टीप्लाई होके इधर आएगा नाइन बाई ट्वेंटी, ठीक है सर, सर जी nine by twenty and five by forty इधर आएगा तो वन बाई एट है, एट इधर आ जाएगा, ठीक है सर, वन बाई एट है, एट इधर आ जाएगा and we will have the answer. नौ चौक छत्तीस, छत्तीस और पाँच, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस और पाँच, ठीक है सर, नौ चौक छत्तीस, पाँच चौक बीस और दो, एक सौ अस्सी, छत्तीस इंटू पाँच एक सौ अस्सी, ठीक है। तो एक सौ अस्सी एम एल का सर खेल होगा। हमने सर एक सौ अस्सी एम एल सोल्यूशन लेना है और उसमें सर कितना 320 एम एल पानी मिलाना है और 180 और 320 का ये मिक्सचर तैयार कर देगा क्या 500 एम एल हमारा एक डाइल्यूट सोल्यूशन, ठीक है सर। ये हमारे पास यहाँ पर सीन होगा। कैलकुलेशन देख लीजिएगा, मेरे हिसाब से मैंने अपनी कैलकुलेशन सब कुछ सही की हुई है, बाकी जो आपको होगा बेटा देख लीजिएगा, ठीक है। तो हमने 5 ग्राम NaOH को इस इस पानी में मिला करके कंसनट्रेटेड सोल्यूशन तैयार किया है। इस कंसनट्रेटेड सोल्यूशन का थोड़ा सा अमाउंट लिया, उसमें पानी मिलाया और हमने डाइल्यूट सोल्यूशन तैयार कर लिया। इस सवाल की सबसे अच्छी बात यह है कि इन्होंने सवाल वाले ने कहीं पर भी बेटा डाइल्यूशन वर्ड का इस्तेमाल नहीं किया। ये इन्होंने सर देखिए हमारे साथ गेम खेला है। अब बच्चे ने अगर इस तरह के सवालों की प्रैक्टिस नहीं कर रखी है तो बेटा आपको हम कितनी भी थ्योरी पढ़ाते रहें, कितनी भी थ्योरी पढ़ाते रहें, देखो डाइल्यूशन में ये होगा, मिक्सिंग में ये होगा, नहीं हो पाएगा। तो थ्योरी पढ़ने के बाद सर सवाल लगाना ज़रूरी है और वही सवाल हम लोग यहाँ पे लगा रहे हैं। और कुछ बच्चे तो सर बड़े झमाझम तरीके से हमारे साथ बने हुए हैं और कुछ भाई बहनों को अभी थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, कोई उसमें दिक्कत नहीं, ठीक है। सुन रहे हैं, सुनने के बाद थोड़ा सा दिमाग लगा रहे हैं, उसके बाद दोबारा से इस सवाल को करेंगे और मुझे पता है वो बच्चे लोग भी चीज़ों को मैनेज करने लगेंगे, ठीक है। ये चीज़ तो पहले हम थोड़ा धीरे धीरे चलते हैं, पहले हम लोट लोट के चलते हैं, फिर हम किसी चीज़ को पकड़ पकड़ के चलते हैं, फिर धीरे धीरे भागना शुरू कर देते हैं और उसके बाद ऐसे भागते हैं कि घर वाले हमको पकड़ना चाहते हैं, दुनिया पकड़ना चाहती है बट पकड़ ना पाती है, ये चीज़, ठीक है सर, ये चीज़। तो दैट इज़ द थिंग जो कि हम लोग इस सवाल में करेंगे। बहुत ही बढ़िया। देखिए ये सवाल जो होते हैं ना बेटा, ये सवाल बड़े प्यारे होते हैं, ये आयनिक इक्विलिब्रियम में भी आते हैं इस तरह के सवाल, ठीक है। आयनिक इक्विलिब्रियम भी हम आपको पढ़ाएंगे। मोल कंसेप्ट और एटॉमिक स्ट्रक्चर के बाद हम आपका बेटा इक्विलिब्रियम चैप्टर ही सर हम स्टार्ट करेंगे। इक्विलिब्रियम चैप्टर पढ़ाएंगे और थर्मोडायनेमिक्स, ये दो चैप्टर आपको पूरा पढ़ाएंगे, हम पूरा पढ़ाएंगे सर, डेली वीडियो डाल करके सर आपको पढ़ाएंगे। बच्चों मैंने देखिए आपको कल के वीडियो में बताया था कि सर देखिए मैं आपको क्या ऑफर करूंगा। मैं आपको सर ऑफर करूंगा mole concept, atomic structure, thermodynamics, equilibrium, और हमारे जो लास्ट ईयर हमसे जो आ, बच्चे थे जो इलेवेंथ में हमसे पढ़ते थे अर्जुना 2.0 वाले, तो उन बच्चों ने कहा है सर ऑर्गेनिक CHEMISTRY की भी सर हमको नीड है सर, आपने इलेवेंथ की ऑर्गेनिक CHEMISTRY स्ट्रॉन्ग कर दी, ट्वेल्थ की स्ट्रॉन्ग करी है, तो उनको हम बेटा दिवाली की छुट्टियों में ऑर्गेनिक भी पूरी रटाएंगे। तो ये जो बड़े बड़े चैप्टर्स हैं ये सर देखिए मैं आपको नवंबर तक हर हफ्ते एक एक चैप्टर में पढ़ाऊँगा, ठीक है। कोशिश करूँगा हर हफ्ते एक एक चैप्टर कंप्लीट कर दे, इस तरह से हम लोग करेंगे। और बच्चों उसके बाद दिसंबर से जो बचे हुए चैप्टर्स होंगे उनको हम क्रैश कोर्स के द्वारा सर हम जल्दी से उनको कंप्लीट कराएंगे, ठीक है। ये चीज़ तो आपका भाई आपके साथ पूरा JEE Main तक लगा रहेगा।
JEE Main फर्स्ट अटेम्प्ट तक। JEE Main फर्स्ट अटेम्प्ट जैसे ही खत्म होगा उसके बाद बेटा बच्चों के बोर्ड एग्जाम रहेंगे, तो हम बच्चों के बोर्ड एग्जाम के लिए उनके साथ लगेंगे। और बोर्ड एग्जाम जैसे ही खत्म होंगे फिर JEE Main सेकंड अटेम्प्ट के लिए लगेंगे। JEE Main सेकंड अटेम्प्ट खत्म होगा फिर नीट, नीट और एडवांस के लिए फिर तैयारी शुरू हो जाएगी। साथ में नीट भी वीडियोस चलते रहेंगे। नीट का तो पूरा साल भर तक अपना चलता रहेगा, नीट का तो हर हफ्ते उनको कंटेंट मिलता रहेगा पूरा अंत तक ना, ये चीज़ें। तो ये सर चीज़ें हैं, आपका भाई इस तरह से आपके साथ रहेगा और ये चीज़ें हैं। चलिए सर देखिए ये सवाल में सर देखिए मेन चीज़ क्या है, इसमें बच्चों एसिड और बेस का खेल हो रहा है। इसमें बेटा क्या हो रहा है, इसमें सर एसिड और बेस का खेल हो रहा है। और याद रखो बेटा कभी भी सवाल में एसिड बेस का खेल होता है या फिर अलग अलग एसिड का खेल होता है तो वहां पे बेटा सवाल में आपका दोस्त कौन होता है, नॉर्मेलिटी। बोलो मैंने क्या बोला, मैंने बोला बेटा कभी भी सवाल को पढ़ते समय तुमको अगर एसिड बेस मिल रहा है या दो अलग अलग टाइप के एसिड मिल रहे हैं, H two S O four H C L मिल रहे हैं या फिर एसिड के साथ बेस मिल रहा है या कई सारे एसिड बेस को एक साथ करें, तो उन सवालों को देखते ही समझ जाना कि सर इस सवाल में सारा खेल किसका होगा, नॉर्मेलिटी का होगा। ठीक है, ये चीज़ समझिए बेटा। कुछ फॉर्मूलों को याद रखिए, कभी भी हम दो एसिड को अगर मिलाते हैं तो नॉर्मेलिटी ऑफ फाइनल एसिड होती है हमारी N one V one plus N two V two upon V one plus V two. ठीक है सर, अगर मान लीजिए हम दो बेस को मिलाते हैं तो नॉर्मेलिटी ऑफ फाइनल बेस होती है हमारी क्या, N one V one plus N two V two upon V one plus V two. अगर हम एसिड और बेस को मिलाते हैं तो sir normality of final solution होती है N A V A minus N B V B upon V A plus V B, और या फिर N B V B minus N A V A upon V A plus V B. ये सर यहां पर देखिए सीन होता है, N A V A greater than N B V B या N B V B less than, what the fuck I am saying. ठीक है सर, तो ये देखिए यहां पर सीन होता है बच्चों। देखिए सीन क्या होता है कि अगर मान लीजिए हम दो एसिड मिला रहे हैं तब तो लाइफ में कोई दिक्कत नहीं, दो एसिड को मिलाओगे फाइनल सोल्यूशन एसिडिक होगा, फाइनल सोल्यूशन सर एसिडिक होगा। हम दो बेस को मिला रहे कोई टेंशन नहीं, फाइनल सोल्यूशन बेसिक होगा। ठीक है, ये चीज।
अगर हम एसिड बेस को मिला रहे हैं तो सर सवाल में ये चीज़ ध्यान रखना है कि फाइनल सोल्यूशन एसिडिक भी हो सकता है, बेसिक भी हो सकता है। अगर हम एसिड बेस को मिला रहे हैं, अगर मान लीजिए बेटा सोल्यूशन में एसिड के इक्विवेलेंट ज़्यादा हैं, अगर सवाल में सर एसिड के इक्विवेलेंट ज़्यादा है तो फाइनल सोल्यूशन एसिडिक होगा, बेस के इक्विवेलेंट ज़्यादा है तो फाइनल सोल्यूशन बेसिक होगा। अगर सवाल में एसिड के इक्विवेलेंट ज़्यादा हैं तो फाइनल जो सोल्यूशन होगा वो एसिडिक होगा और उस फाइनल एसिडिक सोल्यूशन की नॉर्मेलिटी इससे आएगी N A V A minus N B V B upon V A plus V B. A मतलब एसिड, बी मतलब बेस। अगर मान लीजिए सवाल सोल्यूशन बेसिक है, कैसे बेसिक होगा? अगर N B V B base का एन ए वी ए से ज़्यादा है तो सोल्यूशन बेसिक होगा और बेसिक सोल्यूशन की नॉर्मेलिटी ऐसे आएगी। ये चीज़ याद रखना, कभी भी सवाल में एसिड बेस अगर आ रहा है और वो स्ट्रांग है, वीक नहीं, क्योंकि वीक है तो आयनिक इक्विलिब्रियम लग जाता है। लेकिन अगर सर हमारा क्या है सर, स्ट्रॉन्ग एसिड बेस है तो वहाँ पे सर हमारा मोल कंसेप्ट लगेगा और इक्विवेलेंट कंसेप्ट लगेगा। रिडॉक्स में या फिर मोल कंसेप्ट में ये सब चीज़ें आपको हम लोग पढ़ाते हैं, ठीक है। और काम की चीज़ सिर्फ इतनी ही होती है जितना मैंने बताया, सिर्फ बेटा इतना ही काम का है JEE Main के लिए। चलिए सर ओके, तो देखो क्या कर रहा है सवाल वाला, कह रहा है कि हमने एच टू एस ओ फोर में एन ए ओ एच मिला दिया है तो molarity of the resulting product N A two S O four in the solution हमसे पूछ रहा है। ओके, मैं देखो इस सवाल में थोड़े से चेंजेस कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे कह रहा हूँ sir molarity of the resulting solution पहले मुझे बताओ, molarity of the resulting solution मुझे पहले बताओ। मैं पूछ रहा हूँ कि मुझे बताइए कि molarity of the resulting solution बताइए कि सोल्यूशन कैसा होगा। तो देखो इस सवाल में मैंने एसिड बेस को पढ़ा और एसिड बेस को पढ़ते ही मैं तुरंत मोलैरिटी की जगह नॉर्मेलिटी निकालूंगा। नॉर्मेलिटी क्या होता है बेटा? Molarity into valency factor. Valency factor क्या होता है? एक मॉलिक्यूल कितने काम की चीज देता है। एच टू एस ओ फोर में दो एच प्लस है, काम की चीज दो है, valency factor two. N O H में एक ओ एच है, वैलेंसी फैक्टर वन, काम की चीज ओ एच वन है। तो इसकी नॉर्मेलिटी हो जाएगी बेटा पॉइंट फोर नॉर्मल और इसकी नॉर्मेलिटी पॉइंट वन नॉर्मल, ठीक है सर, ये चीज। अब देखो यहाँ पर N one V one, N one V one, N one V one कितना आ रहा है sir? Point eight. N B V B, N B V B कितना आ रहा है सर? पॉइंट टू, मतलब एसिड ज़्यादा है। तो सोल्यूशन में बेटा एसिड की नॉर्मेलिटी वॉल्यूम अधिक है बेस की नॉर्मेलिटी वॉल्यूम से, ठीक है। तो याद रखना सोल्यूशन फाइनली एसिडिक होगा और एसिडिक सोल्यूशन की जो नॉर्मेलिटी होगी that will be कितनी सर? सोल्यूशन एसिडिक होगा और एसिडिक सोल्यूशन की नॉर्मेलिटी कितना होगा? Point four into two minus point one into two upon V one plus V two three. तो ये है sir normality of final acid. ये क्या है sir? Normality of final acid. ये सर यहाँ पर फंडा आप याद रखिए। अगर हमसे सवाल में पूछा जाता है कि सोल्यूशन कैसा होगा उस फाइनल सोल्यूशन की नॉर्मेलिटी, तो बेटा आंसर ये होगा, ठीक है। बट ये सवाल वाले ने हमसे कुछ अलग चीज़ पूछी। उसने क्या पूछा? Calculate the molarity of N A two S O four. हमसे सवाल वाला क्या पूछ रहा है? Calculate the molarity of N A two S O four. हमसे सवाल वाला N A two S O four के बारे में पूछ रहा है, ठीक है। बता देंगे हमें क्या दिक्कत है, अपन डरते हैं क्या किसी से, हैं?
बच्चों हमसे सवाल में क्या पूछा है सर, Na2SO4 के बारे में पूछ रहा है। तो बेटा एक चीज़ याद रखिए सर, सवाल में सर Na2SO4 के बारे में पूछा, ये Na2SO4 है क्या? सर जी Na2SO4 salt है। कहाँ से बना ये सॉल्ट? सर जी ये सॉल्ट बनेगा एसिड बेस की रिएक्शन से। तो कभी भी रिएक्शन और उसके प्रोडक्ट के बारे में जब डिस्कशन होता है, कभी बेटा रिएक्शन और उसके प्रोडक्ट के बारे में सर अगर डिस्कशन होता है तो वहां पे सर याद रखिए क्या सीन होता है। वहां पे सर हमको क्या करना होता है, वहां पे सर हमको पहले रिएक्शन लिखनी है, पहले बेटा वहां पे हमको रिएक्शन लिखनी है, पहले सर हम वहां पे रिएक्शन लिखेंगे और सर जी रिएक्शन लिखने के बाद स्टोकियोमेट्रिक कैलकुलेशन से चीज़ों को निकालते हैं। तो बेटा H2SO4 NaOH के साथ रिएक्ट करता है और Na2SO4 और पानी बनाता है। सर H2SO4 NaOH के साथ रिएक्ट करता है और Na2SO4 और पानी बनाता है। ठीक है सर, ओके। यहां पर H2SO4 क्या है सर, एक्सेस में है। यहां पे सर H2SO4 excess में, कैसे पता चला भाई? एसिड के नंबर ऑफ इक्विवेलेंट ज्यादा है ना, एसिड के नंबर ऑफ इक्विवेलेंट ज्यादा है तभी तो सोल्यूशन एसिडिक बना है ना। तो H2SO4 excess में है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा सर, LR हो जाएगा, लिमिटिंग रिएजेंट हो जाएगा। ठीक है, तो जो भी प्रोडक्ट बनेगा किससे बनेगा बेटा, लिमिटिंग रिएजेंट की मात्रा से ही बनेगा। ठीक है, तो सवाल में जितना भी Na2SO4 है कहाँ से आएगा सर, Na मतलब लिमिटिंग रिएजेंट से फॉर्म होगा। अब बस खेल खत्म। Moles of LR, stoichiometric coefficient of LR, moles of product, stoichiometric coefficient of product. ठीक है सर, ये यहां पर सीन है, ये सर यहां पर सीन है, हाँ हम्म, ये सर यहां पर सीन है, हाँ सर, ये यहाँ पे सर देखिए सीन है। Moles of LR upon stoichiometric coefficient of LR, moles of product upon stoichiometric coefficient of product. Sir देखिए ये यहाँ पे सीन है, बस काम खत्म। लिमिटिंग रिएजेंट कौन है, NaOH। NaOH के कितने मोल है बेटा, मोलैरिटी से मोल निकालना आता है ना आपको, मोलैरिटी से मोल निकालना बताया हुआ है ना सर। मोलैरिटी होती है sir number of moles upon volume, तो नंबर ऑफ मोल्स होती है मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम। मोलैरिटी में अगर वॉल्यूम मल्टीप्लाई करें तो नंबर ऑफ मोल्स आता है। ठीक है, ये सब चीज़ें याद रखिए, छोटी छोटी चीज़ें हैं, लास्ट मिनट पे हमको कलेक्ट करनी होगी। मोलैरिटी में वॉल्यूम मल्टीप्लाई करें नंबर ऑफ मोल्स आता है। तो बेटा इसके नंबर ऑफ मोल्स कितने हो जाएंगे, 0.2 मोल। इसके नंबर ऑफ मोल्स कितने हो जाएंगे सर, 0.4 मोल। ठीक है बेटा, ये चीज़। तो H2SO4 के मोल और NaOH के मोल हमारे पास यहाँ पर हैं। ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। और ये यहाँ पे सर हमारे पास सीन है। ठीक है, ये चीज़। तो बस लिमिटिंग रिएजेंट कौन है सर हमारा, NaOH है। तो NaOH के कितने मोल है, 0.2 मोल है। उसका स्टोकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है कितना है, 0.1 है। ठीक है, number of moles of Na2SO4 हमसे पूछा जा रहा है, moles of Na2SO4 हमसे पूछ रहा है, and stoichiometric coefficient of product Na2SO4 का स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट प्रोडक्ट कोफिशिएंट क्या है, वन है। तो सॉल्व करने पे सर हमारे पास यहाँ पे आंसर हो जाएगा, ठीक है, stoichiometric coefficient of L R two है। तो बेटा जी सॉल्व करने पे जो आंसर हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा कितना, पॉइंट वन सर, पॉइंट वन। तो सर जी point two mole NaOH react करने के बाद point one mole Na2SO4 देगा, ठीक है sir. Point two mole NaOH react करने के बाद point one mole Na2SO4 देगा। अब ये जो point one mole Na2SO4 है ये कहाँ है, ये सर टोटल चार लीटर सोल्यूशन में है, ये सर टोटल चार लीटर सोल्यूशन में है। तो molarity of Na2SO4, number of moles of Na2SO4 point one upon total volume of solution, बेटा दो लीटर दो लीटर ऐड करेंगे सर चार लीटर हो जाएगा। तो ये वैल्यू सर अपनी हो जाएगी कितनी सर, ट्वेंटी फाइव, ठीक है सर, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी सर अपनी ट्वेंटी फाइव, हाँ twenty five yes sir, into ten की पावर माइनस थ्री, ठीक है सर। ये वैल्यू अपनी हो जाएगी सर ट्वेंटी फाइव इंटू टेन की power minus three, point zero two five, या मिली मोलर में पूछ रहा है ना, तो हाँ ट्वेंटी फाइव मिली मोल, मिली मोलर, तो twenty five milli molar will be the answer, ठीक है। ये चीज़ देखो, इस सवाल में इन्होंने हमसे प्रोडक्ट के बारे में पूछा तो वो भी बता सकते हैं। इस सवाल में हमसे ये पीएच भी पूछ सकते थे, इस सवाल में सर ये हमसे सोल्यूशन का नेचर पूछ सकते हैं, फाइनल सोल्यूशन की नॉर्मेलिटी पूछ सकते हैं, बहुत कुछ पूछ सकते हैं, ठीक है ये चीज़। तो अभी मैं पीएच पे तो नहीं जाऊंगा, पीएच बहुत ही ईजी है हालांकि, बट पीएच पे नहीं जाऊंगा, वो आयनिक इक्विलिब्रियम बताऊंगा। बेसिकली क्या मैंने बताया, ये तीन फॉर्मूले बताने कि कभी बेटा एसिड और एसिड को अगर आप देखो तो नॉर्मेलिटी में दोस्ती कर लो, बेस प्लस बेस को देखो नॉर्मेलिटी में दोस्ती कर लो, एसिड और बेस को देखो सर नॉर्मेलिटी में दोस्ती कर लो, ठीक है ये चीज़। बाकी इसके बारे में डिटेल में बेटा आयनिक इक्विलिब्रियम पूरी चर्चा करेंगे हम आपको, डरिए मत बेटा, पूरा आयनिक इक्विलिब्रियम में ये कंसेप्ट आपका एकदम रॉक सॉलिड बना देंगे हम, रॉक सॉलिड, ठीक है ये चीज़। तो ये यहाँ पर है और किस तरह से बेटा फॉर्मूला अप्लाई करते हैं ये चीज़। तो फाइनल सोल्यूशन क्या होगा सर, एसिडिक होगा, ये मैंने बता दिया। एसिडिक होगा मतलब H two S O four excess में है ये चीज़, मतलब N A O H limiting reagent है ये चीज़। बाकी सीधे सीधे भी आ सकता है। मोल अपॉन एस सी का रेशियो कितना है sir, point four upon one. Mole upon S C का रेशियो कितना है, पॉइंट टू अपॉन टू। तो ये लीस्ट है, यही हमारा एल आर है, इससे भी हो जाएगा चीज़ें ना ये चीज़। तो इस तरह से सर हमको यहाँ पे काम करना है। The normality of H2SO4 obtained by mixing 100 ml H2SO4 with 50 ml 0.1 molar NaOH। वही सवाल आ गया जो आपको बताया था ना, एसिड बेस की मिक्सिंग का चीज़ है, वही चीज़ हमसे पूछ रहा है। चलिए सर ओके, तुरंत करते हैं बेटा, ठीक है तुरंत करते हैं। नॉर्मेलिटी ऑफ H2SO4 मतलब सोल्यूशन एसिडिक ही होना चाहिए तभी ऐसा होगा, ठीक है। तो NaVA minus NBVB upon V A plus V B, ठीक है सर, ये यहाँ पर सीन हो जाएगा। N A V A minus N B V B upon V A plus V B, ठीक है। नॉर्मेलिटी इसकी तुरंत निकाल लो बेटा, मोलैरिटी में वैलेंसी फैक्टर मल्टीप्लाई करेंगे, valency factor H two S O four का टू होता है तो पॉइंट वन में टू मल्टीप्लाई करेंगे पॉइंट टू हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ एन ए ओ एच की नॉर्मेलिटी निकाल लेते हैं, मोलैरिटी में वैलेंसी फैक्टर मल्टीप्लाई करेंगे सर पॉइंट वन हो जाएगा, ठीक है सर। ये तो नॉर्मेलिटी एंड वैलेंसी फैक्टर, ये अपना यहाँ पर आंसर आ गया। बहुत अच्छी बात है। अब बस काम खत्म। चलिए सर जल्दी से सॉल्व करते हैं क्योंकि कम समय में करना है ना, इनफाइनाइट टाइम थोड़ी ना होता है एग्जाम में। तो normality of acid, volume of acid, normality of base, volume of base upon V A plus V B, hundred M L और पचास एम एल मिल करके कितना सर, एक सौ पचास एम एल, ठीक है। ये अपने पास सीन हो जाएगा। बस इसको सॉल्व कर लेते हैं, कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी, ये हो जाएगा फाइव और ये हो जाएगा वन फिफ्टी। पंद्रह अपॉन एक सौ पचास, पंद्रह अपॉन एक सौ पचास, पंद्रह अपॉन एक सौ पचास, पॉइंट वन नॉर्मल, ठीक है सर, पॉइंट वन नॉर्मल हो जाएगा। पॉइंट वन नॉर्मल मतलब वन इंटू टेन की पावर माइनस वन नॉर्मल, तो वन इंटू टेन की पावर माइनस वन नॉर्मल। तो that's how we are going to solve this question, ठीक है भाई। इस तरह से भाई देखिए हमारे पास यहाँ पे सवाल यहाँ पर इसका रहेगा, ठीक है। ये चीज़ वही सवाल रिपीट हो रहा है, ये चीज़। चलिए इस सवाल पे आते हैं बेटा। देखो इस सवाल में क्या यूज हो रहा है, इस सवाल में जो वर्ड यूज कर रहे हैं वो है न्यूट्रलाइजेशन। न्यूट्रलाइजेशन वर्ड यूज कर रहे हैं, एसिड को बेस के साथ न्यूट्रलाइज कर रहे हैं। कभी भी एसिड बेस की न्यूट्रलाइजेशन का वर्ड होता है तो हमेशा हमको जो फॉर्मूला लगाना है वो है एन ए वी ए बराबर N B V B. Acid base कोई से भी हो बेटा, एसिड बेस कोई से भी हो, एसिड बेस बेटा कोई से भी हो, एसिड बेस सर कोई से भी हो, कोई सा भी एसिड ले आओ, कोई सा भी बेस ले आओ, वो आपस में एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कब करेंगे, जब number of equivalents of acid will be equal to क्या, number of equivalents of base. जब सोल्यूशन में total added equivalent of acid किसके बराबर हो जाए, सोल्यूशन में टोटल एडेड बेस के इक्विवेलेंट के बराबर हो जाएंगे, तो सोल्यूशन क्या होगा सर हमारा, न्यूट्रल हो जाएगा, ठीक है। ये चीज बेटा याद रखना। इस तरह से सर हमको देखिए यहाँ पर काम करना होता है। बहुत अच्छी बात। देखिए कई बार मैंने पाया कि बच्चों को ना ये इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट वेट, नॉर्मेलिटी बड़ी परेशान करती। तो मैं बच्चों को हमेशा जब भी ये पढ़ाता हूँ कुछ सेट ऑफ फॉर्मूले बच्चों को मैं याद कराता हूँ। क्या बेटा सेट ऑफ फॉर्मूले होते हैं बेटा, ये पांच फॉर्मूले सर आपको देखिए याद करने पड़ते हैं। सबसे पहले नंबर ऑफ इक्विवेलेंट बराबर weight in gram upon equivalent weight, ठीक है। इक्विवेलेंट वेट बराबर molecular weight upon valency factor, ठीक है सर। ये अगली चीज नंबर ऑफ इक्विवेलेंट बराबर number of moles into valency factor, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट बराबर number of moles into valency factor. ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। अगली चीज़ क्या सर, नॉर्मेलिटी बराबर number of equivalent upon volume of solution in litres. ठीक है सर। अगली चीज मोलैरिटी बराबर sir normality into valency factor. ये सर देखिए फॉर्मूले हमको सर लगते हैं जो कि बच्चों को एकदम कंठस्थ याद होने चाहिए। ये फॉर्मूले हमारे बच्चों को सर देखिए कंठस्थ याद होने चाहिए, नॉर्मेलिटी, इक्विवेलेंट, ये सारी चीज़ें कंठस्थ याद होनी चाहिए। और यहाँ पर ये भी याद रखो कि बेटा नंबर ऑफ इक्विवेलेंट में अगर मैं क्या मल्टीप्लाई कर दूं, इक्विवेलेंट वेट, तो हमको वेट इन ग्राम आ जाता है। ठीक है, जैसे नंबर ऑफ मोल्स में मॉलिक्यूलर वेट मल्टीप्लाई करें तो वेट इन ग्राम आता है, ऐसे नंबर ऑफ इक्विवेलेंट में इक्विवेलेंट वेट मल्टीप्लाई करें तो वेट इन ग्राम आता है। ठीक है, ये चीज़। इसी तरह से नॉर्मेलिटी में अगर मैं वॉल्यूम मल्टीप्लाई कर दूं तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स आता है, number of equivalent of solute, ये भी याद रखिए। जैसे मोलैरिटी में वॉल्यूम मल्टीप्लाई करने पे number of moles of solute आता है, ऐसे ही नॉर्मेलिटी में वॉल्यूम मल्टीप्लाई करें तो भी बेटा number of equivalent of solute आता है। ये चीज़ें सर हमको याद रखनी पड़ती है। मैं इसीलिए बोल रहा हूँ बेटा देखो, प्रैक्टिस वीडियो कर लेने से आप सोचो कि मोल कंसेप्ट तैयार हो जाएगा, नहीं। लोग वीडियो में थंबनेल डालते हैं, सिर्फ इसको कर लो काम हो जाएगा, सिर्फ 20 मिनट मेरा ये लेक्चर सुन लो IT निकल जाएगी। ये सब बेटा देखिए बेवकूफ़ बनाने के तरीके हैं, दुकान चलाने के तरीके हैं। हम आपके साथ एक शिक्षक के तौर पे जुड़े हुए हैं तो कुछ हमारी जिम्मेदारियां हैं। आपको कभी बेटा एक भ्रम में नहीं रखना है, पढ़ना पड़ेगा। कल के वीडियो मैंने क्या कहा, सबसे पहले अपनी ज़िंदगी के स्यापे दूर करिए, अपनी कमियों को अप्रिशिएट करिए कि सर देखिए ये हमें कमी है, अब उस कमी है तो उसको दूर करने के लिए सर लगना पड़ेगा ना। ये चीज़ ये नहीं हो सकता है कि सर आप सोचिए कि इस 3 महीने में हम आपको पूरा सर सिलेबस कंप्लीट करा दें, वो इम्पॉसिबल है। वो सर देखिए आप एक ऐसी डिमांड कर रहे हैं जिससे आप अपने ऊपर भी प्रेशर डाल दोगे और हमारे ऊपर भी प्रेशर डाल दोगे। समझो बेटा, कोई भी आदमी अगर आपको ये बोले कि सर हम 3 महीने में आपको पूरा जीरो से हीरो बना देंगे, वो संभव ही नहीं बेटा, संभव ही नहीं। 2 साल का सिलेबस होता है तो अगर 3 महीने में काम हो सकता है तो क्या मतलब बाकी के मतलब 21 महीने का झक मारी जाती है? नहीं। तो इसका सोल्यूशन क्या है सर? अगर मान लीजिए हम थोड़े से सर लो लेवल पे हैं तो सोल्यूशन क्या है? सबसे पहली बात तो डरिए मत, आप अपनी ज़िंदगी को सही करने की दिशा में आप कदम उठाने जा रहे हैं। क्या करिए आप, सबसे पहले चीज़ आप ये करिए कि अपने ऊपर से प्रेशर को हटाइए, क्योंकि प्रेशर चीज़ों को देखिए ख़राब कर देता है। आप सबसे पहले सोचिए कोई बात नहीं, हमने अभी तक नहीं पढ़ाई किया, कोई बात नहीं, हम पहले JEE Main में एक्सपीरियंस लेकर के दूसरे JEE Main में फोड़ेंगे। पहले JEE Main को भी मैं सीरियसली दूंगा और दूसरे JEE Main में तो आतंक मचा दूंगा। उन बच्चों की बात बता रहा हूँ जो थोड़े से कमज़ोर हैं। ये चीज़ करिए आप।
पहले JEE Main से पहले हम ये ये चैप्टर सर रॉक सॉलिड तरीके से तैयार कर लेंगे हम, रॉक सॉलिड तरीके से, जैसे कि हमने ऑर्गेनिक सर सॉलिड तरीके से तैयार कर ली ये सब चीज़ें। और हमारे इस चैनल में मेरे द्वारा जब मैं आपको वीडियोस दे रहा हूँ तो आप थ्योरी वाला वीडियो भी करेंगे और डायरेक्टली JEE Main से पहले NEET वाले सवालों को भी आप सर साथ में करेंगे। इससे सर क्या होगा, आप धीरे धीरे एक लेवल तक पहुंच जाएंगे। और यकीन मानिए इतने सारे बच्चों के साथ लग करके ऐसे काम किया, देखा हुआ है बच्चों, ये चीज़ काम करती है, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप अप्रोच करिए। लेवल टू से पहले लेवल वन के भी सवाल लगा लिए, NEET वाले सवाल लगा लिए, कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा, धीरे धीरे करेंगे, हंड्रेड परसेंट होगा, अच्छा ही होगा, अच्छा ही होगा बेटा, ठीक है। ये चीज़ तो ये चीज़ें हैं। जो भाई बहन पूरा बढ़िया से एकदम पंद्रह महीने तक एकदम लगे हुए थे, वो लोग क्या है, सीधे सीधे यार, सीधे ये वाले Practice वीडियो देखो, झमाझम एकदम करो हमारे साथ, हमसे भी तेज स्टेप में करिए सवाल, मजा आएगा। हैं, अंडर थाउजेंड रैंक लेकर के आइए, अंडर फाइव हंड्रेड रैंक लेकर के आइए, ठीक है, अंडर हंड्रेड रैंक लेकर के आइए, अपना और हमारा दोनों सीना चौड़ा करिए, फिर उसके बाद लग के एडवांस में तैयारी करेंगे, ठीक है, ये चीज़ें। चलिए सर, तो भाई इक्विवेलेंट और नॉर्मेलिटी में पांच फॉर्मूले हमको एकदम कंठस्थ होने चाहिए। आते हैं सवाल पे। The neutralization occur when 10 ml 0.1 molar acid A allowed to react with 30 ml 0.05 molar base ये। बेटा इसकी वैलेंसी फैक्टर है टू और इसका वैलेंसी फैक्टर मान लेते हैं एन, ठीक है। अब बस नॉर्मेलिटी ऑफ एसिड क्या होगा, molarity into valency factor, point one into N, ये आ गई नॉर्मेलिटी ऑफ एसिड। वॉल्यूम कितना ले रहे हैं दस, नॉर्मेलिटी ऑफ बेस कितना है पॉइंट जीरो फाइव, उसमें वैलेंसी फैक्टर मल्टीप्लाई करो ये आ जाएगा। तो मोलैरिटी इंटू वैलेंसी फैक्टर हो गया नॉर्मेलिटी ऑफ बेस। और बाबा इसका वॉल्यूम कितना ले रहे हैं थर्टी एम एल, ठीक है। हमसे वैलेंसी फैक्टर पूछ रहा है, एन की वैल्यू पूछ रहा है कितनी होगी बेटा। यहाँ पर ये जीरो काट करके एक पॉइंट इधर आएगा, ठीक है, फिर point five into two, point five into two one हो जाएगा, वन इंटू थ्री ये थ्री हो जाएगा, थ्री हो जाएगा और हटेगा तो ये अपना वन ही हो जाएगा, तो एन की वैल्यू सर हो जाएगी थ्री। तो जो वैलेंसी फैक्टर, जो बेसिसिटी ऑफ एसिड है वो हो जाएगी सर कितनी, थ्री। ये चीज़ है। कितना सीधा सा सवाल है, कितना सीधा सवाल, लेकिन इसके पीछे का लॉजिक कंसेप्ट वो क्लैरिटी होनी चाहिए। क्या कि कभी भी टाइट्रेशन का सवाल है क्या फॉर्मूला लगाना है, एन ए वी ए बराबर एन बी वी बी। और कभी भी सर एसिड बेस की अगर मिक्सिंग हो रही है, कभी भी सर क्या एसिड बेस की अगर मिक्सिंग हो रही है तो वहाँ पे सर ये फॉर्मूले हमको लगाने हैं, ठीक है भाई, ये चीज़ है। तो ये भैया जी अपने पास सीन है, और क्या है सीन, ये अपने पास सीन है। अब बच्चों देखिए अपने पास कुछ कुछ ये सवाल हैं, इनको भी अपन करेंगे, जो जो सवाल हैं सब कुछ करेंगे। और उसके बाद स्टोकियोमेट्रिक कैलकुलेशन के सवाल, उसके बाद सर क्या है, स्टोकियोमेट्रिक कैलकुलेशन के सवाल, stoichiometric calculation and percentage composition, ये बेटा हमारे पास सवाल हैं। तो हैं अपने पास बच्चों मान लीजिए अभी 20-25 सवाल अभी और हैं, तो उनको सर अब हम लोग करेंगे। बट चूंकि हम भी जानते हैं कि हम सब क्या हैं सर, एक ह्यूमन है, और ह्यूमन की एक काम करने की एक विधि होती है, और वो विधि क्या कहती है कि कभी भी इकट्ठा 5 घंटे 6 घंटे पढ़ने का बेटा ज़िंदगी में कोई मतलब नहीं है। जब आपकी बॉडी और माइंड के बीच में बेटा कनेक्शन टूट जाए तो बाबा फिर उस समय ठंड रख, उस समय सर ठंड रख, उस समय सर ज़िंदगी में टेक अ ब्रेक, ठीक है, have a Kit Kat, वो चीज़ करिए। उस समय सर जाइए अपना ज़िंदगी में दूसरे काम करिए, कान में सर म्यूज़िक लगा लीजिए, और अपने आप को सर मेंटली रिफ्रेश होते हुए अपने जो ज़िंदगी के कार्य हैं उनको भी कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है। जैसे कि मैं अपने बच्चों से हमेशा एक जो टाइम टेबल के लिए मैं जो बोलता हूँ उसको ज़रा मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहता हूँ। देखिए जो हमारे पास बचे हुए 90 दिन या 100 दिन हैं, उनमें सर देखिए हम लोग अपनी ज़िंदगी में देखिए किस तरह से रूटीन बनाएं। जैसे मैं आपको आज ही का मैं अपना रूटीन बताता हूँ। मैं भाई देखिए 3 बजे उठाऊँ, 3 बजे उठने के बाद सबसे पहले हमने अपनी पीपीटी को देखा, जो रात में मैं सर तैयार करके रख लिया था मैंने, ठीक है। मैंने अपनी पीपीटी में देखा, कुछ क्वेश्चन की सीक्वेंसिंग को देखा, क्या सब कुछ है क्या नहीं है। फिर उसके बाद हम अपना आराम से गए, नहाए, ठीक है, पूजा पाठ किया, उसके बाद सर योगा किया, क्योंकि अगर हम योगा नहीं करते, एक्सरसाइज नहीं करते, तो थोड़ा सा मेंटली उतना सिक्योर नहीं रहते। और उसके बाद में फिर हम आपके साथ बच्ची को तैयार करके स्कूल भेजा, वैन वाली से पहले उसको तैयार भी करना होता है, मम्मी उसकी टिफ़िन बनाती हैं, और फिर हम लग गए अपने साथ आपके साथ वीडियो बनाने के लिए। कितने बजे से वीडियो बना रहे हैं आपको पता है, कब तक वीडियो बना रहे हैं ये भी आपको पता है। आप लोग क्या करते हैं, आप लोग क्या करते हैं, आप लोग लेट से कि पूरा 6 घंटे सोना है सर आपको, सोने में सर चीज़ कोई कोताही नहीं, क्योंकि हम अभी इस वीडियो को बनाने के बाद इस वीडियो को हम एडिटिंग पे लगा देंगे, एडिटिंग में सर 2-2.5 घंटे लगते हैं, फिर उसको कंप्रेशन होगा, उसमें पूरा 3-4 घंटे का सर सबक होता है, पीपीटी बनाने में मतलब पूरा एक दिन लग जाता है चीज़ें। तो मैं इस वीडियो को एडिटिंग पे लगा करके मैं चद्दर तान के सोऊंगा, ठीक है, ये चीज़, सो that timely चीज़ें हो जाए। आप लोग पहले 6 घंटे 7 घंटे का सोने का फिक्स करिए। मान लीजिए सर हम 10 बजे सोते हैं तो सर हम 5 बजे उठ जाते हैं। 5 बजे उठते ही फ्रेश व्रेश बाद में होना, सबसे पहले 1 घंटे पढ़ाई मार लो तुरंत सर जी, 1 घंटे पढ़ाई मार लो, 1 घंटे से तुरंत पढ़ाई मारो। और सुबह सुबह की जब पढ़ाई मार रहे हो ना, मोबाइल स्विच ऑफ कर लो, ये चीज़ कर लो यार, मोबाइल स्विच ऑफ करके पढ़ाई करो, सबसे मज़ा आएगा।
जब भी पढ़ाई करने बैठिए सर मोबाइल स्विच ऑफ कर लीजिए, ठीक है। सर हम तो आपका ये वीडियो देख रहे हैं, उस समय क्या है, तो बेटा ये वीडियो उस समय देखिए जब आप अपनी सुबह की सेल्फ स्टडी कर चुके हैं, तब आप देखिए। ऐसे थोड़ी ना भाई सिर्फ वीडियो देख करके काम नहीं हुआ, self study is very important. जहाँ कहीं भी पढ़ाई कर रहे हो वहाँ पे जो होमवर्क मिलता है, डीपीपी मिलते हैं, उन सब शीट को लगाइए, उसके लिए जो होमवर्क होता है उसको कंप्लीट करिए। कोचिंग वोचिंग जाते हैं उसके लिए तैयारी करिए, जो नोट्स होते हैं पिछले टर्म के उनको पढ़िए। तो जब ये सुबह सुबह एक घंटे पढ़ाई करिए और मोबाइल स्विच ऑफ करके, उसके बाद हम पढ़ते पढ़ते ऊब गए तो हमने कान में सर म्यूज़िक लगाया, अपना ब्रश कर रहे हैं, सारी चीज़ कर रहे हैं, हम मेंटली फ्री भी हो रहे हैं और ये सब भी चीज़ अपनी हो जा रही है, ठीक है। हमने एक ब्रेक भी ले लिया। उसके बाद फिर हमने फिर एक घंटे डेढ़ घंटे पढ़ाई मार ली, दो ढाई घंटे हमने देखिए सुबह अगर पढ़ाई कर ली तो हमारे ऊपर से एक प्रेशर नहीं रहे कि हमने आज सुबह से पढ़ा नहीं है। और देखिए इस तरह के अगर प्रेशर और गिल्ट नहीं रहता तो हमारा आगे का दिन क्या होता है, सुकून से बीतता है। मैंने देखिए सुबह ये वीडियो अगर बना लिया तो मैं दिन भर के लिए देखिए थोड़ा सा मैं फ्री रहूँगा कि हाँ मैंने अपने बच्चों को जो यूट्यूब पे प्रॉमिस किया कि भैया डेली वीडियो देने का, वो प्रॉमिस मेरा हो गया है। इसका सेकेंड पार्ट भी मैं आज बना लूँगा, लेकिन मेरे ऊपर प्रेशर नहीं रहेगा, मैं अपने लाइफ में प्रेशर हट जाएगा। तो इसी तरह से मैं बेटा अपने बच्चों को कहता हूँ कि आप इस तरह से कुछ कर लीजिए कि सुबह दो ढाई घंटा, दोपहर में दो ढाई घंटा और रात में सर दो ढाई घंटा, और बीच में जो हमारी कोचिंग जाना है, ये सब करना है, ये सब एक्टिविटीज़ चलती रहे अपनी। स्कूल स्कूल गोइंग है तो देख लीजिए अपना, ठीक है। तो मतलब स्टडीज़ को सर बांट दीजिए और जो हमारे नॉर्मल रूटीन होते हैं उनको यूज़ करिए ऐसे ब्रेक के तौर पे। जैसे ब्रश करना ही है तो जो ब्रश का पंद्रह मिनट है, नहाना है तो नहाना और ब्रश करने से पहले एक घंटा पढ़ाई मार लो, ठीक है। हमको शाम को खाना खाना है, खाना खाने के बाद थोड़ा आलस हो जाए तो खाना खाने से पहले आधा घंटा पढ़ लो। कोचिंग से आने के बाद, कोचिंग का काम करने के बाद आधा एक घंटा, मतलब कोचिंग से जैसे ही हम आए तुरंत आधा एक घंटा पढ़ाई करिए, फिर खाना ना खा रहे हैं, घर वालों के साथ बातचीत करें, थोड़ा सा ब्रेक हो जाता है। ये मेरे कहने का तात्पर्य है। तो इस तरह से काम करने से अपने ऊपर प्रेशर नहीं होता, प्रेशर नहीं होता तो गिल्ट नहीं आती, गिल्ट नहीं आती तो डिप्रेशन नहीं आता है, ये चीज़, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये सारी चीज़ों को आप करिएगा और हम लोग लगेंगे। तो मैं इस मोल कंसेप्ट के बेटा JEE Practice Session का सर सेकेंड पार्ट आपको सर सेकेंड वीडियो में दूंगा, ठीक है। ये वीडियो की लेंथ को भी सर हम बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहते क्योंकि फिर उबियत होने लगती है, ठीक है। फिर आप बढ़ा बढ़ा के वीडियो देखें तो उसमें सीरियसनेस भी खत्म हो जाती है, क्योंकि हर दौरान हमने कुछ ना कुछ काम की चीज़ें आपके साथ शेयर की हुई हैं। तो उसको हम सर सेकेंड पार्ट में शेयर करेंगे और सेकेंड और फर्स्ट पार्ट मिला करके आपको कंबाइंड वीडियो भी मिलेगा, इंडिविजुअल वीडियो भी रहेंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें तो आज के लिए सेशन को करते हैं हम लोग अभी यहीं पे ख़त्म, और सेकेंड पार्ट कल आपके साथ हम लोग मुलाकात करेंगे, ठीक है। तो कल आपको सेकेंड पार्ट भी दे देंगे और सेकेंड और फर्स्ट का सर कंबाइंड वाला वीडियो भी सर आपको ऐड करके दे देंगे, ये चीज़, ठीक है, ये चीज़। चलिए, तो मोल कंसेप्ट के बाद होगा एटॉमिक स्ट्रक्चर, और हर हफ्ते सर आपको देखिए तीन वीडियो की गारंटी है, तीन से के अलावा चार भी हो सकते हैं, बट तीन से चार वीडियो सर आपको लंबे लंबे मिलेंगे। एक में थ्योरी, एक में NEET Practice, एक में JEE Practice, ठीक है ये चीज़। और पहले मोल कंसेप्ट, फिर एटॉमिक स्ट्रक्चर, फिर इक्विलिब्रियम, फिर थर्मोडायनेमिक्स, फिर ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए साथ में ऑर्गेनिक के भी सर सेशन रखने हैं। तो इस तरह से अपना सारा का सारा चीज़ रहे। फिर दिसंबर में क्रैश कोर्स रहेगा। तो ये बच्चों अपना सारा का सारा सीन रहेगा। इस तरह से अपनी प्रैक्टिस, अपना शेड्यूल आगे बढ़ेगा। लेकिन आपको बेटा प्लीज़ पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद इतना सपोर्ट करने के लिए, इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स देने के लिए और मेरे साथ स्टैंड लेने के लिए, थैंक यू सो मच। और मेरे साथ भी स्टैंड लीजिए, सबके साथ स्टैंड लीजिए, हम तो किसी के साथ लड़ाई झगड़ा तो हमारा है ही नहीं, सभी के साथ प्यार मोहब्बत है ना, ये चीज़। और लगते हैं खूब अच्छे से मेहनत करते हैं, बस थोड़ा सा सपोर्ट करिए। सपोर्ट मतलब जो आपके जो छोटे छोटे कमेंट्स होते हैं वो वाकई में मतलब दिल को एक एनर्जी देते हैं, ठीक है। और खूब मन लगा करके पढ़िए। थोड़ा सा जो भी आपको अगर लगे पढ़ाई में स्पीड को बढ़ाना है, स्लो करना है, तो बता सकते हैं, बट मैंने अपने हिसाब से बेटा वही रखा है जो अभी समय सिचुएशन की डिमांड है, ठीक है ये चीज़। तो अपने फीडबैक भी देते रहिए और अगर हो सके तो अपने दोस्तों तक भी अगर थोड़ा बहुत हमारे इस मुहिम की, ये जो हम मेहनत कर रहे हैं उसकी अगर थोड़ा बहुत पहुंचा देंगे थोड़ा बहुत, तो एक अच्छा इंस्पिरेशन मिलता है, एक थोड़ा सा गुड अच्छा मिलता है। वीडियो पे लाइक वगैरह आ जाते हैं ना, अच्छे अच्छे कमेंट्स होते हैं और वीडियो धीरे धीरे स्प्रेड होता है तो अच्छा लगता है ना। कोई पैसे वैसे तो मिल नहीं रहे, बस ये जो मोटिवेशन है यही चीज़ अगर मिलेगी तो बड़ा अच्छा रहेगा चीज़ें, ठीक है ये चीज़। चलिए, तो थोड़ा सपोर्ट रहेगा, मेहनत करने में बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। और बाकी फिर पार्टी तो अपनी गोवा में होगी सिलेक्शन के बाद, उसमें तो कोई दो राय नहीं, ठीक है। चलिए sir, thank you so much, bye bye, take care. मुलाकात करेंगे कल इस वीडियो के सेकेंड पार्ट में।